अरे स्वागत नहीं करोगे हमारा। गुड आफ्टरनून भाई, क्या हाल चाल है? बढ़िया एकदम। Very good afternoon Rashi, Naman, Rajat, Rudra, good afternoon everyone, and very good afternoon to भाई Janakpuri, and very good afternoon Rohini भाई। कैसे आप सब? बढ़िया हो रहे मजे CA Inter के? आज तो थोड़ी थोड़ी पढ़ाई रिदम में आना स्टार्ट हो गई होगी, कल तो बेसिक्स चला होगा, आज थोड़ा बहुत एडवांस पढ़ा होगा आप सबने। चलिए आइए फटाफट से सेट डाउन करते फिर आज की क्लास स्टार्ट। <clears throat> I hope आप सब अपना हैंड आउट कैरी कर रहे होगे। बाई चांस किसी बच्चे के पास हैंड आउट नहीं है जिसने लास्ट क्लास में ना लिया हो, एक बार बता दे भैया आपको हैंड आउट प्रोवाइड कर देंगे। मोहन हैंड आउट दे देना बाई चांस किसी के पास ना हो तो। एंड uh, कोई बच्चा ऐसा तो नहीं जो लास्ट क्लास में आया ही नहीं था, लास्ट क्लास में नहीं प्रेजेंट थे? चलो बेटा थोड़े से ज्यादा अटेंटिव शुरुआती दस पंद्रह मिनट में आप रहिएगा, जिसमें आप पिछली क्लास का रिवाइज कर रहे होंगे, तो वो रिवीजन के दौरान आप थोड़ा सा फोकस ज्यादा रहना, आगे वाली बातें आपको समझने में दिक्कत नहीं आएगी। Naman, you just drop a WhatsApp, अगर वहां से भी कोई इशू रहता है तो आप मेरे को व्हाट्सएप ड्रॉप कर देना मेरे नंबर पर, I will get it resolve. हाँ जी चिराग, जय Shri Shyam, good afternoon Ayush, good afternoon Pranav, Samriddhi, Mukul, good afternoon everyone, good afternoon Gaurav, Dheeraj and Imesh, good afternoon everyone. चलिए बेटा करते हैं फटाफट से फिर आज की क्लास स्टार्ट। तो लास्ट क्लास में बेटा हमने अपने लॉ का बड़ा बेसिक्स को जाना था। सबसे पहले हमने अपना लॉ का सिलेबस देख लिया था कि इंस्टीट्यूट की हमसे क्या एक्सपेक्टेशन है, तो वो सिलेबस की बातें हमने डिस्कस करी थी। उसके बाद हम अपने शब्द लॉ के ऊपर आ गए थे और लॉ से संबंधित कुछ बातें हमने समझी थी। एक बार पुरानी वाली बातों को रिकलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहली बात बेटा, इंडिया में अगर सबसे बड़ी अथॉरिटी है तो किसकी है? संविधान। बेटा संविधान से बढ़कर कुछ भी नहीं, पर बेटा संविधान बनाया किसने? क्योंकि जिसने संविधान बनाया उसकी अथॉरिटी संविधान से भी बनी। तो बेटा किसने बनाया था? पब्लिक ने। तो पब्लिक ने मिलकर के संविधान बनाया, because public मिलकर के इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करके हमारे देश के एमपीज एंड एमएलए को चुनती है और उन लोगों ने अल्टीमेटली फिर संविधान का गठन किया है। तो इस तरीके से बेटा पब्लिक इनडायरेक्टली संविधान बनाती है। और बेटा जैसे ही संविधान बनाया गया, संविधान में लिखी गई कुछ बातें और संविधान में बताया गया भी सबसे पहली बात, देश को चलाने के लिए देश में कानूनों की जरूरत बनेगी। तो बेटा कानून बनाने की पावर संविधान ने किसको दी? That is which is the legislative organ as our constitution बता बेटा। अरे नलायको, कानून कौन बनाता है? पार्लियामेंट। तो बेटा parliament is the one that will make law. इसके बाद बेटा कानून चलाने की पावर किसको दी गई थी? Central government. तो बेटा central government is the one that will execute law. और कानून चलाने में बेटा कोई भी दिक्कत आ जाए तो फिर तीसरा ऑर्गन कौन सा आता था आपका? जुडिशरी। तो बेटा इन तीन ऑर्गन्स पर हमारा पूरा का पूरा लीगल सिस्टम टिका हुआ था। इसमें जब हमने पार्लियामेंट की बात करी तो बेटा पार्लियामेंट में कौन कौन आ जाता है? लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट। बेटा जब सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करी, सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन कौन आ जाता है? Council of ministers plus president. तो बेटा इस तरीके से हमारा देश चलता है। लेजिस्लेटिव ऑर्गन आपकी पार्लियामेंट है, एग्जीक्यूटिव ऑर्गन आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट है, एंड then आ जाते हैं आपके लिए कोर्ट्स जो कानूनों की इंटरप्रिटेशन में आपकी मदद करेंगे। और ये बात बेटा संविधान के कौन से आर्टिकल में लिखी थी कि पार्लियामेंट कानून बनाएगी? आर्टिकल नंबर बाई चांस ध्यान हो तो 245। तो बेटा आर्टिकल 245 हमने पढ़ा था, जिसने बताया पार्लियामेंट आप कानून बना सकते हो पूरे के पूरे इंडिया के लिए, हम आपको ये पावर प्रोवाइड कर रहे हैं कि आप हमारे देश में कानून बनाएंगे। बट बेटा उस आर्टिकल ने एक और अथॉरिटी को पावर दे दी थी, किसको?
स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। तो बेटा आज अगर किसी पर्टिकुलर स्टेट के लिए कानून बनाने की बात आती है तो स्टेट के लिए स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को भी पावर मिल जाती है, आप भी वो कानून बना पाएंगे। तो पार्लियामेंट पूरे इंडिया के लिए कानून बनाएगा, स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली स्टेट के लिए, बेटा पार्लियामेंट इंडिया के लिए कानून बना रहा है, और हर स्टेट के लेजिस्लेटिव असेंबली अपने रिस्पेक्टिव स्टेट के लिए। अगर दोनों के कानूनों में क्लैश आना स्टार्ट हो गया, पार्लियामेंट भी इनकम टैक्स बना रही है, स्टेट भी इनकम टैक्स बना रहा है, तो दिक्कत आ जाएगी। तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन ने इसका भी रास्ता दिखाया था, इसी से अगले आर्टिकल 246 में। और क्या रास्ता दिखाया गया था भाई कि पार्लियामेंट आप कानून बनाओगे तो सही, पर आप सिर्फ उन मुद्दों पर कानून बना पाओगे जो मुद्दे कहां पर लिखे हैं। अरे आंसर आना चाहिए, कहां पर लिखे हैं? यूनियन लिस्ट में। और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली आप भी कानून बना पाओगे उन मुद्दों पर जो कहां पर लिखे हैं। और साथ में बेटा एक और लिस्ट आती थी, कॉन्करेंट लिस्ट। और बेटा कॉन्करेंट लिस्ट के ऊपर कौन कानून बनाएगा? पार्लियामेंट भी और स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली भी। पर बाई चांस अगर कभी भी क्लैश आ गया, किसका कानून प्रिवेल करेगा? पार्लियामेंट का कानून will prevail. फिर यहां पर हमने एक सवाल समझा, बेटा योगी जी हमारे पास आए थे और वो कह रहे जी संविधान का एक आर्टिकल 245 कहता है कि मैं कानून बना सकता हूं, और 246 कहता है मैं सिर्फ इन मुद्दों पर कानून बना सकता हूं। तो मैं 246 पढ़ूं ही क्यों, जब 245 में वो बात लिखी हुई है तो मेरे को 246 पढ़ने की ही आवश्यकता नहीं है, मैं तो 245 के हिसाब से यूपी में भी अलग से एक इनकम टैक्स लगाऊंगा। तो बड़ा ये सवाल हमने समझा। तो उसके लिए हमने एक बात तो क्या सीखी थी कि लॉ में अगर कोई भी प्रावधान स्पेसिफिकली दिया जाता है तो बड़ा स्पेसिफिक प्रोविजन जनरल प्रोविजन को ओवरराइड करता है। पर वो रूल हमें तब लगाना पड़ता है जब लॉ की लैंग्वेज उस चीज में क्लियर ना हो। पर जब हम दोनों आर्टिकल्स को पढ़ते हैं, इनकी लैंग्वेज इटसेल्फ क्लियर है। यहीं पर संविधान के रचयिता ने अपने आप से क्लैरिटी दे रखी है कि बेटा 245 प्रिवेल करेगा या 246। तो उसका एनालिसिस हम लास्ट क्लास में कर रहे थे, जिसके लिए हम आ गए थे आर्टिकल 246 पर। और बेटा 246 का क्लॉज 1 आपका स्टार्ट हुआ था कुछ वर्डिंग्स के साथ, और इसने क्या कहा था भाई, notwithstanding anything contained in clause 2 and 3। इस नॉटविथस्टैंडिंग वाले क्लॉज को क्या बोलते हैं हम? नॉन ऑब्स्टेंटेट क्लॉज। और बेटा इसका इंटरप्रिटेशन हमने क्या समझा था, क्लॉज 1 क्या कह रहा है, अगर क्लॉज 1 के अगेंस्ट कोई भी बात क्लॉज 2 या 3 में लिखी है तो बेटा क्या क्लॉज 1 को कोई भी फर्क पड़ेगा? नहीं। वो कह रहे जी मेरी बात करेगी ओवरराइड, that is मेरे अगेंस्ट अगर कोई भी बात क्लॉज 2 या 3 में लिखी हुई है उससे मुझे फर्क नहीं पड़ता। बेटा ये इंपैक्ट आपका आता है नॉन ऑब्स्टेंटेट क्लॉज का। ये मीनिंग सबको समझ में आ गया था बेटा? जाते जाते फिर इसके बाद हमने एक सवाल डिस्कस किया था जहां पर हमने अपनी क्लास खत्म करी थी। तो this is all about the last lecture. पिछली क्लास में हमने यही सारी चर्चा करी थी। जाते जाते एक सवाल था बच्चा, अरे सवाल क्या था? अरे सवाल क्या था, ध्यान है कुछ? बेटा हम नॉन ऑब्स्टेंटेड क्लॉज की चर्चा कर रहे थे। हमने जाना था अगर सेक्शन 10 है और वो कह रहे हैं जी notwithstanding anything contained in this act, तो बेटा इसका मतलब क्या था कि अगर इस पूरे के पूरे कानून में सेक्शन 10 के अगेंस्ट कोई भी बात लिखी है तो क्या सेक्शन 10 को फर्क पड़ेगा? नहीं। किसकी बात ओवरराइड करेगी, एक्ट की या सेक्शन 10 की? सेक्शन 10 की। लाइकवाइज बेटा एक सेक्शन आया 80, उसमें भी लिखा था notwithstanding anything contained in this act, तो इसका इंटरप्रिटेशन भी सेम है भाई। 80 भी कह रहा है जी पूरे कानून में आप जो मर्जी मेरे अगेंस्ट बोलते रहो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मेरी बात सर्वोपरि है, मेरी बात करेगी प्रिवेल। तो डिबेट क्या आ गया था बेटा, बाई चांस इन दोनों की ही बातों में क्लैश आ गया तो क्या होगा?
किसी बच्चे ने आंसर सर्च किया, यहां पर हमने अपनी लास्ट क्लास फिनिश करी थी। चलो I hope याद आ गया हो। तो इतनी सारी बात हमने लास्ट क्लास में डिस्कस करी, ये तो बेटा लास्ट क्लास तक की बात। अब आगे जवाब। सर पहली पहली क्लास थी, घर जाकर कौन, मैं तो भूल भी गया था सवाल भी एक आपका मान। अच्छा हाँ जी, किसी के पास कोई जवाब इसका? हम कोर्ट में लेके जाएंगे, जज साहब को कहेंगे जज साहब आप देख लो, अपनी सिचुएशन ये है कि जज साहब आप बता दो, फिर क्लाइंट तुम्हें पैसे क्यों देगा? क्लाइंट तो पैसे इस चीज के देना कि आप इस बात को कोर्ट में साबित करके जितवा पाओ। फॉर एग्जांपल आपका क्लाइंट चाहता है जी आप सेक्शन 80 को जितवाओ या सेक्शन 10 को जितवाओ, तो कौन सा सेक्शन जीतेगा, उसका रूल क्या होगा, जज साहब किस बेसिस पर यह डिसाइड करें, because law ने यहां पर क्लैरिटी नहीं दी। हमें एक इंटरप्रिटेशन करनी पड़ेगी, क्या मैं इंटरप्रिटेशन करूं जिस इंटरप्रिटेशन से मुझे जज साहब को भी कन्विंस करना आसान हो जाए। बड़ा थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे शायद आंसर निकल जाएगा। लेटेस्ट मतलब बेटा एक लॉजिक मेरे पास क्या आ रहा है कि सर जो भी सेक्शन लेटेस्ट मतलब जो बाद में आया होगा उसकी बात ज्यादा सर्वोपरि होनी चाहिए। भाई ने एक बात कही, क्या भाई की बात में दम है? थोड़ा सा और चलो। उन्होंने कहा सर देखो जब ये लॉ बना होगा तो ये लॉ बनते वक्त लॉ मेकर ने पहले कौन सा सेक्शन लिखा होगा, 10 या 80? बेटा जब 10 उन्होंने लिखा तो उसमें उन्होंने कह दिया मेरे अगेंस्ट अगर कोई भी बात पूरे एक्ट में लिखी है तो मेरी बात करेगी प्रिवेल। उसके बाद लॉ मेकर ने कौन सा सेक्शन बनाया होगा? जिस समय वो 80 बना रहे थे क्या उन्हें ऑलरेडी 10 की जानकारी थी और क्या उन्हें पता था कि वो बात 10 में लिखी है, फिर भी क्या उन्होंने 80 में दोबारा से वो बात लिखी? तो कहीं ना कहीं क्या ये इंटेंट जाहिर कर रहा है कि वो 10 की बात को भी ओवरराइड करना चाह रहे 80 के द्वारा? The answer is yes. तो इसलिए बेटा कभी भी अगर ऐसा क्लैश आ जाए तो कौन सा सेक्शन प्रिवेल करेगा? जो बाद में आया। तो ऐसे केस में किसकी बात प्रिवेल कर जाएगी? 80। तो ये होता है बेटा इंटरप्रिटेशन करना इन तरीकों से। और क्या लगता है ये प्ली हम लेंगे तो जज साहब भी कन्विंस हो जाएंगे? हो जाएंगे बेटा, बात लॉजिकल है। तो इसलिए इस केस में आपका 80 will prevail, जो भी सेक्शन आपका बाद में आता है। बाकी ये सारी चीजें हम सीखेंगे जब हम इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स के चैप्टर में जाएंगे, जो हमारे सिलेबस का लास्ट चैप्टर है। पर जैसा मैंने लास्ट क्लास में कहा था बेटा, जब तक उस चैप्टर पर पहुंचोगे उसकी आधी से ज्यादा बातें आपको पहले से ही आती होगी, तो पूरे सिलेबस में हम इंटरप्रिटेशन ही करते हुए चलेंगे। Anyways, I hope this point is clear to everyone. तो this brings us to the question बेटा कि हमने जो ये क्लॉज 1 पढ़ा, ये क्लॉज 1 किस किस को ओवरराइड कर रहा है? 2 एंड 3। अब आपके लिए एक सवाल, बाई चांस बेटा जो संविधान बना, संविधान में अलग अलग लिस्ट बनाई गई, अलग अलग मैटर्स लिखे गए। अगर कोई matter by chance clause 1 that is आपका union list and state list दोनों में लिख दिया गया, that is अगर कोई मैटर है जो गलती से यूनियन लिस्ट में भी आ गया और स्टेट लिस्ट में भी आ गया, तो बेटा ऐसे केस में कौन सी लिस्ट प्रिवेल करेगी? यूनियन लिस्ट will prevail. और बेटा उस पर कानून कौन बनाएगी? बाई चांस कोई मैटर बेटा union list as well as concurrent list में आ गया, गलती से दोनों जगह लिख दिया गया, किसकी बात प्रिवेल करेगी? क्यों करेगी? क्योंकि वो क्या कह रहा है, notwithstanding anything contained in clause 2। तो 1 कह रहा है जी 2 और 3 में जो मर्जी लिखते रहो, मेरे अगेंस्ट लिखोगे मुझे फर्क नहीं पड़ता, मेरी बात प्रिवेल करेगी। Is this clear to everyone? बेटा अगर ये टॉपिक क्लियर है आपको बताना है बेटा, आज अगर 2 और 3 में क्लैश आ जाए तो कौन सा प्रिवेल करेगा?
मतलब बाई चांस कोई मैटर आपका सॉरी स्टेट लिस्ट में भी लिख दिया गया और वही मैटर आपका कॉन्करेंट लिस्ट में भी लिख दिया गया। पढ़ करके जवाब दीजिए बेटा, ऐसे केस में कौन सी बात प्रिवेल करेगी, दो की या तीन की? That is concurrent list prevail करेगी या स्टेट लिस्ट? कॉन्करेंट लिस्ट या स्टेट लिस्ट? कितने बच्चे कह रहे कॉन्करेंट लिस्ट will prevail, कितने कह रहे नहीं sir state list will prevail. चलो तो पढ़ते बेटा क्लॉज टू। क्लॉज टू ने क्या कहा? Notwithstanding anything contained in clause, जी मेरे अगेंस्ट अगर आप कोई बात तीन में लिख भी देते हो मुझे फर्क नहीं पड़ता। पर बेटा क्या वो वन को ओवरराइड कर रहा है या वन के सब्जेक्ट टू है? अब सवाल उठता है सर ये सब्जेक्ट टू का मतलब, मतलब दो कह रहे हैं जी मेरे को तीन से फर्क तो नहीं पड़ता, पर मैं अपनी बात बोलते वक्त वन के सब्जेक्ट टू हूं। वन के सब्जेक्ट टू मतलब वन के अधीन हूं। बाई चांस वन और मेरे बीच में अगर क्लैश आ जाए तो दो हाथ जोड़कर क्या करे भाई, किसकी बात प्रिवेल कर जाएगी? वन की। और बेटा क्या वन में भी वो बात लिखी हुई थी? बिल्कुल, वन कह रहा था दो तू जो मर्जी बोलता रहे मेरे को फर्क नहीं पड़ता। सेम चीज दो ने भी रिकॉग्नाइज करी। तो बेटा अगर लॉ में कभी भी वर्ड सब्जेक्ट टू आ जाए, सब्जेक्ट टू का मतलब क्या होगा? फॉर एग्जाम्पल अगर आप पढ़ रहे हो सेक्शन नंबर 25 और सेक्शन 25 में लिखा हुआ है सब्जेक्ट टू सेक्शन नंबर 50, तो बेटा बाई चांस 25 और 50 में अगर क्लैश आ गया किसकी बात प्रिवेल करेगी, 25 या 50? 50, क्योंकि वो कह रहे हैं जी मैं अपनी बात बोलते वक्त उस दूसरे सेक्शन के अधीन हूं। That is अगर क्लैश आएगा तो आपको उसकी बात माननी है। और बेटा सब्जेक्ट टू की जगह अगर not with standing होता फिर किसकी बात प्रिवेल कर जाती? 25। क्या करें मुझे उस बात से फर्क नहीं पड़ता। तो बेटा लॉ में इन टर्मिनोलॉजीज का अपना इंपैक्ट रहता है। I hope दोनों का डिफरेंस समझ में आ गया होगा। Not with standing मतलब मुझे फर्क नहीं पड़ता, मेरी बात सबसे बड़ी, एंड सब्जेक्ट टू मतलब मैं उस बात के अधीन हूं, उस बात के अधीन रहते हुए मैं कुछ काम बोल रहा हूं। तो इसलिए बेटा अगर कभी भी स्टेट लिस्ट या कॉन्करेंट लिस्ट में क्लैश आया तो क्लॉज टू क्या करे जी, मुझे तीन से फर्क नहीं पड़ता। और बेटा क्या तीन भी उस बात को रिकॉग्नाइज कर रहा है? बिल्कुल, क्योंकि तीन भी क्या कह रहा है, हाँ जी हाँ जी मैं वन और टू के अधीन हूं, मैं जो भी बात बोलने जा रहा हूं वन और टू को मद्देनजर रखने के बाद ही मैं अपनी बात कर रहा हूं। तो बाई चांस कोई क्लैश है मैं उन दोनों के अधीन हूं। तो बेटा सारे इंटरलिंकेजेस यहां पर है। I hope ये बात सबको क्लियर है। तो लास्ट बार बता दो बेटा, यूनियन लिस्ट और स्टेट लिस्ट में क्लैश आया तो कौन सी लिस्ट प्रिवेल करेगी? स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट में क्लैश आया तो कौन सी प्रिवेल करेगी? यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट में क्लैश आया तो कौन सा प्रिवेल करेगा? तो बेटा अगर बस आपको वो टर्म्स पता चल जाए कि not with standing और सब्जेक्ट टू का क्या मतलब है, फिर जैसा मर्जी सवाल बना लो आंसर आपके पास आ जाएगा। Is this clear everyone? तो बेटा योगी जी का सवाल वहीं की वहीं है। वो कह रहे जी मैं 246 क्यों पढ़ूं, मैं तो 245 पढ़ना चाहता हूं। क्या बेटा अब आप आंसर कर पाओगे? क्यों कर पाओगे? क्योंकि 245 किससे स्टार्ट हुआ और 245 क्या कह रहे जी, मैं आपको कुछ बताने तो जा रहा हूं, पर मैं जो भी बात बोलने जा रहा हूं वो बात बोलते वक्त मैं संविधान की बाकी बातों के अधीन हूं। जी अगर बाई चांस 245 और 246 में क्लैश आ गया तो बेटा 245 का कह रहा है किसकी बात प्रिवेल करेगी?
246 की। तो क्या मैं योगी जी को ये बात समझा पाऊंगा कि देखो योगी जी 245 में लिखा तो है, पर 245 अपनी ये बात बोलते वक्त 246 के सब्जेक्ट या उसके अधीन है, तो आपको उसकी बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा। और बेटा इस वजह से उन्हें क्या पढ़ना पड़ जाएगा? आर्टिकल 246। बेटा क्या ये दोनों टर्मिनोलॉजी सबको क्लियर है? Is this clear everyone? थोड़ा छोटी सी नोटिंग यहां पर आप कर लीजिए, जो आपको ये डॉक्यूमेंट मिला हुआ है हैंडआउट, इसी के पहले पेज पर ही लिख लीजिए। लेट्स सपोज सेक्शन 10 में लिखा हुआ है notwithstanding section number 30 and section let suppose 90 में लिखा हुआ है subject to section 100 in case of clash section dash will prevail, section dash will prevail. अगर बेटा टॉपिक समझ में आया है तो ये फिल इन द ब्लैंक आप खुद करेंगे। In case of clash don't worry Naman, आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। हाँ जी, लिख लिया अभी सबने? फिल इन द ब्लैंक कितने बच्चों ने खुद से भर लिया? कितने बच्चे मेरा इंतजार कर रहे हैं? अरे क्यों इंतजार कर रहे हो बताओ भाई? पहले वाले में क्या आएगा बड़ा, कौन सा सेक्शन प्रिवेल कर जाएगा? सेक्शन 10 विल प्रिवेल करेगा जी। मेरे अगेंस्ट जो मर्जी 30 में बोलता है ना मुझे फर्क नहीं पड़ता, पर दूसरे में क्या करे जी 90 करे। हाँ हाँ जी, मैं अपनी बात बोलते वक्त 100 के अधीन हूं, तो उसको मद्देनजर रखते हुए ही मेरी बात पढ़िएगा। तो ऐसे केस में बड़ा कौन सा सेक्शन प्रिवेल कर जाएगा? 100 विल प्रिवेल। बेटा दिस इज ऑल अबाउट आपका आर्टिकल 245 एंड 246। दिस इज हाउ आप लॉ के अंदर इंटरप्ले करके चीजें पढ़ेंगे। तो लास्ट बार बता दीजिए बेटा, पार्लियामेंट कौन से मुद्दों पर कानून बनाएगी? यूनियन लिस्ट। स्टेट बनाएगी स्टेट पर, एंड देन आएगा कॉन्करेंट। और बेटा कोई भी कानून पढ़ने से पहले क्या आपको संविधान का ध्यान हमेशा रखना चाहिए? यस, क्योंकि बेटा अगर आप संविधान के दायरे से बाहर जाकर कोई भी कानून बना दोगे तो क्या आप उस कानून को एक कटघरे में ले जाकर रद्द करवा सकते हो?
बिल्कुल करा सकते हो। बड़ा मैंने टेलीग्राम पर आज एक न्यूज शेयर करी थी, आज ही का इकोनॉमिक टाइम्स की एक लेटेस्ट न्यूज, अगर आप थोड़ी बहुत न्यूज फॉलो करते हो तो बड़ा सिक्सटीन फरवरी है, आज ही के इकोनॉमिक टाइम्स के फ्रंट पेज पर एक न्यूज आई थी कि जी हमारी सरकार कुछ कानून लेकर के आई थी इलेक्टोरल बॉन्ड से रिलेटेड। उसके लिए उन्होंने income tax as well as companies act, companies act की अगर मैं बात करूं, कंपनीज एक्ट में एक सेक्शन होता है 182, उसमें कुछ अमेंडमेंट्स लाई थी 2017 में जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल थी, और बेटा कल सुप्रीम कोर्ट में वो केस गया था और वो पूरा केस या वो पूरे सेक्शंस को करवा दिया गया है रद्द। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है जी कि सरकार आपने जो भी ये कानून बनाया ये संविधान के अगेंस्ट है और उस कानून को बेटा रद्द करवाया गया है, तो इसलिए आप कानून पर भी सवाल उठा सकते हो, बस पता होना चाहिए सवाल उठाना कैसे है। तो इसलिए अनकॉन्स्टिट्यूशनल लॉज बेटा आपके रद्द किए जाते हैं। ये वो आपका सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी आ रहा है। तो इस तरीके से बेटा सुप्रीम कोर्ट अपने ऑर्डर्स पास करता है। आप सुनते हैं ना ऑर्डर आया जजमेंट आया, तो बस ये छोटा सा सुप्रीम कोर्ट का 232 पेज का ऑर्डर है बस। बस इसमें उन्होंने समझाया जी इन सेक्शंस जो बने थे क्या बात लिखी थी, क्या दिक्कतें थी, क्यों हम उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर रहे हैं, सारी चीजें सुप्रीम कोर्ट ने डिटेल में अच्छे से समझाई है। थोड़ा जब आप अभी तो नहीं, जब सीए बन जाओगे इस टाइप के केस लॉज वगैरह भी आपको कभी-कभी पढ़ने रह सकते हैं, जो आपके रेलिवेंट होंगे, जो आपके एरिया का पार्ट होंगे, तो उनको आप पढ़ते रहेंगे। तो बड़ा इस तरीके से एक वर्डिक्ट पास किया जाता है, जजमेंट्स इस तरीके से निकाले जाते हैं। पर anyways this is how the constitution will work. तो पार्लियामेंट आप कानून बनाइएगा अपने दायरे में रहते हुए यूनियन लिस्ट पर, स्टेट बनाइएगा स्टेट लिस्ट पर, और तीसरी लिस्ट कौन सी थी उस पर बनाएंगे दोनों। और सर अगर कोई मुद्दा कहीं लिखा ही ना हो तो फिर क्या ऐसा भी हो सकता है कि हम कोई matter union list, state list या कॉन्करेंट लिस्ट में लिखना ही भूल गए? Is that possible? हो सकता है बेटा, क्योंकि जिस समय संविधान बनाओ हो सकता है उस समय वो मैटर एग्जिस्ट ही ना करता हो, जैसे कि क्रिप्टो करेंसी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये ऐसी चीज है जो उस समय तक थी ही नहीं, तो किसी के दिमाग में आया भी नहीं था कि इन मुद्दों पर भी कानून बनाना पड़ सकता है, पर आज के दिन में ये मुद्दे इंपॉर्टेंट हो गए हैं, इन पर कानून हमें बनाना पड़ सकता है। तो बेटा अगर कोई मैटर कहीं पर लिखा ही नहीं और उस पर हमें कानून बनाना है, कौन कानून बनाए? आपके हिसाब से बेटा वो पावर किसके पास होनी चाहिए? That is, अगर कहीं भी कुछ ना लिखा हो तो आपके दिल की आवाज क्या कहती है बेटा, किसके पास वो पावर होनी चाहिए? तो बेटा जो तुम्हारे दिल की आवाज है क्या वो नकारी जा सकती है? बिल्कुल भी नहीं बेटा, हमारे संविधान ने भी उस बात को रिकॉग्नाइज किया। पढ़ लीजिए आर्टिकल 248। क्या तुम्हारे दिल के पास बहुत बार नकारी जा चुकी है? तो क्या कहा बेटा आर्टिकल 248 ने? Parliament has exclusive power to make any law with respect to any matter not enumerated in concurrent और स्टेट लिस्ट। तो बेटा अगर कोई भी मैटर कॉन्करेंट या स्टेट लिस्ट में नहीं लिखा तो ऑटोमेटिकली वो पावर आ जाती है पार्लियामेंट के पास। और सेम चीज बेटा दोबारा से रिपीट करके लिखी गई यूनियन लिस्ट में भी, क्योंकि अगर आप यूनियन लिस्ट की लास्ट एंट्री नंबर 97 पढ़ोगे तो बेटा वो एंट्री क्या कहती है?
Any matter not enumerated in list two that is state list या list three that is concurrent list. तो बेटा अगर कोई मैटर लिस्ट टू या थ्री में नहीं है तो वो ऑटोमेटिकली कौन से लिस्ट में आ गया? यूनियन लिस्ट। और बेटा ये एंट्री नंबर जो 97 है, यहां से हमारी पार्लियामेंट को सारे के सारे रेजिडरी मुद्दों पर कानून बनाने की पावर मिल जाती है। That is जो भी मैटर्स कहीं और नहीं लिखे उस पर पार्लियामेंट कानून बनाएगी। और बेटा entry number 97 read with entry number 43, अगर आप इन दोनों एंट्रीज को ध्यान से पढ़ो, यहीं से हमारी पार्लियामेंट को कंपनीज एक्ट 2013 बनाने की पावर मिली है। एंड that is why बेटा हमारे देश में हर स्टेट का अलग अलग कंपनीज एक्ट है या इंडिया का एक कंपनीज एक्ट है? बेटा पूरे इंडिया का एक कंपनीज एक्ट क्यों है? क्योंकि उस मुद्दे पर कानून बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास। अगर वही मैटर स्टेट लिस्ट में लिखा होता फिर हम एक कंपनीज एक्ट पढ़ रहे होते, मल्टीपल पढ़ रहे होते, बहुत सारे, because her state के हिसाब से आपका कानून बदल जाता। And that is the reason क्यों इंडिया में सिर्फ एक ही कंपनीज एक्ट आपको एग्जिस्ट होते हुए दिखता है, because that power lies with the parliament. तो इसलिए कंपनीज एक्ट हम पढ़ेंगे बेटा और उसी के साथ अपनी जर्नी भी स्टार्ट करेंगे। पर वो जर्नी शुरू करने से पहले हमें जानना जरूरी था कि क्या ये कानून बनाने की पावर पार्लियामेंट के पास है भी या नहीं। तो वही चीज हमने एनालाइज करी, बिल्कुल जी पार्लियामेंट के पास वो पावर है और उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने हमारा कंपनीज एक्ट 2013 यहां पर ड्राफ्ट किया। इसलिए बेटा कोई भी कानून जब आप पढ़े, कानून पढ़ने से पहले आपको जान लेने चाहिए कानून पढ़ने के वेरियस सोर्सेस, कि what are the various sources of law. That is जब भी बेटा आप कानून पढ़ते हो, कानून पढ़ते समय किन किन चीजों का आपको ध्यान रखना चाहिए। कोई भी कानून पढ़ने से पहले बेटा सबसे पहले हमें किस चीज का ध्यान रखना चाहिए? संविधान, because that is the most fundamental law of India. ये सबसे फंडामेंटल लॉ है, सुप्रीम मोस्ट अथॉरिटी है, और जितने भी कानून हमारे देश में हैं वो अपनी अथॉरिटी संविधान से ही ड्रॉ करते हैं। इसलिए संविधान तो जी सबसे सर्वोपरि है, उससे बढ़कर तो कोई कानून है नहीं। एक बार आपने संविधान को अच्छे से पढ़ लिया और आपको पता चल गया जी कानून बनाने की पावर है, तो अगली बात आएगी बेटा फिर आप पढ़ेंगे लॉ। बेटा जब हम लॉ पढ़ते हैं, लॉ हो सकते हैं दो तरीके के, it can either be a parent law और it can either be a delegated law. अब सर ये क्या बात हुई? तो बेटा आज ही की क्लास में एक बच्चे का सवाल भी था और वही सवाल यहां पर एड्रेस भी होगा। बेटा एक टर्म तो होती है लॉ, एक टर्म होती है एक्ट, क्या दोनों ही सेम है या इनमें कुछ अंतर है? अंतर है तो क्या? एकदम बकवास। देना यार माइक भाई को देना पीछे। लॉ और एक्ट क्या सेम है? नॉर्मली तो हम इंटरचेंजेबली इस्तेमाल कर लेते हैं। हैंड रेज करना बेटा पीछे, किसने हैंड रेज किया था बीच में? हाँ जी,
सर एक्ट में जो है ना ओनली कानून होता है और लॉ में जो है एक्ट भी होता है रूल्स भी होते हैं उसके साथ नोटिफिकेशन सर्कुलर जो भी अमेंडमेंट वगैरह होती है वो लॉ में आती है।
ओके what, चलो उनका दोबारा से एक बार बोलो, थोड़ा सा माइक पास रख के सब बच्चों को समझ में आ जाए, आप ही समझा दो।
एक्ट में जो है ना ओनली कानून होता है, जो सरकार ने जो नियम और एक्ट बनाया है वो
किसने बनाया एक्ट? सरकार मत बोलो, किसने बनाया एक्ट?
पार्लियामेंट ने पार्लियामेंट ने जो एक्ट बनाया होता है वो एक्ट है और लॉ में एक्ट प्लस रूल्स जो पार्लियामेंट ने बनाए होते हैं, नहीं पार्लियामेंट नहीं एमसीए ने बनाए होते हैं रूल्स और प्लस नोटिफिकेशन और सर्कुलर, ये सब होते हैं लॉ में।
पार्लियामेंट ने। हाँ चलो, एक बात इन्होंने बड़ी सही कही, क्या बेटा वाइडर वर्ड कौन सा है, लॉ या एक्ट? लॉ या एक्ट? लॉ। तो बेटा law is a wider word, law एक ज्यादा वाइड वर्ड है, एक्ट उसका एक प्रकार है। एक्ट बनाने की पावर बेटा हमारे संविधान के हिसाब से किसके पास है? पार्लियामेंट के पास। और जब पार्लियामेंट अपनी इस पावर का इस्तेमाल करते हुए किसी बिल को लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट से साइन करवाती है, फिर वो क्या बन जाता है? एक्ट। और बेटा एक्ट होता है आपका एक पेरेंट लेजिस्लेशन। पर बेटा कई बार इस एक्ट के अंदर पार्लियामेंट सारी बातें खुद ना बताकर इसी एक्ट के द्वारा कुछ बातों को कर देती है डेलीगेट। फॉर एग्जाम्पल बेटा बचपन में शायद आपने एक टॉपिक पढ़ा होगा स्मॉल कंपनी का, बचपन मतलब फाउंडेशन, ठीक, शायद एक टॉपिक पढ़ा होगा स्मॉल कंपनी का, पढ़ा था? क्या होती है बेटा small company? It means a company other than a public company paid up share capital of which does not exceed rupees, इसकी मैक्सिमम पेड अप कैपिटल कितनी होगी? कितनी पड़ी थी? कितने बच्चों ने 50 लाख पड़ी हुई है? कितने ने 2 करोड़ पड़ी हुई है? कितनों ने 4 करोड़ पड़ी हुई है? कितनों ने 10 करोड़ पड़ी हुई है? चलो बेटा that limit आज के दिन में तो कितनी है? 4 करोड़। पर बेटा ये जो 4 करोड़ की लिमिट है, क्या ये कंपनीज एक्ट में कहीं भी लिखी है? एक्ट में लिखी नहीं बेटा, वो लिमिट निकल करके आती है कुछ रूल्स से। That is rules क्या होते हैं उस पर हम आएंगे, पर वो बात रूल से निकल करके आती है because parliament ने एक्ट के उस सेक्शन में वो लिमिट सेट करने की पावर कर दी डेलीगेट। उसने कहा जी हम ये लिमिट आपको नहीं बता रहे, हम ये लिमिट बताने की पावर कर रहे हैं डेलीगेट। और बेटा उस डेलीगेटेड पावर का इस्तेमाल करते हुए कुछ अथॉरिटी ने बनाए रूल्स। आपके हिसाब से पार्लियामेंट कंपनीज एक्ट में कोई भी पावर जनरली कौन से मंत्रालय को डेजिग्नेट करती होगी, कौन सी मिनिस्ट्री को? Ministry of corporate affairs. तो बेटा जब आप कोई भी एक्ट पढ़ोगे, एक्ट भैया लॉ पढ़ोगे, उसमें एक तो आएगा आपका एक्ट, पेरेंट एक्ट जो पार्लियामेंट बनाती है, पर साथ में बेटा आएंगे कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस, कुछ नोटिफिकेशंस, कुछ सर्कुलर जो होती है आपकी डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, क्योंकि पार्लियामेंट कुछ बातें बताने की पावर डेलीगेट कर देता है और वो कहता है जी ये बात तुम बता देना, मेरे को बार बार परेशान मत करना, तुम खुद से डिसाइड कर लेना। तो बेटा वो होती है आपकी डेलीगेटेड लेजिस्लेशन। कंपनीज एक्ट में पार्लियामेंट अपनी वो पावर नॉर्मली किसको डेलीगेट कर देता है? एमसीए। और बेटा क्या एमसीए को मैं सेंट्रल गवर्नमेंट भी बोल सकता हूं? क्या मैं एमसीए को सेंट्रल गवर्नमेंट भी बोल सकता हूं? यस। तो ध्यान रखना बेटा, पूरे कंपनीज एक्ट में पार्लियामेंट ने जगह जगह अपनी पावर सीजी को डेलीगेट की हुई है। और बेटा पार्लियामेंट और सीजी सेम है या अलग अलग है?
जमीन आसमान का अंतर है। और पूरे कंपनीज एक्ट में कहीं भी वर्ड सीजी अगर आ गया, सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of corporate affairs. Income tax पढ़ते पढ़ते पूरे इनकम टैक्स में कहीं भी सीजी आ गया, वहां पर सीजी का मतलब क्या होगा? Ministry of finance. तो बेटा वहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब अकॉर्डिंगली बदलता रहेगा। I hope ये बाइफर्केशन अब आप क्रिएट कर पा रहे हैं। And this is the reason बेटा क्यों लास्ट क्लास हमें पार्लियामेंट और सीजी के डिफरेंस पर लगानी पड़ी, because अगर आप वो क्लास इन्वेस्ट नहीं करते ये बात आपको समझ भी नहीं आती कि पार्लियामेंट क्या है, सीजी क्या है, कैसे डेलीगेटेड है। तो ध्यान रखना कभी कभी हमें डेलीगेटेड लेजिस्लेशन भी पढ़नी है। अब सवाल इंटरेस्टिंग है, तो लास्ट क्लास में आपने बताया था कंपनीज एक्ट के कितने सेक्शन पढ़ने हैं, वन से लेकर और फिर 379 से लेकर, तो सर सिर्फ वो सेक्शन पढ़ने हैं या उनके साथ कुछ रूल्स रेगुलेशन नोटिफिकेशन सर्कुलर है वो भी पढ़ने हैं? तो आपको एक्ट पढ़ना है या आपको कंपनीज लॉ पढ़ना है? क्या लगता है बेटा इंस्टीट्यूट क्या पढ़ाता होगा? बेटा पढ़ाए तो आपको कंपनीज लॉ ही जाएगा, ध्यान रखना। आपको एक्ट भी पढ़ना है, उनसे संबंधित कुछ रूल्स भी होंगे, नोटिफिकेशन भी होंगे, सर्कुलर भी होंगे, वो भी आपको पढ़ना रहेगा और वो आप पहले से पढ़ते हुए आते भी हो। जैसा स्मॉल कंपनी वाली बात है वो आपने ऑलरेडी पढ़ भी रखा है, तो ऐसा कुछ बहुत बड़ा काम नहीं बढ़ जाएगा। पर यस, हमारे सिलेबस में एक्ट के साथ साथ रूल्स रेगुलेशन ये सब चीजें भी कवर्ड रहेंगी। तो इसलिए कोई भी कानून पढ़ने से पहले संविधान का ध्यान रखना, कानून की बातों का ध्यान रखेंगे कि उस एक्ट के अंदर उसके रूल्स रेगुलेशन में क्या लिखा है। और कभी-कभी बेटा लॉ के अंदर आप फंस जाते हैं तो उस पर आ जाते हैं कुछ केस लॉज या प्रेसिडेंट्स, और कुछ केस लॉज भी हमारे सिलेबस में रहते हैं। पढ़े होंगे कुछ, जैसे कि सलमान वर्सेस सलमान, है, पढ़ा होगा सलमान वर्सेस सलमान, था नहीं था? सैलमन वर्सेस सैलमन, अच्छा ओके, ओ Lee versus Lear farming, Royal British Bank versus Turquand, Ashbury railway carriage and iron company limited versus Ritchie, ये सब कुछ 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 तो पढ़ रखे होंगे। चलो मैं मानकर चल रहा तुमने कुछ कभी पढ़ा नहीं है, पर हाँ शायद कुछ ऐसे नाम होते हैं जो हमारे इंटर लेवल पर भी हम डिस्कस करेंगे, तो कभी-कभी हमें केस लॉस की सहायता से भी एक कानून को इंटरप्रेट करना पड़ जाता है। तो बेटा these are the various sources of law. ये सब चीजों पर जब हम कमांड बना लेते हैं तब जाकर किसी कानून पर हमारी एक डिसेंट ग्रिप एक्वायर हो जाती है। Is this clear to everyone? अरे बनी कुछ बात? अरे बनी बात नहीं बनी? तुम्हारी बात कभी बनेगी नहीं बनेगी? बनेगी नहीं बनेगी? क्या हो गया इसमें आवाज नहीं आ रही? चलो बन जाएगी बन जाएगी। बच्चा कह रहे सर सत्तर नंबर में ये सब कवर हो जाता है क्या पेपर में? <laughs> क्यूट <laughs> हो जाता है बेटा, पढ़ना है, don't worry, सब कुछ आपका क्लासेस के साथ कवर हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कितनी सारी चीजें पढ़ जाओगे। एनीवेज, तो this is all about बेटा वेरियस सोर्सेज ऑफ लॉ, और हम अपने लॉ की जर्नी बेटा स्टार्ट करने जा रहे हैं अब कंपनीज एक्ट के साथ। तो हमारे सिलेबस में कंपनीज एक्ट है, और भी सारी चीजें हम डिस्कस किए थे, और हमारी जो जर्नी स्टार्ट होगी वो होगी कंपनीज एक्ट 2013 के साथ। और बेटा ये कंपनीज एक्ट किसने बनाया है, पार्लियामेंट ने या स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली ने?
पूरे सिलेबस में मैं बार बार आपसे सवाल पूछूंगा, कंपनीज एक्ट किसने बनाया है, कंपनीज एक्ट का ये सेक्शन किसने बनाया है, ये सेक्शन के अंदर ये बात किसने लिखी है। हर बार आंसर क्या आना चाहिए? पार्लियामेंट। तो बेटा पार्लियामेंट ने ये कानून बनाया because ये पावर उन्हें मिल जाती है यूनियन लिस्ट के द्वारा। बेटा जब कंपनीज एक्ट 2013 बना, क्या इससे पहले हमारे देश में कोई कंपनीज एक्ट था ही नहीं या पहले कोई हुआ करता था? कौन सा हुआ करता होगा? 1956। तो बेटा कंपनीज एक्ट 1956 हुआ करता था, उसको रिपील करके, जब भी कोई पुराना कानून हटता है और एक नया कानून आता है उसको हम क्या कहते हैं? रिपील। कि जी पुराना कानून आपका रिपील किया गया। तो बेटा कंपनीज एक्ट 1956 को रिपील करके ये नया कंपनीज एक्ट बनाया गया। तो बेटा ये जो नया कंपनीज एक्ट 2013 बना, आपको क्या लगता है बेटा पार्लियामेंट ने सीधे एक दिन पार्लियामेंट के अंदर कंपनीज एक्ट पास कर दिया होगा या इसके लिए कोई बिल बना होगा, डिस्कशंस हुई होंगी, डिबेट्स हुई होंगी, तब जाकर के over a period of time companies act बना होगा? थोड़ा पूरा प्रोसेस चला था। कभी एक बिल आता है, डिबेट्स होती है, ओपोजिशन कुछ बोलेगी, रूलिंग पार्टी कुछ बोलेगी, चेंजेस होंगे, कभी कभी कुछ कमेटीज की हम इनपुट्स लेंगे, तब जाकर के कानून धीरे धीरे बनता है। तो ऐसा नहीं होता कि ओवरनाइट एकदम से एक एक्ट बन जाएगा। जो बड़े और इंपॉर्टेंट कानून होते हैं उनको बनने में समय लगता है। तो बड़ा यहां पर आपके लिए आ रही है कंपनीज एक्ट की एक जर्नी। ये जो कंपनीज एक्ट 2013 था, इसकी क्या जर्नी रही थी? वंस अगेन पेपर के लिए जर्नी आपको याद नहीं करनी है, सिर्फ एक नॉर्मल डिस्कशन के लिए कि कंपनीज एक्ट 2013 ने अपनी रास्ता या अपनी जर्नी कैसे तय करी। थोड़ा जब कंपनीज एक्ट 2013 बनना था, सबसे पहले यहां पर आया था आपका एक कंपनीज बिल 2008, उसे 2008 में इंट्रोड्यूस किया गया। बेटा 2008 में कंपनीज बिल आने के बाद उसे तो कर दिया गया स्क्रैप, और फिर दोबारा एक नया कंपनीज बिल बना 2009, और 2009 में एक कंपनीज बिल 2009 लोकसभा में पेश हुआ। पर बेटा लोकसभा में जैसे ही वो बिल आया, वो बिल रेफर कर दिया गया एससीएफ को। What is SCF? लिख लेना पर standing committee of finance, standing committee for finance. अब ये sir standing committee for finance ये क्या बोला है? तो बेटा हमारी पार्लियामेंट के ना काफी सारी कई बार कमेटीज होते हैं जिसमें बड़े बड़े एक्सपर्ट्स बैठे होते हैं। जब भी कोई बिल पार्लियामेंट में पेश होता है, अगर हमारी पार्लियामेंट को लग रहा है कि जो उस बिल में कुछ कमियां हैं, तो उस बिल में सुधार करने के लिए कमेटी, that is उन एक्सपर्ट्स को वो बिल रेफर किया जाता है। वो कमेटी उनके ऊपर अपने इनपुट्स देती है और फिर नए बदलाव के साथ नया बिल दोबारा से आता है। तो बेटा कई बार तो ये काम जेन्युइनली अच्छी चीज के लिए होता है कि एक कानून को अच्छा बनाया जाए, कभी कभी मजे लेने के लिए भी होता है। सर मजे लेने के लिए क्यों? फॉर एग्जाम्पल बेटा जीएसटी, जीएसटी ओरिजिनली आइडिया किसका था, बीजेपी का या कांग्रेस का? कांग्रेस का। बेटा originally it was an idea of P Chidambaram, पर बेटा वो पास किसके शासन में हुआ? बीजेपी के। तो आज से जब 50 साल बाद एक सवाल उठेगा जी इंडिया के अंदर जीएसटी किसने लागू किया, किसका नाम आएगा? बीजेपी का। तो बेटा ऑपोजिशन पार्टीज कई बार अच्छे बिलों को ना लेट डेफर करवाना चाहती है ताकि जब उनकी सरकार आ जाए वो उसको पास करवाकर उसका क्रेडिट ले पाए। तो कभी-कभी वो लेट करने के लिए भी कमिटीज को बिल रेफर कर दिया जाता है। बट एनीवेज कंपनीज बिल 2009 बनाकर बेटा आगे रेफर किया गया कमेटी को। Then committee ने 2010 में लोकसभा को अपनी रिपोर्ट पेश करी और बेटा उस रिपोर्ट के बेसिस पर फिर एक नया कंपनीज बिल 2011 फिर से लोकसभा में किया गया पेश। और बेटा फिर से क्या किया गया?
फिर से मजे लिए गए <laughs> क्योंकि फिर से ये वाला जो बिल था किसको रेफर कर दिया गया? एससीएफ को। एंड बेटा फिर से स्टैंडिंग कमेटी फॉर फाइनेंस ने इन रिकमेंडेशंस को ध्यान में रखकर अपनी रिपोर्ट लोकसभा को सबमिट करी और बेटा फिर उनकी रिकमेंडेशन कैबिनेट द्वारा अप्रूव हुई। एंड फाइनली बेटा कंपनीज बिल 18 दिसंबर 2012 को लोकसभा ने कर दिया pass. That is first time बेटा फाइनली लोकसभा के द्वारा ये नया कंपनीज बिल पास हो गया। पर बेटा क्या हमारा काम इससे चल जाएगा? क्यों बेटा लोकसभा ने तो पास कर दिया है, और किससे पास करवाना पड़ेगा? राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट से। तो बेटा उसके बाद राज्यसभा में भी वो बिल पेश किया गया और बेटा राज्यसभा में वो बिल पास हुआ 8 अगस्त 2013। पर क्या काम चल जाएगा और, और भी कुछ बाकी है? बेटा प्रेसिडेंट के साइन, और प्रेसिडेंट ने फाइनली उस पर साइन कब किए? 29 अगस्त 2013। एंड बेटा this was the day जिस दिन वो क्या बन गया आपका कंपनीज बिल से कंपनीज एक्ट। तो बेटा this is how धीरे धीरे करके कंपनीज एक्ट ने अपनी जर्नी तय करी और फाइनली 29 अगस्त 2013 को प्रेसिडेंट ने इस पर कर दिए साइन। तो बेटा कितने बच्चों को ये बात पता है कि कंपनीज एक्ट जो था वो एकदम से फोर्स में नहीं आया था, उसके सेक्शन धीरे धीरे फोर्स में आए थे। किसी बच्चों को ये बात पता थी ऑलरेडी? That is जब 2013 बेटा प्रेसिडेंट ने साइन किए, क्या पूरा का पूरा कंपनीज एक्ट इसी दिन लागू हो गया था या वो धीरे धीरे फोर्स में आया था? अब आपके लिए एक सवाल बेटा, आज अगर किसी भी बिल के ऊपर प्रेसिडेंट अपने साइन करते हैं तो बेटा जिस भी दिन प्रेसिडेंट ने साइन किया, फॉर एग्जांपल 29 अगस्त 2013, कायदे से बेटा कोई भी एक्ट किस दिन फोर्स में आना चाहिए? कायदे से कोई भी एक्ट किस दिन फोर्स में आना चाहिए? सारी बातें भूल जाओ, नॉर्मली आंसर करना कि आपसे आज से पहले कोई सवाल पूछे कि जी कोई भी कानून किस दिन फोर्स में आता है, कब से वो लागू होता है, उसका एंट्री इनटू फोर्स क्या होता है, तो बेटा वो दिन आपके हिसाब से कौन सा होता होगा? कौन सा होता होगा? जिस दिन प्रेसिडेंट उस पर करते होंगे साइन। That is अगर आज कोई कानून बना है, उस कानून के अंदर कुछ भी मेंशन है तो वो उस दिन से फोर्स में आएगा जिस दिन प्रेसिडेंट करेंगे साइन। तो बेटा यहां पर एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, पर दिक्कत है क्या, सवाल तो मैं पूछ लूंगा, जवाब अभी नहीं दे पाऊंगा। तो बताओ सवाल पूछूं या नहीं? मतलब जवाब नहीं दे पाऊंगा मैं अभी, जवाब मिलेगा बाद में। तो बताओ सवाल पूछ लो या नहीं पूछूं? पूछो या नहीं पूछूं? कितने बच्चे कह रहे पूछ लो, कितने मत पूछो, कितने कह चलानी अपनी है तो हमसे क्यों पूछ रहे हो? अच्छा चलो। तो बड़ा 29 अगस्त 2013 को लेट सपोज प्रेसिडेंट जी के सामने कंपनीज बिल पेश किया गया। उन्हें कहा गया जी लो लोकसभा ने भी पास कर दिया, राज्यसभा ने, कृपया आप भी अपने साइन करिए। बड़ा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने शाम के 4 बजे कंपनीज बिल पर साइन कर दिए। सवाल आप समझ गए होंगे, समझ गए? अरे समझ गए? क्या समझ गए? चाय गिर गई? कौन सी चाय गिर गई? <laughs> सवाल बेटा सिंपल सा है कि अगर चार बजे प्रेसिडेंट ने साइन किए हैं तो ये कानून कब से फोर्स में आएगा? चार बजे से ही, या जब उनतीस अगस्त खत्म हो जाएगा और रात में बारह बजेंगे तब से, या जब उनतीस अगस्त चालू हुआ था रात के बारह अट्ठाईस अगस्त को बजे थे तब से। इसके अलावा कोई और ऑप्शन हो तो बताओ। बिल में कुछ नहीं लिखा, बिल में कुछ नहीं लिखा होता, वो तो बस कानून बन गया। उनतीस अगस्त को प्रेसिडेंट ने साइन किया, ये मेंशन हो जाएगा कि जी twenty ninth of August is the date when president ने sign the bill, that's it, बस इतना लिखा है। क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें? मैं कहता रहा हूं उसके ऊपर लिखा है उनतीस अगस्त की डेट और प्रेसिडेंट के साइन, इतना लिखा है और यही लिखा था। अब हमें इंटरप्रिटेशन करनी है कब से फोर्स में है। हाँ जी आंसर कर दीजिए, कितने बच्चे करें? हाँ जी बैठो बैठो आराम से बैठ के आंसर करो। हाँ जी वो तो प्रेसिडेंट के साइन करने के, अच्छा अगर प्रेसिडेंट ने उनतीस अगस्त को साइन किए और गैजेट में नोटिफाई करने में दो दिन लग गए और गैजेट में सुबह ग्यारह बजे नोटिफाई हो गया, तो फिर अरे नहीं लिखा भाई बिल में, यही लिखा उनतीस अगस्त साइन हो गया, बिल में लिखा होगा, बिल नहीं लिखा तभी तो पूछ रहे हैं नालायक। अच्छा सवाल में दम है नहीं या सवाल बकवास है? बकवास है, फिर चलते हैं आगे, चलो ठीक है ओके चलो। मैं बता दूं, मैंने पहले एक चीज कही थी, सवाल तो मैं पूछूंगा, जवाब अभी नहीं दे पाऊंगा, जवाब आपको मिलेगा नहीं नहीं मंडे नहीं, नहीं नहीं अभी चाय नहीं चाहिए, बाद में लाना। सवाल का जवाब आपको मिलेगा शायद हमारे सिलेबस की थर्ड या फोर्थ लास्ट क्लास में। ओह देखो मैं तुम्हारा टीचर हूं, मुझे पढ़ाई के अलावा अलावा तुम्हें और भी ट्रेट्स पूरे बैच में सिखाने होंगे, तो one of the traits that now you will learn is patience. तो एक ट्रेट आप पेशेंस का भी यहां पर सीखोगे, देखते हैं पेशेंस है नहीं। और बेटा पेशेंस को अगर टेस्ट नहीं करना तो आंसर ढूंढ लाओ, वो भी एक रास्ता है, ठीक, that is not the end of the road. तो खुद से आंसर सर्च कर सकते हो, आंसर ढूंढ करके लाओ, मैं बताऊंगा आंसर ठीक है नहीं, बट एनीवेज ये सवाल बात का है। अब जो सवाल आ रहा है वो ये आ रहा है, हमने क्या सीखा बेटा, नॉर्मली कोई भी कानून उस दिन से फोर्स में आता है जिस दिन प्रेसिडेंट साहब करते हैं साइन। पर बेटा जो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह था वो उसी दिन से पूरा का पूरा फोर्स में आ गया या वो धीरे धीरे फोर्स में आया? ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? क्योंकि नॉर्मली, ध्यान से मेरी बात समझना पड़ा, नॉर्मली कोई भी कानून उस दिन से फोर्स में आ जाता है जब प्रेसिडेंट साइन करते हैं, उस दिन वो एक्ट बन जाता है, लागू हो जाता है, फोर्स में भी आ जाता है। पर कंपनीज एक्ट के केस में ऐसा नहीं हुआ था, वो धीरे धीरे करके फोर्स में आया था। जैसे कि कंपनीज एक्ट का बेटा सेक्शन नंबर वन आपका फोर्स में आया था तीस अगस्त को, उसके बाद कुछ सेक्शंस आपके फोर्स में आए थे सितंबर में, फिर कुछ सेक्शंस फोर्स में आए थे अप्रैल में, एंड सो ऑन, धीरे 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 करके कंपनीज एक्ट हुआ नोटिफाई, और आज के दिन उसके सारे के सारे चार सौ सत्तर सेक्शन नोटिफाई हो चुके हैं। That is president ने चार सौ सत्तर सेक्शन अपनी तरफ से उनतीस अगस्त को तैयार कर दिए थे, पर बेटा वो फोर्स में धीरे धीरे आए। ऐसा क्यों?
पहले तो इसका लॉजिक, इसका लॉजिक क्या रहा होगा? लॉजिक क्या रहा होगा? गुड, बोलो बेटा। नया कंपनीज एक्ट के साथ आपको एडजस्ट होने का समय मिल गया, क्योंकि ये कंपनीज एक्ट एक बहुत बड़ा कंपनीज एक्ट था। अगर एकदम से फोर्स में ले आते, प्रोफेशनल्स के लिए इसे पढ़ना और समझना थोड़ा मुश्किल होता, तो हम ग्रेजुअली फोर्स में लाए ताकि नया कानून समझने और अडॉप्ट करने में थोड़ी सी आसानी हो। तो ये तो उसका लॉजिक रहा। अब आई इसकी लीगल बैकिंग, कैसे पता चले कि कोई कानून कब से फोर्स में आ रहा है, ये आंसर हम कहां ढूंढे? आपके हिसाब से बेटा वो आंसर कहां मिल सकता है? अगर वो आंसर होगा तो कहां हो सकता है? क्या बेटा उसी एक्ट में हो सकता है? कहां होता होगा बेटा? उस एक्ट के बिल्कुल लास्ट में, बीच में कहीं, अब सबसे शुरुआत में ही। तो बेटा निकालो अपनी बुक और वो आंसर मेरे को सर्च करके बताइए कि वो आंसर कहां पर है। किसी के पास तो होगी, वरना मैंने पीडीएफ भेजी थी नालायक को, पीडीएफ का प्रिंट आउट तो लाए होगे, वो मैंने कहा था। हाँ, वॉल्यूम वन आपको निकालनी है, ये वॉल्यूम वन ही है बिल्कुल। बढ़िया स्मार्ट सी फोटो है, किसकी है? अच्छा चलिए जी, आंसर सर्च करिए आप, फुल स्क्रीन कर देना यार एक बार, टेक्निकल टीम फुल स्क्रीन कर दो भाई, thank you. आप आंसर सर्च करिए। जिन बच्चों के पास किताब नहीं है उनकी आसानी के लिए मैं स्क्रीन पर आपके लिए उस कानून की कुछ शुरुआती बातें खोल रहा हूं, शायद आपको आंसर मिले। तो ये आपके बुक का पेज नंबर वन आएगा, शायद आंसर मिले, सर्च कर लो। तुम क्या कर रहे हो? अच्छा सब बढ़िया भाई, आप बताओ क्या कर रहे हो? एक्टिव पढ़ रहे हो ना? हाँ। अरे भाई पीडीएफ लाए हो? पीडीएफ तो सबके पास होगी। चैप्टर बुक कितना के पास है यहाँ पे? और बताओ, तीन ही नालायक, चार ही नालायक बुक है तो अभी थोड़ा सा शेयर करते रहना, बाकी बच्चे प्लीज जब तक प्रिंट आउट कैरी कर लेना, प्रिंट आउट आपके पास चैप्टर वन का होना चाहिए। चलो अभी जूम भी कर देंगे जाके। अरे एक्टिव पढ़ रहे हो ना, किसी को मैसेज तो नहीं कर रहे? अच्छा मिल गया, मिल गया बेटा। क्या कानून में कुछ लिखा हुआ है? कितने बच्चों को आंसर मिल गया और समझ में भी आ गया? कितने बच्चे, कितने बच्चे कैसे? पहले जूम करो फिर ढूंढेंगे आंसर। उससे पहले एक डाउट जनकपुरी का है। जिनको सर तीस अगस्त सर सस्पेंस में मत बनाओ सर, मीडिया न्यूज दे देगी अगर बिल पास हुआ हो तो फोर्स में आ जाएगा ना उसी दिन के लिए। Demonstration came into force after just now. Media का इंतजार थोड़ी ना करेंगे जनकपुरी, मीडिया वाले आज तक वाले न्यूज देंगे तब कानून फोर्स में आएगा, उनका इंतजार करने बैठे तो हो गया काम। नहीं, don't worry, answer मिलेगा, थोड़ा सा सस्पेंस अच्छा होता है, आपका दिमाग चलेगा, खुद से आंसर सर्च करो। और ये सवाल का जवाब तो आपको फाउंडेशन पर ढूंढना चाहिए था, वहां पर आपका इस सवाल पूछना बनता था कि जी कोई कानून कब से फोर्स में आ रहा है। टीचर कहता था प्रेसिडेंट ने साइन किए तो फिर आपका दिमाग लगाना चाहिए था जी चार बजे साइन कर रहा है तो क्या होगा। क्या चलिए जी, समझते हैं बेटा। एक दो बच्चे कह रहे सर, कितने बच्चे कह रहे सवाल ही रिपीट कर दो, हमारे तो सवाल ही समझ में नहीं आया, क्या पूछना चाह रहे हो? सवाल बेटा मात्र इतना सा है कि अगर आज कोई एक्ट बना, एक्ट के अंदर कुछ भी नहीं लिखा कि मैं कब से फोर्स में आऊंगा, दैट इज कानून बनकर रेडी हो चुका है और वो अपनी बातें बता रहा है, पर वो ये नहीं बता रहा मैं कब से लगूंगा। तो अगर कानून कुछ भी नहीं बताता, वो हमारे देश के लोगों पर किस दिन से अप्लाई करना स्टार्ट कर जाता है? जिस दिन प्रेसिडेंट करते हैं साइन। पर बेटा कभी-कभी प्रेसिडेंट के साइन करने के बावजूद कुछ एक्ट्स ऐसे होते हैं जो कहते हैं जी प्रेसिडेंट ने साइन कर कर मुझे बना तो दिया है, पर मैं फोर्स में इस दिन से आऊंगा। फॉर एग्जांपल अगर कंपनीज एक्ट कह देता जी मैं फोर्स में आऊंगा लेट सपोज 1 दिसंबर 2023 से, यह बात कंपनीज एक्ट में लिख दी जाती, तो इवन दो प्रेसिडेंट ने 29 अगस्त को साइन तो कर दिए और ये एक्ट बन भी गया, पर इसकी बातें पूरे देश पर कब से लागू हो जाती? 1 दिसंबर। पर अगर ये बात कंपनीज एक्ट में ना लिखी होती तब बेटा वो कब से फोर्स में आ जाता? 29 अगस्त। तो क्या कंपनीज एक्ट में ऐसा कुछ लिखा है? अगर तो ऐसा कुछ लिखा है कि वो कब से फोर्स में आएगा तो वो उस दिन से फोर्स में आएगा, पर अगर कंपनीज एक्ट में ऐसा कुछ लिखा ही नहीं तब वो कब से फोर्स में आ जाएगा? 29 अगस्त। तो देखते हैं बेटा क्या कंपनीज एक्ट में ऐसा कुछ लिखा है, उसके लिए आ जाता है आपकी मेन बुक पे। तो बेटा अगर आप अपनी बुक में आएंगे तो वहां पर आपका सबसे पहला चैप्टर आ रहा है जहां पर आपको ये डायग्राम देखने को मिल रहा है। सबसे पहले तो इसमें लिख लेना नॉट फॉर एग्जाम्स। ये जर्नी आपको पेपर के लिए याद नहीं रखनी, जो ये जर्नी है सिर्फ आपके नॉलेज के लिए है, ये इसकी टाइमलाइंस पेपर के लिए बिल्कुल भी रेलिवेंट नहीं है। और फिर बेटा इसका आंसर हम ढूंढते हैं कंपनीज एक्ट के सबसे पहले section, that is section number 1। तो बेटा ये आ रहा है आपका सेक्शन नंबर 1। किसी भी कानून का बेटा सेक्शन 1 जनरली आपको क्या सिखाता है? उस कानून का नाम, उसका टाइटल, उसका दायरा, कहां कहां वो अप्लाई करेगा, जनरली इस टाइप की बातें ही उसके सेक्शन 1 में लिखी होती है। तो बेटा ये आ रहा है आपका कंपनीज एक्ट का सेक्शन नंबर 1 और यहां आ रहा है इसकी कुछ हेडिंग। तो बेटा सेक्शन नंबर के साथ एक हेडिंग आ रही है, ये क्या बता रही है जी? इस सेक्शन में आपको इस एक्ट का शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट, कब से ये कमेंस होगा, कहां कहां अप्लाई करेगा, ये सारी बातें इस सेक्शन से सीखने को मिल जाएगी। बेटा जब भी आप कोई लॉ पढ़ोगे सेक्शन नंबर के साथ आपको कुछ ये हेडिंग्स देखने को मिलती है। ये हेडिंग मेरी दी गई हेडिंग नहीं है, ये लॉ के अंदर दैट इज बेयर एक्ट जैसा पार्लियामेंट ने पास किया उसमें भी ये हेडिंग होती है। बट इस हेडिंग को भी लॉ में एक नाम दिया जाता है, किसी को आइडिया हो तो? जो सेक्शन नंबर के साथ ये हेडिंग दी जाती है, इस हेडिंग को लॉ के लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, किसी को आइडिया हो तो? हाँ जी, क्या क्या क्या? प्रिलिमिनरी? नहीं नहीं नहीं, वो तो बेटा चैप्टर की हेडिंग है, वो तो चैप्टर का नाम है प्रिलिमिनरी। मैं कह रहा हूं सेक्शन नंबर के साथ जो है इसको बेटा लिख लेना, इसको हम बोलते हैं मार्जिनल नोट्स। मार्जिनल नोट्स।
सर ये इतना अटपटा सा नाम क्यों है? मार्जिनल नोट्स। क्यों बेटा जब हमारी पार्लियामेंट एक बेयर एक्ट पास करती है, बेटा बेयर एक्ट क्या होता है, ये भी एक सवाल आ जाता है, what do you mean by bare law, bare act? बेटा जो पार्लियामेंट ने पास किया एज it is, एकदम रॉ, जिसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं हुई। सर छेड़छाड़ जैसे कि फॉर एग्जाम्पल बेटा जब वो बेयर एक्ट मैंने अपनी बुक में डाला, मैंने उसके अंदर कहीं कुछ वर्ड्स को हाईलाइट कर दिया, कलर कर दिया, कहीं मैंने लाइन को ब्रेक कर दिया ताकि पढ़ने में आसानी हो पाए, तो मैंने उस लॉ को थोड़ा सा मोल्ड कर दिया ताकि पढ़ना थोड़ा सा हमारे लिए आसान हो जाए। पर बेटा बेयर लॉ क्या होता है? अनटच, जैसा पार्लियामेंट ने पास किया बिल्कुल वैसे का वैसा। तो जब भी बेटा पार्लियामेंट कोई बेयर लॉ पास करती है, वो जब एक्ट लेकर के आते हैं और उसे नोटिफाई करते हैं, तो बेटा वो जब एक्ट बनाते हैं, फॉर एग्जांपल ये वो पीस ऑफ पेपर है जिसमें उन्होंने कानून बनाया, यहां पर बेटा अगर वो सेक्शंस की बातें लिखते हैं कि सेक्शन ये बोलता है, तो इसके लेफ्ट एंड राइट साइड में वो स्पेस छोड़ते हैं। और फॉर एग्जाम्पल यहां उन्होंने सेक्शन वन की बातें लिखी, तो यहां पर वो लिखेंगे सेक्शन वन की heading, short title commencement. For यहां पर सेक्शन टू आया, यहां पर उसकी हेडिंग, सेक्शन तीन आया, यहां पर उसकी हेडिंग। That is किसी भी सेक्शन की जो हेडिंग होती है वो कहां पर लिखी जा रही है, सेक्शन के साथ या मार्जिन्स में? मार्जिन्स में। इसलिए सेक्शंस की हेडिंग को हम नाम क्या दे देते हैं लॉ में? मार्जिनल नोट्स, क्योंकि वो मार्जिन के अंदर लिखे जाते हैं, that is why it is termed as marginal note. तो बेटा जो सेक्शन की हेडिंग आ रही है इसे हम कह देते हैं मार्जिनल नोट, और ये सब भी आपके सिलेबस का पार्ट है, ऐसे नहीं लिखवा रहे हैं। जब आप इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स में आएंगे बेटा ये सब चीजें आपके सिलेबस में है, तो इसलिए लिखते हुए चलना, this is termed as marginal notes. अब बेटा देखते हैं सेक्शन वन हमें सिखा क्या रहा है। तो बेटा यहां पर आया सेक्शन वन का, सेक्शन वन का, सेक्शन वन का, सेक्शन वन का क्लॉज वन या सब सेक्शन वन, क्या बोलूं? कितने बच्चे अगर सर क्लॉज वन इसमें लिखा होगा, पढ़ लो, कहीं लिखा हो तो, कहीं नहीं लिखा, कहीं नहीं लिखा, क्या बोलूं? कितने बच्चे अगर सर क्लॉज वन बोलेंगे इसको? कितने कह सर सब सेक्शन वन बोलेंगे? कितने जो मन में बोलो अपने को क्या, ठीक है कोई नहीं, क्या अपने वो क्या। वैसे तो बेटा इंटरचेंजेबली लेमैन की तरह आप कुछ भी बोल लीजिए, सब सेक्शन वन क्लॉज वन लोग इंटरचेंजेबली बोल जाते हैं, पर अभी के लिए अगर इसे आपको एक नाम देना होगा the better name will be sub section one. ठीक, इसको हम क्या बोलेंगे? सब सेक्शन। इसे आप क्लॉज वन नहीं बोलोगे, सर ऐसा क्यों, उसका भी लॉजिक मिलेगा, don't worry, पर अभी के लिए आप इसे बोल देना सब सेक्शन वन। तो बेटा सेक्शन वन का सब सेक्शन वन आपको बता रहा है इस कानून का टाइटल, और बहुत ज्यादा ज्ञान बरसा रहा है। क्या कह रहे हैं भाई? This act may be called companies act 2013। तो इस एक्ट का टाइटल है बेटा कंपनीज एक्ट 2013। फिर आया बेटा यहां पर सब सेक्शन टू, इसने बताया कि यह कानून कहां अप्लाई करेगा, तो it will extend to whole of India. Needless to say बेटा क्या जेएनके भी इंक्लूडेड है? डेफिनेटली। वो जमाने गए जब हम अलग से एक्सक्लूडिंग जेएनके कभी लिखा करते थे, आजकल वो सब नहीं है, तो इंडिया में भी बिल्कुल जेएनके आता है। डेफिनेटली जम्मू एंड कश्मीर पर भी आपका ये कानून करेगा अप्लाई। एंड फिर आया बेटा इस सेक्शन का सब सेक्शन तीन, जिसमें हमें मिलेगा हमारी बातों का जवाब। क्या कह रहे बेटा सब सेक्शन तीन? ये कह रहे जी this section shall come into force at once. अच्छा पहली बात, ये जो सब सेक्शन तीन मैं पढ़ रहा हूं इसको हमारे देश में बनाया किसने है?
किसने बनाया है? पार, तो पार्लियामेंट यहां पर कुछ बात हमें बता रही है। पार्लियामेंट क्या कह रही है? This section shall come into force at once and the remaining provisions of this act shall come into force on such date as the CG may by notification in the official gazette appoint and different dates may be appointed for the different provision of this act. रुक जाते बेटा यहां पर। इससे आगे वाली जो भैया ये बात आ रही है बेटा एंड एनी रेफरेंस, ये एक लाइन को अभी आप छोड़ेंगे पेंडिंग, इसको हम बाद में समझेंगे, ये अभी समझ में नहीं आएगी। तो बस ये आधी लाइन हमने पेंडिंग छोड़ी, पर बाकी की आधी लाइन ने बेटा हमारे सवाल का जवाब हमें दे दिया। कोई बच्चा मुझे ये सब सेक्शन तीन की जितनी भी लाइन ये मार्क्ड है समझाना चाहे, ये क्या कहना चाह रहे हैं? वर्ड बाय वर्ड इंटरप्रिटेशन चाहिए। एनीवन? देना माइक। अरे भैया माइक, अरे भैया माइक, क्या हो गया? किससे बात कर रहे हो? <laughs> माइक ले आओ यार, इधर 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 इधर। एंड भाई लाइव एट सेंटर स्टूडेंट्स, आप भी इंटरप्रिटेशन करने की कोशिश करिए। हाँ जी बेटा, नाम क्या आपका?
Pratyush.
हाँ जी प्रत्युष, बताइए।
This section shall come into force at once. मतलब yes,
एक सेकंड, कौन है यहाँ पे? चुप। हाँ जी,
this section shall come into force at once. At once means जैसी प्रेसिडेंट का साइन होगा वैसी इफेक्ट में आ जाएगा कोई भी सेक्शन। और एंड the remaining
नहीं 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 नहीं, this section, यहाँ पर this section का मतलब
यह सेक्शन
यह सेक्शन, यह सेक्शन मतलब सेक्शन वन।
सेक्शन वन
चलो ठीक है, तो section one shall come into force at once, मतलब
once जैसी
वो एक ही बारी में फोर्स में आएगा या जैसे प्रेसिडेंट साइन करेंगे तब फोर्स में आएगा?
इस प्रेसिडेंट साइन किया फोर्स में आ जाएगा।
ओके, या एक ही बारी में फोर्स में आएगा, या एक ही बात है? चलो आप अपनी बात पूरी करो, बच्चा गया मेरे को बोलने तो दे नहीं रहे। चलो
And remaining provisions of this act shall come into force on such date at central government by notification official gazette appoint different dates may be appointed for different provision. और जो रिमेनिंग के प्रोविजंस हैं वो फोर्स में तब आएंगे जब सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन इशू करेगी ऑफिशियल गैजेट में और अपॉइंट करेगी,
एक सेकंड, थोड़ा बाकी के सेक्शन कब फोर्स में आ रहे हैं? क्या पार्लियामेंट खुद बता रही है या पार्लियामेंट वो बात बताने की पावर डेलीगेट कर रही है?
डेलीगेट कर रही है सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट
और डेलीगेट किसको कर रही है? सीजी का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, और सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब पूरे के पूरे कंपनीज एक्ट में क्या होगा? तो बेटा पार्लियामेंट ने कानून बनाकर तो दे दिया, पर उसको चलाने की पावर किसको दे दी? एमसीए सीजी। कि सीजी तू देख लियो तेरे को ये कानून कब कैसे चलाना है, मैंने अपनी तरफ से रेडी कर दिया है। तो उसने कहा सीजी मैं तेरे को एक पावर दे रहा हूं कि इस कानून को तू फोर्स में ला सकती है। और बेटा क्या सारे के सारे सेक्शन सीजी को एक ही साथ फोर्स में लाने होंगे या धीरे धीरे अलग अलग दिन अलग अलग प्रावधान भी फोर्स में वो ला सकती है? अलग अलग दिन।
अलग अलग
और बेटा सीजी किस दिन कौन सा प्रावधान फोर्स में लाना चाह रही है, ये बात सीजी पूरी दुनिया को बताएगी कैसे? निर्मला सीतारमन जी टीवी पर आकर बताएंगी?
नहीं बेटा, वो ये बात कहां पर बताएंगे? Notification in the official gazette. तो बेटा जो भारत का राजपत्र है, ऑफिशियल कम्युनिकेशन, पहले ये पेपर फॉर्म में प्रिंट होता था, अब इलेक्ट्रॉनिकली होता है ई गैजेट। तो ऑफिशियल गैजेट में एक नोटिफिकेशन निकालकर ये बात बताई जाएगी। तो बेटा एमसीए की तरफ से आपको एक नोटिफिकेशन आएगी जिसमें एमसीए बताएगा कि मैंने कंपनीज एक्ट का section 2, 3, 4, 5, 6 and so on ये नोटिफाई कर दिया है, और बेटा अकॉर्डिंगली ये धीरे धीरे फोर्स में आ जाएगा। पर बेटा अगर ये सब सेक्शन यहां पर होता ही ना, लेट सपोज कंपनीज एक्ट बना था और ये बात यहां पर लिखी ही ना होती, तो बेटा कंपनीज एक्ट कब फोर्स में आता? जिस दिन प्रेसिडेंट ने साइन किया, और धीरे धीरे फोर्स में आता है पूरा का पूरा उसी दिन, पूरा का पूरा बेटा उसी दिन। तो इसलिए कंपनीज एक्ट ने खुद बता दिया कि मैं कब फोर्स में आऊंगा, नहीं बताता तो उसी दिन फोर्स में आ जाता। पर बेटा एक बात अभी भी खटक रही है, this section shall come into force at once, मतलब पूरी बात समझ में आ गई, बिल्कुल बढ़िया, आपने एकदम इंटरव्यू, ये थोड़ा सा ना, मजा नहीं आ रहा, मजा आ रहा है सबको समझ में आ गया भाई ने जो कहा, या कुछ मजा थोड़ा सा कम आ रहा है? आ गया है? आ गया, चलो भाई को माइक देना एक बार। हाँ जी, कौन था वहां? हाँ जी, भाई को माइक दिया जाए। निखिल कह रहे सर इसका मतलब ये है कि ये फोर्स तो एक बारी में आएगा, बट इसके प्रोविजन जो हैं वो अलग-अलग टाइम पे आ सकते हैं, नालायक। हाँ जी बेटा,
यस सर। क्या समझाऊं
कोई नहीं, कोई नहीं, आराम से, जो भी, जो भी, जिस, जिस भी बात में आपको जैसे भी मजा आया वो मजा पूरी क्लास चाहती है, वो भी इसका अनुभव करे, तो कृपया बताया जाए। आवाज मेरे को ही नहीं आ रही, तुम्हें भी नहीं आ रही? अच्छा ओके ओके, कोई नहीं, कोई नहीं, आराम से तसल्ली से बताओ।
सर, समझाना है
क्या चाह रहे हो भाई, स्टेज पे बुलवा कर इंटरप्रिटेशन करना चाहोगे क्या? ये चाहोगे आप लोग कि वो भाई स्टेज पर आकर? अब देख लो, the ball is in your court, वहीं पर बैठ के समझाना चाहोगे यहाँ पर आकर, मर्जी आपकी है।
सर, यहीं से समझा दूंगा।
अरे बोलो भाई, सिलेबस है आगे हमारे पास एक, जल्दी।
सर, सर ये सेक्शन तब फोर्स में आएगा जब, अ, remaining provision of this act, अ, और रिमेनिंग प्रोविजन इसके तब फोर्स में आएंगे जब, अ, उसने
हम्म, हंसना तब जब तुम्हारे पास इस लाइन की प्रॉपर इंटरप्रिटेशन हो।
और सर इसके रिमेनिंग प्रोविजन तब फोर्स में आएंगे जब सीजी बताएगी और ये नोटिफाई किया है ऑफिशियल गैजेट में।
बेटा आगे वाली बात तो हम इंटरप्रेट कर गए, वो समझ में भी आ गई कि द रिमेनिंग प्रोविजंस जो बाकी के सेक्शंस हैं वो धीरे धीरे फोर्स में आएंगे, जैसे सीजी धीरे धीरे बताएगी।
यस सर.
बस ये क्या कह रहा है, this section shall come into force at once. इसमें this section का मतलब है सेक्शन 1, मतलब सेक्शन 1 को छोड़कर बाकी जितने भी सेक्शन है धीरे धीरे फोर्स में सीजी ला सकती है।
सेक्शन वन.
पर ये वाले का क्या मतलब है, तुरंत shall come into force immediately या एट वंस, या एक ही बात है।
सर ये तभी आ जाएगा फोर्स में। yes sir. सर तभी आ जाएगा सर, एक ही बात है।
बेटा क्या सीजी चाहे तो वो ये कह सकती है कि मैं सेक्शन 30 का सिर्फ सब सेक्शन 1 फोर्स में लाना चाहती हूं। क्या सीजी चाहे तो वो क्या कह सकती है कि मैं पूरा सेक्शन 30 नोटिफाई नहीं कर रही, मैं 30 का सिर्फ सब सेक्शन 1 नोटिफाई कर रही हूं।
Yes sir.
क्या वो पावर सीजी के पास है?
Yes sir.
पर बेटा क्या सीजी नोटिफिकेशन में कह सकती है कि मैं सेक्शन 1 का सिर्फ सब सेक्शन 1 नोटिफाई कर रही हूं, बाकी नहीं कर रही? नहीं, क्योंकि अगर सेक्शन 1 फोर्स में लाना है तो ये पूरे का पूरा सेक्शन इकट्ठे फोर्स में लाना पड़ेगा। तो this section shall come into force at once का क्या मतलब है कि सीजी जब भी आप ये वाला सेक्शन नोटिफाई करोगे इसकी सारी बातें इकट्ठे नोटिफाइड होंगी, चाहे आप जब मर्जी करो, 30 को, 31 को, सितंबर में, अक्टूबर में, जब मर्जी, पर ये पूरा सेक्शन एक साथ फोर्स में आना चाहिए। बाकी प्रावधान आपकी मर्जी है, जब मर्जी चाहें आप फोर्स में ला सकते हैं। Is this clear to everyone? चलिए बेटा, तो इसका मतलब आ गया कि सीजी आप अपने साथ, वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छे। चलिए तो बेटा सेक्शन 1 सीजी अपने हिसाब से एक साथ फोर्स में लाई और सीजी ने बेटा पहली पहली बार सेक्शन 1 नोटिफाई कर दिया 30 अगस्त को, and that was the first day जब कंपनीज एक्ट एक्चुअली में लोगों पर लगना चालू हुआ और फिर धीरे धीरे करके बाकी सेक्शंस को भी यहां पर नोटिफाई कर दिया गया। तो बेटा इस तरीके से हमें लॉ में इंटरप्रिटेशन करनी है। तो किसी भी कानून को पढ़ते वक्त उसका सेक्शन 1 हमेशा पढ़ लेना कि वो फोर्स में कब से आया है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि जब प्रेसिडेंट ने साइन किया तब फोर्स में आया हो, हो सकता है उसके फोर्स में आने की डेट कोई और हो। Is this clear? तो किसी भी कानून का सेक्शन 1 आपको बताता है उस कानून का टाइटल क्या है, दायरा क्या है, कब कमेंस होगा। और किसी भी कानून का सेक्शन 2 नॉर्मली आपको क्या बताता है? सेक्शन 2 क्या बताता है? हर कानून का सेक्शन 2 आपको डेफिनेशंस ही बताएगा। कितने बच्चे इस बात से एग्री करते हैं? स्टेटमेंट सिंपल है, हर कानून का सेक्शन 2 डेफिनेशन ही बताएगा। कितने बच्चे इस बात से एग्री करते हैं? कितने कह रहे सर हर कानून का सेक्शन 2 डेफिनेशन बताए, ऐसा कोई मैंडेटरी रूल नहीं है। उसमें भी 80% है, इसमें भी 80%। फिर से, हर कानून के सेक्शन 2 में डेफिनेशन ही होगी। कितने बच्चे ये मानते हैं? कितने कह रहे हैं नहीं सर हर कानून के सेक्शन 2 में डेफिनेशन ही हो, ऐसा जरूरी नहीं होता, होने को हो सकती है पर कोई मैंडेटरी नहीं है। ध्यान रखना बड़ा, हर कानून के सेक्शन 2 में डेफिनेशन हो, is that mandatory? The answer is no.
ऐसा कोई थंब रूल नहीं होता। लॉ मेकर चाहें वो कहीं पर भी डेफिनेशन किसी भी सेक्शन में लिख सकते हैं। नॉर्मली पर सेक्शन टू में डेफिनेशंस देखने को मिलेगी, पर क्या ऐसा कोई थंब रूल है? The answer is no. आप अपने सिलेबस में बड़ा एक कानून पढ़ोगे जनरल क्लॉजेस एक्ट, उसमें सेक्शन तीन में डेफिनेशन है। सीए फाइनल पर एक कानून पढ़ोगे इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, उसमें सेक्शन तीन में भी डेफिनेशन है, पांच में भी डेफिनेशन है। तो ऐसा कोई थंब रूल नहीं होता। नॉर्मली हर कानून का सेक्शन टू बताता है, but that is not a thumb rule. But what about companies act? क्या कंपनीज एक्ट का सेक्शन टू डेफिनेशंस बताता होगा? चेक कर लो, चेक कर लो, चेक कर लो। बच्चा क्या कहां चेक करूं, किताब नहीं है मेरे पास है। चलो आपके लिए बेटा मैं आ जाता हूं। तो बेटा अगर आप अपनी मेन बुक में आएंगे पेज नंबर 1.7, वहां पर आ रहा है आपका सेक्शन टू। हाँ जी, कंपनीज एक्ट का सेक्शन टू डेफिनेशंस ही बताता है। डेफिनेशन मतलब कि पूरा कंपनीज एक्ट पढ़ते वक्त अगर आप किसी भी पॉइंट पर अटक गए तो बेटा ऐसे केस में आप सेक्शन टू पर आइए और ये सेक्शन आपको शब्द का मतलब बताएगा कि इस कानून के लिए उस शब्द का मतलब क्या है। तो ये आ रहा है बेटा आपका सेक्शन टू, जहां पर आपको देखने को मिल रही है थोड़ी सी ये डेफिनेशन, बस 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 बस, अरे बस, अरे बस, अरे बस, बस। एंड बेटा यहां पर आपको कितने क्लॉजेस देखने को मिल रहे हैं? 95। तो बेटा यहां पर आ रहे हैं आपके 95 क्लॉजेस। तो पूरे कंपनीज एक्ट को पढ़ते हुए बेटा किसी भी पॉइंट पर अटके सेक्शन टू में आइए और वो आपको डेफिनेशन बताएगा। तो बस ये थोड़ी सी डेफिनेशंस यहां पर आ रही है। पर बेटा किसी भी कानून में जब डेफिनेशंस लिखी जाती है तो आपको हर कानून में नॉर्मली डेफिनेशन लिखने का जो तरीका है एक सेट पैटर्न देखने को मिलता है और लॉ मेकर उसी हिसाब से कोई कानून लिखते हैं। दैट इज जो सेक्शन होता है इसको लिखने का ना एक खास तरीका होता है और उसी तरीके से सेक्शन लिखा जाता है। किसी को पता हो तो बहुत अच्छे, ध्यान रखना बेटा, जो सेक्शन टू आपका होता है वो कैसे लिखा जाता है? अल्फाबेटिकली, लाइक अ डिक्शनरी। जैसे कि अगर आप यहां पर देखोगे बेटा तो सेक्शन टू में सबसे पहले कौन से वर्ड के मीनिंग को डिफाइन किया होगा, जो ए से स्टार्ट हो रही है या बी से? ए से। तो बेटा सबसे पहले ए वाले वर्ड्स आए, फिर आपके B C D E F and so on. तो इसको अल्फाबेटिकली लाइक अ डिक्शनरी लिखा जाता है। ऐसा क्यों अल्फाबेटिकली क्यों लिख रहे हैं? ताकि बेटा किसी भी शब्द का मीनिंग ढूंढने में आपको आसानी रहे, क्योंकि आप देख पा रहे हो इतने सारे पेजेस में डेफिनेशंस आ रही है, किसी भी वर्ड पर अटके, फॉर एग्जांपल आप अटके meaning of the term subsidiary, कि जी सब्सिडरी कंपनी क्या होती है। अब अगर वो अल्फाबेटिकली नहीं होगा तो उसका मीनिंग ढूंढने में भी बड़ी दिक्कत हो जाएगी। ऑन द एंड अगर अल्फाबेटिकली हुआ तो हम क्या जी E F G H I J K L M N O P Q R, नहीं बस एस सब्सिडरी था ना, टी पे कहां चले गए नालायक। और क्या बात है, जबरदस्त। तो बच्चा कह रहा है सर 87, तो क्लॉज 87 में आपको सब्सिडरी का मीनिंग ढूंढना आसान हो गया। तो बेटा अगर अल्फाबेटिकली होता है तो हमारे लिए किसी भी शब्द का मीनिंग ढूंढना थोड़ा सा सरल हो जाता है। That is why it is worded like a dictionary. तो that is that is how law maker draft a law. Is this clear to everyone? और बेटा कौन से क्लॉज में आपको सब्सिडरी का मीनिंग देखने को मिल रहा है? 87। और सेक्शन 2 में टोटल क्लॉजेस कितने हैं? 95। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? सेक्शन 2 में टोटल क्लॉजेस कितने हैं और सेक्शन 1 के सब सेक्शन 3 को हम पढ़कर आए हैं, क्या कोई दिक्कत?
कोई क्या कोई दिक्कत? दिक्कत तो होनी चाहिए सर। वहां सबसेक्शन बोल रहे हो, यहां क्लॉज बोल रहे हो, ऐसा डिस्क्रिमिनेशन क्यों, ऐसा भेदभाव क्यों? ब्रैकेट तो दोनों जगह, सही बात है सर, ब्रैकेट तो दोनों जगह बताओ, फिर भी ऐसा डिस्क्रिमिनेशन क्यों? बताओ जी। वहां पर सबसेक्शन और यहां पर क्लॉज क्यों बोला जा रहा है? एनीवन, किसी को आइडिया हो तो बताना चाहे? देना यार माइक लास्ट में देना बिल्कुल भाई को, पीछे पीछे मोहन, हाँ भाई बिल्कुल लास्ट में। हाँ जी बेटा, नाम क्या आपका?
सर शुभम।
शुभम। हाँ जी शुभम बताओ।
सर अगर पहले वाले में सेक्शन वन में हमारा लिंकेज है तो वन और टू में लिंक है तो उसको हम सब सेक्शन बोलते हैं।
हम्म
इधर हमारा
दोबारा से प्लीज कम अगेन, एक बार दोबारा से।
सर सेक्शन वन में जो वन और टू सब क्लॉज बोल रहे हैं क्योंकि इनमें आपस में लिंकेज है।
नहीं, वन में वन और टू को सब क्लॉज नहीं बोला, सब सेक्शन।
हाँ, सब सेक्शन, हाँ सब सेक्शन, तो इनमें सर लिंकेज है इसलिए हम इन्हें सब क्लॉ सब सेक्शन बोल रहे हैं।
हाँ सब सेक्शन, इनमें लिंकेज है इसलिए।
हाँ।
ओके।
जब हम डेफिनेशन में जा रहे हैं सेक्शन टू में तो इनमें कोई लिंकेज नहीं है इसलिए हम इसे क्लॉज बोल रहे हैं।
हम्म हम्म, हम्म, हम्म। इस एक्ट का टाइटल है कंपनीज एक्ट 2013 और ये लगेगा पूरे इंडिया पर। कैसा लिंकेज है,
ऊपर वाले से जैसे सर सब सेक्शन वन में और टू में ये सब एक ही बार लिंकेज है इन दोनों में, तो ये सब।
कैसा लिंकेज है? और सीजी तू धीरे धीरे फोर्स में ले आई हो, लिंकेज नहीं समझ में बड़ा। ऐसा लिंकेज तो फिर पूरे कंपनीज एक्ट के सारे सेक्शंस में होगा, हर कोई आपस में लिंक्ड है। तो ये तो बात पूरी तरीके से जायज नहीं है। थोड़ा थोड़ा आपका लॉजिक कुछ हद तक मैं कह सकता हूँ शायद ठीक है, पर पूरी तरीके से नहीं। कोई और मोहन अपनी मर्जी से दे दो माइक किसी को भी।
अ,
बेटा ये कुछ टर्म्स हैं जिनको सिलेबस में आगे जाकर दिक्कत ना आए, इसलिए स्टार्टिंग में हम क्लियर करते हुए चलेंगे। हाँ जी।
अगर प्रोविजंस जो सेक्शन में इंडिपेंडेंट है एक दूसरे से तो वो क्लॉज होते हैं और
हम्म नालायक और उसकी सेम बात बोली ना तो देखना।
<laughs> अगर प्रोविजंस इंडिपेंडेंट है क्लॉज में, मतलब सेक्शन में अगर प्रोविजंस इंडिपेंडेंट है तो क्लॉज होता है, अगर सेक्शंस एक दूसरे पे डिपेंडेंट है तो सब सेक्शन। सेक्शन में मतलब व्हाटएवर प्रोविजन
अब आपने जो कहा और उस भाई ने जो कहा उसमें अंतर, सर उसने हिंदी में बोला था, मैंने इंग्लिश में समझा दिया, इतना तो अंतर है ही।
वर्डिंग।
चलो ठीक है, मान लिया। हाँ जी और कोई?
सर जो सेक्शन वन में लिखा है तो वो एक लाइन मतलब नेक्स्ट लाइन में लिखा है तो वो सब सेक्शन और जो नहीं अलग लाइन में, बट सर सेक्शन टू में जो जनरली मैंने देखा है वहाँ पे सेक्शन टू लिखा रहता है, उसके बाद तुरंत लिखा रहता है, तो, तो उसको हम लोग क्रॉस पढ़ते हैं।
फिर से बोलो एक बार।
जैसे सर सेक्शन टू वो नेक्स्ट लाइन में वन करके लिखा रहता है तो उसे सबसेक्शन लिखते हैं।
सेक्शन वन में जो लिखा है आप कह रहे हो, ठीक है, तो इसको सब सेक्शन कह दिया।
जी सर।
मैं आपके लिए टू भी लगा देता हूँ आपके पास समझाने के लिए। चलो
हाँ यस सर। तो सर जो बेयर एक्ट में जब मैंने देखा था तो सेक्शन टू टू लिखा रहता है, उसके बाद जी सर, तो उसमें टू जैसे वन लिखा है तो वो तुरंत लिखा रहता है, तो उसको हम लोग क्लॉज बोलते हैं।
टू यहां से शुरू हो रहा है, चलो यहाँ पे तुरंत लिखा है,
मतलब हाँ यस सर, साथ लिखा हुआ है मतलब।
नहीं नहीं एक्ट में ऐसे नहीं लिखा कि टू के बाद वन हो फिर टू के बाद टू हो, ये तो मैंने लिखा हुआ आसानी के लिए।
नहीं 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 सर, मतलब जब स्टार्ट होता है इन स्टार्ट बेयर एक्ट में तो सेक्शन टू लिखा रहता है, उसके बाद मतलब आ, बिना लाइन छोड़े मतलब समथिंग लाइक this होता है।
हाँ हाँ हम्म चलो मैं एक बार बेयर लॉ ही खोल देता हूँ।
यस सर, it's sir ये मैंने नोटिस करा है तो मतलब
हाँ मैं नहीं यार हो सकता है मेरे से मिस हो गया, उसमें क्या है। तो बेटा ये हमारा बेयर लॉ है जो पार्लियामेंट ने एज it is pass किया था। तो this is companies act 2013, bare untouched as it is जो पार्लियामेंट ने पास किया। उनतीस अगस्त को यहाँ पर प्रेसिडेंट के साइन भी हो गए थे। ये इसका प्रियम्बल आ गया, ये इसका चैप्टर वन प्रिलिमिनरी आ गया, यहाँ पर ये सेक्शन वन आ गया, सेक्शन वन का सीधा आया फिर आपका सब सेक्शन वन, यहाँ से वन के बाद स्टार्ट हो गई, ये टू ये थ्री, ठीक है, यहाँ तक हेडिंग आई, मार्जिनल नोट था, फिर ये आपका वन टू थ्री क्लियर। फिर आगे बेटा सेक्शन टू पे, ये आ गया सेक्शन टू। अब बताओ आप जो कहना चाह रहे हो कुछ,
जी सर मैंने उल्टा बोल दिया। देखिए आप क्लॉज नेक्स्ट लाइन से स्टार्ट हुआ है बट सबसेक्शन सेम लाइन से स्टार्ट।
वो भी अगली लाइन है बेटा, वो कोई ऐसा नहीं कि एंटर मारना भूल गए तो ये वही लाइन है ना।
एक बार यस सर देखिए, नहीं सर देखिए वन उसी से स्टार्ट है, दिस एक्ट में we called
हाँ तो ये अलग ही लाइन है,
तो बट सर।
मजा नहीं आया है। चलो आखिरी मौका है, किसी के पास कोई आंसर करना चाहिए, एक दो लाइव स्टूडेंट्स के आंसर मैं पढ़ देता हूँ, फिर मैं आंसर दूंगा। आखिरी मौका, मोहन माइक दे देना किसी को। रजत आंसर कह रहे हैं सर सेक्शन टू का कोई भी क्लॉज पढ़ने के लिए सेक्शन टू की स्टार्टिंग लाइन पढ़नी पड़ेगी। ओके रजत गुड। अर्शिया कह रही है सर क्योंकि क्लॉज एक कंप्लीट मीनिंग के साथ होता है बट किसी भी सेक्शन के सब सेक्शन इंडिविजुअली कंप्लीट नहीं होते। ओके ठीक है, हाँ जी माइक किसके पास है? हाँ जी बेटा।
सर सेक्शन वो होता है, सब सेक्शन वो होता है जो सेक्शन को और डिटेल में बताता है। जैसे हमारा सेक्शन वन में लिखा था कि वो कंपनीज एक्ट उसका नाम है, फिर और डिटेल बताया सेक्शन सब सेक्शन टू में कि वो पूरे होल ओवर इंडिया में लगता है।
और सेक्शन टू तो सब वन ने वो बताया, टू क्या बता रहा है? टू ने भी तो कहा कि इसमें मैं डेफिनेशन बताऊंगा और उसको डिटेल में नीचे बता दिया कि इसकी डेफिनेशन ये है। नालायक, ये कहां से मीनिंग निकाल के लाते हो? चलो anyways cutting down to discussion, ये डाउट आ जाता है। पॉइंट जो मैं समझाने जा रहा हूँ बेटा बड़े ध्यान से समझना, ठीक, बहुत फोकस है इसको समझेगा, रिपीट मैं बार बार नहीं करूंगा because syllabus के लिए पेपर के लिए रेलेवेंट नहीं है। बेटा जब आपने सेक्शन वन पढ़ा और लॉ मेकर ने सेक्शन वन को ड्राफ्ट किया, उन्होंने पहले सेक्शन वन में अपनी तरफ से कुछ टेक्स्ट लिखकर क्या उसके दो तीन पॉइंट्स बनाए हैं, या उन्होंने सीधे सेक्शन वन के यहां पर चार टुकड़े किए हैं?
आंसर करिएगा, जब लॉ मेकर ने सेक्शन वन लिखा तो उन्होंने कोई लाइन लिखकर उसके चार पॉइंट्स बना रखे हैं या सीधा सेक्शन के चार टुकड़े किए हुए हैं? सीधा सेक्शन के चार टुकड़े, हेडिंग को हटा रहा हूं मैं, हेडिंग के बाद की बात कर रहा हूं। उसके बाद कोई लाइन लिखकर चार टुकड़े, सॉरी चार पॉइंट्स बने या सीधे चार टुकड़े हो रखे हैं? चार टुकड़े। यहां पर कोई लाइन पहले नहीं आई, हमने सीधा सेक्शन वन को चार टुकड़ों में बात कर चार बातें लिखी। तो बेटा यहां पर हमने सीधे सेक्शन को चार टुकड़ों में बांटा है। चार टुकड़ों में बांटने का क्या मतलब है बेटा? हर ये जितना भी ये वन टू थ्री फोर आ रहा है, ये सेक्शन का एक टुकड़ा है। दैट इज वाई ये क्या है आपका सब सेक्शन। पर बेटा जब हम सेक्शन टू पर आए, क्या सेक्शन टू में लॉ मेकर ने सीधा सेक्शन टू को 95 टुकड़ों में डिवाइड किया या उसके टुकड़े करने से पहले एक लाइन लिखी और ये 95 इस लाइन के 95 पॉइंट्स हैं? दैट्स आगे जो 95 क्लॉजेज आ रहे हैं बेटा, वो सेक्शन के सीधे 95 टुकड़े हैं या वो इस लाइन के 95 पॉइंट्स हैं? बेटा वो इस लाइन के 95 पॉइंट्स हैं। कहने का मतलब क्या है, अगर आप यहां पर पॉइंट सेकंड पढ़ोगे, फॉर एग्जांपल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का मतलब, तो बेटा आप इसे सीधा यहीं से पढ़ना स्टार्ट कर सकते हो या पहले आपको ये लाइन पढ़नी होगी फिर आप पॉइंट टू पर आओगे? बेटा पहले लाइन पढ़नी है फिर पॉइंट टू पर आओगे। लाइकवाइज अगर आपको यहां पर टेंथ पॉइंट पढ़ना है, सीधे यहां से पढ़ना ठीक होगा या पहले लाइन पढ़े फिर पॉइंट टेंथ पर आए? बेटा पहले लाइन पढ़ेंगे फिर पॉइंट टेंथ पर आएंगे। फिर लाइकवाइज 95 भी अगर आप पढ़ रहे हो बेटा 95 सीधे नहीं पढ़ोगे, पहले लाइन पढ़ोगे और इसका पॉइंट नंबर 95 फिर आप पढ़ते हो। दैट इज वाई बेटा यहां पर हमने सेक्शन के 95 टुकड़े किए हैं या सेक्शन में एक लाइन लिखी और उसके 95 पॉइंट्स बनाए हैं। 95 points, that is why it is termed as clause, क्योंकि ये उस लाइन की कंटिन्यूएशन में लिखा गया है। ये आपका बेसिक डिफरेंस आ जाता है सब सेक्शन एंड क्लॉज में। तो बड़ा ये एक बेसिक अंतर रहता है, जहां आप सेक्शन को सीधे टुकड़ों में डिवाइड करोगे सब सेक्शन बन जाएगा, जहां कोई लाइन लिखकर उसके पॉइंट्स बनाते हो वो बन जाते हैं आपके क्लॉजेस। बाकी पेपर के लिए या लेमन टर्म्स में भी आप किसी डिस्कशन में सब सेक्शन क्लॉज इंटरचेंजेबली अगर इस्तेमाल करते हो, बहुत ज्यादा कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, लोग कर जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। पर यस, ये एक बेसिक अंतर इसमें जरूरत है। कितने बच्चों को ये बात क्लियर है? किसी को क्लियर ना हो तो पूछ ले। हाँ जी, किसी को कोई भी डाउट? हाँ जी बेटा, कोई डाउट? क्लियर है? चलिए, तो बेटा ये एक बेसिक सा डिफरेंस आपका आ जाता है सब सेक्शन एंड क्लॉजेस में। Is this clear everyone? That is बेटा अगर आप यहां पर एपेलेट ट्रिब्यूनल का मतलब पढ़ रहे हो कि जी एपेलेट ट्रिब्यूनल क्या है, तो इसका मीनिंग मैं यहां से नहीं पढ़ सकता। पहले मैं क्या पढ़ूंगा? In this act unless the context otherwise require, appellate tribunal mean NCLAT. In this act unless the context otherwise require, associate company का मतलब ये है। In this act unless the context otherwise require, article का मतलब होगा आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। तो बेटा जब भी आप कोई पॉइंट पढ़ोगे आपको वहां पर वापसी आना पड़ेगा। अरे बनी कुछ बात, बस एक सवाल जो आ सकता है, सर ये लाइन का मतलब क्या है?
That is, हम डेफिनेशंस तो पढ़ लेंगे सर, पर ये लाइन का मतलब क्या है कि in this act unless the context otherwise require. For example article का मतलब है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। कि बेटा अगर आप पूरा कंपनीज एक्ट पढ़ रहे हो, कहीं भी वर्ड आर्टिकल आ गया तो उसका मतलब क्या होगा? Article of association. तो फॉर एग्जाम्पल बेटा आपने पढ़ा कंपनीज एक्ट का कोई section, let's say section number 400, और उसमें by chance let's say law maker ने एक बात लिखी है कि every company must hire one CA student as its article. तो बेटा इस आर्टिकल का मतलब क्या होगा? Every company must hire one CA student as an article. इस आर्टिकल का मतलब क्या होगा? आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, या यहां पर आर्टिकल का मतलब इंटर्न है। पर बेटा सेक्शन 2 ने तो क्या कहा है? आर्टिकल मींस। पर बेटा उस वर्ड को वहां पर पढ़ते वक्त क्या आपको बात के कॉन्टेक्स्ट को ध्यान में रखना पड़ेगा कि वो वर्ड वहां वाले सेक्शन में किस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल है, क्या उसका ध्यान रखना पड़ेगा? फॉर एग्जाम्पल यहां पर आर्टिकल इस्तेमाल किया गया इंटर्नशिप के सेंस में, तो क्या यहां पर आर्टिकल को आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन बोल पाएंगे? नहीं। तो इसलिए सेक्शन 2 अपनी तरफ से 95 वर्ड्स की डेफिनेशन आपको दे तो रहा है, पर उनको blindly as it is follow मत कर लेना। किसी भी सेक्शन में वो वर्ड किस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल किया गया है उसको मद्देनजर रखने के बाद ही आप उसको ये मीनिंग प्रोवाइड करेंगे। So unless the context otherwise require, कि अगर जी बात का कॉन्टेक्स्ट ही अलग है तो उसका मीनिंग कुछ और हो सकता है, वरना आर्टिकल का मतलब होगा आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। अरे कितने बच्चों को ये बात क्लियर है? ये बनी कुछ बात? किसी को कोई डाउट यहां तक? चलिए बेटा, तो this is how section 2 will work. Any doubts यहां तक? कोई भी डाउट हो तो please go ahead and ask, कुछ भी हो। कौन सा रिपीट कर दूं? ये वाला, unless the context otherwise require, unless the context otherwise require, जी वो वर्ड उस सेक्शन में किस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल है आप उसको मद्देनजर रखिए। अगर बात का कॉन्टेक्स्ट कुछ और है तो शब्द का मतलब कुछ और हो सकता है, पर अगर बात का कॉन्टेक्स्ट कुछ और नहीं है तब उस शब्द का मतलब यही होगा। जैसे यहां पर वो कह रहे हैं हर कंपनी में एक आर्टिकल होना चाहिए, तो यहां पर बात का जो कॉन्टेक्स्ट है बेटा वो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के लिए हो रहा है, इंटर्न के लिए हो रहा है। तो क्या यहां आर्टिकल को आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन मीनिंग देना ठीक होगा? नहीं। तो unless the context otherwise require, कि जी अगर कॉन्टेक्स्ट को या कोई और कॉन्टेक्स्ट वहां पर नहीं है तब आप इस शब्द को ये वाला मीनिंग प्रोवाइड करें। अरे बनी कुछ बात? एनी डाउट्स? एनी डाउट्स यहां तक कुछ भी? यार तुम लोग डाउट ही नहीं पूछते यार। पहले क्लास से पहले मेरे को सबसे बड़ी दिक्कत ये रहती है सर डाउट कैसे पूछेंगे, फिर तुम डाउट नहीं पूछते। एनी डाउट्स? फिर मैं एक डाउट पूछूं। पहले तो live students, Naman, I hope I am making myself clear. Clear है सबको? अरे ठीक है, तो मैं डाउट पूछूं? पूरा, पूरा कंपनी एक्ट अब हम पढ़ने जा रहे हैं, अगर किसी भी वर्ड के मीनिंग पर अटक गए तो क्या करोगे? अगर किसी भी वर्ड के मीनिंग पर अटक गए तो क्या करोगे? अरे आंसर आना चाहिए, क्या करोगे? सेक्शन 2 में जाएंगे और उस वर्ड का मीनिंग ड्रॉ कर लेंगे। और पूरे कंपनी सेक्शन में बेटा आपको क्या लगता है 95 ही वर्ड्स हैं या उससे थोड़े से ज्यादा होंगे? तो 470 तो सेक्शन ही है, वर्ड्स तो बहुत ज्यादा होंगे। सवाल शायद समझ गए होंगे।
सवाल शायद समझ गए होगे, हम नहीं समझे, तुम ही समझाओ। थोड़ा आप कंपनीज एक्ट पढ़ रहे थे, आप किसी वर्ड के मीनिंग पर अटक गए, आपको उसका मतलब समझ नहीं आया, आप गए सेक्शन 2 पर, आपने सारे 95 क्लॉजेस छान मारे, वो वर्ड वहां पर डिफाइंड ही नहीं है, तो क्या करोगे? तो क्या करोगे? क्योंकि बेटा सेक्शन 2 हर शब्द को डिफाइन नहीं कर रहा, कंपनीज एक्ट के कुछ शब्दों को तो डिफाइन कर रहा है पर हर शब्द को नहीं कर रहा। तो अगर किसी ऐसे शब्द पर हम अटक गए जो सेक्शन 2 में डिफाइंड ही नहीं है, फिर हम कहां जाएं? कहां जाएं? मेरे पास आओगे? मेरे पास आओगे? मेरे पास कब तक आओगे बेटा? अपना लेवल आपको वहां लेकर जाना है ना, आपको पढ़ना ऐसे है कि मेरे पढ़ाने के बाद आपको दोबारा से कंपनी से किसी से पढ़ने की जरूरत ना पड़े। फिर बड़ा सीए बनने के बाद पता चला तुम्हारी लेट सपोज 2026 में सीए हो गई और सीए होते ही कंपनी एक्ट 2027 आ गया, फिर दोबारा से थोड़ी ना कोचिंग लगाने आओगे। तो अपना लेवल वो लेकर जाना ना कि खुद पढ़ पाए, तो इसलिए क्या करोगे? गूगल कर लोगे। <laughs> एक आंसर तो मेरे पास आ रहा है थोड़ा थोड़ा, जीसीए। जिस भी बच्चे ने दिमाग लगाया, क्या सही दिमाग लगाया कि बड़ा बाई चांस यहां डिफाइंड ना हो पर जीसीए में हो, तो क्या जीसीए से उसका मीनिंग बोरो किया जा सकता है? पर बेटा जीसीए में जाने से पहले एक चीज और चेक कर लेना कि क्या कंपनीज एक्ट ने खुद से आपको कोई रास्ता दिखाया हुआ है। बेटा जिस किसी के पास भी किताब है, मैं चाहूंगा एक मिनट लगाकर आप खुद से एक बार वो आंसर सर्च करिए कि कंपनीज एक्ट ने क्या खुद से कोई रास्ता दिखाया है कि अगर मैं कोई वर्ड डिफाइन ना करूं तो तुम यहां जाकर देख सकते हो। अगर तो कंपनीज एक्ट ने रास्ता दिखाया, पहले मैं उस रास्ते पर चलूंगा, अगर वो रास्ता नहीं दिखाया डेफिनेटली मैं जीसीए पर चला जाऊंगा। टू क्लॉज 95 में कुछ लिखा हुआ है, चलो देखते हैं बच्चे। अगर सर टू क्लॉज 95 में लास्ट में एक रास्ता दिखा रखा है, देखते हैं जी कोई रास्ता है या नहीं। तो बेटा अगर आप पेज 1.21 पर आएंगे, वहां पर आपको देखने को मिल रहा है सेक्शन 2 क्लॉज 95। देखते हैं भाई क्या कह रहा है। ये कह रहा है जी words and expression used and not defined in this act but defined in Securities Contract Regulation Act 1956 और the Securities and Exchange Board of India Act 1992 और the Depositories Act 1996 shall have the meanings respectively assigned to them in those act. मतलब कि बाई चांस कोई वर्ड अगर कंपनीज एक्ट में इस्तेमाल है पर इस एक्ट में वो डिफाइंड नहीं है, बट बेटा वो कहां पर डिफाइंड है, या तो सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट जिसको हम शॉर्ट में एससीआरए भी बोल देते हैं, या वो डिफाइंड है आपका सेबी एक्ट में, या वो डिफाइंड है आपका डिपॉजिटरीज एक्ट में। तो अगर वो वर्ड इन तीनों में से किसी कानून में डिफाइंड है तो बेटा इन कानूनों का वो रिस्पेक्टिव मीनिंग आप फॉलो कर पाएंगे। For example definition of the word securities, बेटा जब पूरा कंपनीज एक्ट पढ़ोगे यहां पर बार बार एक वर्ड आएगा सिक्योरिटीज, पर कंपनीज एक्ट खुद से सिक्योरिटी को डिफाइन नहीं करता। तो सिक्योरिटी का मतलब क्या है, उसके लिए हम जाते हैं एससीआरए एक्ट में और वहां से उसका मीनिंग हम फॉलो कर लेते हैं। Is this clear everyone? कोई डाउट? डाउट तो आना चाहिए। डाउट है या कुछ? हाँ, क्या डाउट है?
हाँ बहुत बढ़िया। बच्चा अगर सर इन तीनों में भी नहीं हुआ फिर मतलब कंपनीज एक्ट पढ़ लिया, कंपनीज एक्ट में भी डिफाइंड नहीं था, तीनों में गए वहां पर भी डिफाइंड नहीं है। For example definition of the word affidavit, affidavit company act में इस्तेमाल तो है पर ना सेक्शन टू डिफाइन करता ना ये तीनों एक्ट डिफाइन करते, तो क्या करें? तो बेटा कहां जाएंगे? आंसर आना चाहिए। फिर बेटा हम आ सकते हैं सीधा आपके जनरल क्लॉजेस एक्ट पर। तो उसके लिए लॉ मेकर ने एक जीसीए बनाया हुआ है जो शब्द का मीनिंग डिफाइन करता है, तो वहां से आप उसका मीनिंग फॉलो कर पाएंगे। तो that is how आप एक शब्द का मीनिंग ढूंढ सकते हैं। कोई दिक्कत? एनी डाउट्स? डाउट आना चाहिए, उसमें भी नहीं है तो सर फिर क्या करेंगे? डाउट तो वैलिड है, मतलब कंपनीज एक्ट ढूंढ लिया, इसमें भी डिफाइंड नहीं, इन तीन कानूनों में डिफाइंड नहीं, जीसीए में भी डिफाइंड नहीं, तो क्या करें? तो क्या करें? थोड़ा फिर हम देखेंगे, हो सकता है ये दिक्कत पहले कभी आई हो, तो उस चीज पर कभी कोई केस लॉ हुआ हो, उसमें वो वर्ड डिफाइन कर दिया गया हो, या फिर वो शब्द एक ऐसा शब्द है जिसके लिए शायद कोई अलग से एक्ट बन रखा हो, जैसे कि डिजिटल सिग्नेचर। कंपनीज एक्ट ये वर्ड इस्तेमाल तो करता है पर इसको डिफाइन नहीं करता, पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट उसे डिफाइन करता है, तो बड़ा वहां से आप उसका मीनिंग फॉलो कर पाएंगे। और सर वहां भी ना हुआ तो कोई केस लॉ भी नहीं हुआ, कोई ऐसा एक्ट भी नहीं है, कभी ऐसे फंस गए तो, तो बेटा हमें फिर उसका मीनिंग खुद से ड्रॉ करना पड़ेगा, उसका एक मीनिंग हम खुद से इंटरप्रेट करेंगे, अपने आप से उसका एक मतलब निकालेंगे, और अपने आप से वो मतलब निकालने के लिए आप हो सकता है किसी दूसरे कानूनों की मदद ले रहे हो, हो सकता है आप डिक्शनरीज की मदद ले रहे हो, और उनकी मदद से आप उसका मीनिंग ड्रॉ करेंगे। पर ध्यान रखना, सीधे ऑक्सफोर्ड खोलकर मत बैठ जाना, लॉ की अपनी डिक्शनरीज अलग आती हैं जिनको हम लीगल डिक्शनरीज कहते हैं, जैसे कि ब्लैक लॉज डिक्शनरी, तो एक ब्लैक लॉ करके डिक्शनरी आती है, तो उन डिक्शनरीज की मदद से बेटा आप इंटरप्रिटेशन करेंगे, और अगर उस इंटरप्रिटेशन से बेटा आरओसी, आरओसी क्या होता है पता है? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी, वो खुश है तो बहुत बढ़िया, पर बेटा अगर आरओसी को आपका इंटरप्रिटेशन पसंद नहीं आया तो, तो फिर वो केस बनाएगा, मैटर केस कोर्ट में जाएगा, और फिर जज साहब उसे डिफाइन करेंगे, और फिर तुम्हारे जजमेंट को आगे से लोग रेफर करना स्टार्ट कर देंगे। तो बेटा that is how आप एक वर्ड का मीनिंग कंपनीज एक्ट में धीरे धीरे करके ढूंढ पाएंगे। Is this clear everyone? थोड़ा एक बार पूरी चेन में रिपीट कर दो, किसी भी वर्ड पर अटके सबसे पहले कहां पर आ जाओगे? सेक्शन टू में। अगर बेटा सेक्शन टू में भी डिफाइन नहीं हुआ तो क्या करोगे? अरे तो क्या करोगे? कौन से एक्ट है? एससीआरए या फिर सेबी या फिर डिपॉजिटरीज, इनमें जाकर के आप मीनिंग फॉलो कर पाएंगे। यहां भी डिफाइन नहीं है तो कहां जा रहे थे? यहां भी डिफाइंड नहीं तो देख रहे थे जी कोई केस लॉ उसके ऊपर हुआ या कोई अदर एक्ट उसके अंदर आ रहा हो, और वहां भी नहीं होगा तो अपना खुद से हम एक मीनिंग कंस्ट्रक्ट करेंगे। वो मीनिंग हो सकता है सबको पसंद आए, आ गया तो बहुत बढ़िया, नहीं आएगा तो केस लॉ हो जाएगा, बात खत्म। तो that is how you will go about the meaning of a word. Is this clear to everyone? चलिए जी, और सुनाओ, दो तीन मिनट बातें कर ले फिर चले आगे, करो बातें फिर। हाँ जी, तो आप देखो कंपनीज एक्ट में वो किस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल है, जो बेटर कॉन्टेक्स्ट है उसको इस्तेमाल कर लो। हाँ जी, करो बातें। अभी तो हम कंपनीज एक्ट पढ़ रहे हैं तो कंपनीज एक्ट के लिए प्रोसेस जाना है, जब एलएलपी पे आएंगे उसके लिए प्रोसेस जाने के, हर कानून का प्रोसेस अलग होगा, don't worry. ठीक, तो अभी तो कंपनीज एक्ट पढ़ेंगे, उसका रास्ता नापते हुए चल रहे हैं।
मैं इंतजार कर रहा हूं कि आप बातें करोगे मेरे से, वरना फिर मैं पढ़ाने लग जाऊंगा। मेरे को तो पढ़ाने में मजा आता है, फिर मैं तो रुकूंगा ही नहीं। हाँ बेटा, कोई डाउट है? बढ़िया। कल छुट्टी है? क्या बात कर रहे हो? कल कौन सी छुट्टी है? भारत बंद है? तो भारत बंद है, सीए का स्टूडेंट की कोचिंग तो चलेगी, भारत बंद होता रहेगा हैं? दोनों क्लास का बंद है फिर तो कल हम एक एक्स्ट्रा क्लास लगा सकते हैं, पांच छह घंटे की क्लास लगा सकते हैं। कल तुम तय कर सकते हो एक दिन में तुम कितना लॉ पढ़ पाओगे, कितनी तुम्हारी लॉ पढ़ने की सीमा है, पता चल जाएगा। तुम वो सीमा नाप लो कल तुम, क्या कहते हो बताओ? कितने बच्चे तैयार है? ठीक है सर हो जाए। तो क्या बात है, कितने? नहीं नहीं सर, नहीं नहीं, अभी अभी शुरू हो रहे हैं, अभी हम शुरू में आप डरा दोगे, बताओ ऐसे कैसे चलेगा? अभी दो तो क्लास नहीं हुई, अभी से आप ऐसी बातें कर रहे हो। नहीं नहीं, कल बेटा फिर आपकी इतना निर्दयी मैं भी नहीं हूँ, लॉ का भी ऑफ रहेगा, शुरुआती दिन है, आपको भी दो दिन का ऑफ मिल जाएगा। किसी का कोई बैकलॉग है, कोई क्लास मिस हुई थी उसे कवर कर लेना, बुक्स वगैरह किसी के पास नहीं बेटा वो लेना, because फिर मंडे ऑनवर्ड्स हम फुल फ्लेजेड बेसिस पर पढ़ाई स्टार्ट कर देंगे, तो इसलिए अरे हाँ कोई कोई दिक्कत नहीं। और सुनाओ, बहुत बढ़िया बातें करते हो आप लोग, मजा आ जाता है। मतलब बातें भी मैं ही बताऊं, वाह। मैं जब ऐसा कहूँ ना दो तीन मिनट बात कर सकते हो तो आप बात करके ऐसे छोटा सा एक ब्रेक चुरा सकते हो। मेरे को बातों में उलझाना बड़ा आसान है, पर वो बातें करना आना चाहिए, बातें करना आना चाहिए। कह रहे चुटकुला सुना दो, बहुत बढ़िया। तभी तुम फोर्टीन फरवरी को नीचे एडमिशन करा रहे थे, कहीं गए नहीं। हाँ मैं तो गया था भाई, बिल्कुल गया था। हम और किस लिए हमने पंद्रह तारीख से बैच स्टार्ट किया। और हाँ जी, किसके साथ? एक भाई एक बीवी है उसी के साथ गया था, अपनी अपनी बीवी के साथ गया था, मरवाएगा ये। चलिए हाँ जी प्रियंका, मंडे बिल्कुल ऐप पर होगी क्लास। चलिए बेटा चलते हैं फिर आगे। बहुत बढ़िया बातें करी आपने, बहुत सब बातें करके आपके साथ मजा आया। थोड़ा धीरे धीरे करके इसी तरीके से हम कंपनीज एक्ट की अपनी जर्नी नापेंगे। सेक्शन वन आपने देख लिया बेटा, सेक्शन वन आपको सिखाएगा कंपनीज एक्ट का दायरा, नाम एटसेट्रा। सेक्शन टू में हम सीखेंगे डेफिनेशन। और बेटा लॉ मेकर ने इन दोनों सेक्शन को क्लब करके बना दिया कंपनीज एक्ट का आपका चैप्टर नंबर वन, और उसको नाम क्या दे दिया? प्रिलिमिनरी। नाम क्या दे दिया? प्रिलिमिनरी। तो बेटा इसी तरीके से लॉ मेकर भी ड्राफ्टिंग करते हैं कि वो वेरियस सेक्शंस बनाते जाएंगे और जब भी कुछ सेक्शन किसी कॉमन टॉपिक से डील करते होंगे उनको क्लब करके वो बना देते हैं एक चैप्टर। तो बेयर एक्ट में भी चैप्टर वन प्रिलिमिनरी है जिसमें दो सेक्शन आते हैं, आपके स्टडी मैट में भी चैप्टर वन प्रिलिमिनरी है जिसमें दो ही सेक्शन आते हैं, और आपकी बुक में भी चैप्टर वन प्रिलिमिनरी है जिसमें ये दो ही सेक्शन आते हैं। तो इस तरीके से लॉ मेकर भी धीरे धीरे करके आपकी ड्राफ्टिंग करते हैं। तो अब मैं आपको एक काम दे रहा हूं या आपसे एक एक्सपेक्टेशन रख रहा हूं, बेटा आपको मुझे कंपनीज एक्ट की ड्राफ्टिंग करके देनी है।
That is companies act draft करना है। फॉर एग्जाम्पल आज मोदी जी आपको आकर कह रहे हैं बेटा कि हमें हमारे देश में ना एक कंपनीज एक्ट बनाना है जो कंपनीज को रेगुलेट करेगा, आपके ऊपर जिम्मेवारी है कि आप उसकी ड्राफ्टिंग करो। तो बेटा जब आप एक्ट की ड्राफ्टिंग करोगे, शुरुआत में तो आप ये सब बता दोगे कि जिस एक्ट का टाइटल ये होगा, यहाँ ये अप्लाई करेगा, इसमें इस्तेमाल होने वाले शब्दों का ये मतलब है। इसके बाद आप एक्ट में सबसे पहली बात क्या बताना पसंद करोगे? अगर आपको कानून बनाने को दे देगा, इमेजिन करना आपके ऊपर वो जिम्मेवारी है कि आपको एक्ट की ड्राफ्टिंग करनी है, शुरुआती बातों में आप क्या बताना चाहोगे कि जी कंपनी बंद कैसे होगी, पैसा कैसे रेज करेगी, मर्ज कैसे होगी, या कंपनी बनेगी कैसे? सबसे शुरू में हम क्या बताना चाहेंगे कि जी कंपनी बनेगी कैसे। और यही बात बेटा हमने बताई क्योंकि हमने बना दिया इससे अगला chapter incorporation of the company and matters incidental thereto. तो ये बन गया बेटा आपका चैप्टर नंबर सेकंड, जो स्टार्ट होगा सेक्शन नंबर तीन से और ये जाएगा बेटा आपका सेक्शन नंबर बाईस तक, जो आपको सिखाएगा कि कंपनी का इनकॉर्पोरेशन कैसे होगा। आपको बुक के पेजेस पलटने की जरूरत नहीं है, नॉर्मली आंसर करते चलना। तो बेटा आपने सबसे पहली बात फिर सिखा दी कि कोई भी कंपनी बनेगी कैसे। अब बेटा कंपनी बनकर तो तैयार हो गई, पर कंपनी को चलाने के लिए क्या चाहिएगा? पैसा। क्या फंड्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी? बिल्कुल, क्योंकि जी कंपनी को चलाना है तो आपको पैसे की आवश्यकता है। तो बेटा अगला काम हमें यह सिखाना पड़ेगा कि एक कंपनी के पास पैसा कैसे आए। आपकी नॉलेज के हिसाब से बेटा एक कंपनी पैसा कैसे रेस करती होगी? शेयर्स वगैरह इशू करके। और वो उस प्रोसेस को क्या बोलते होंगे जिससे वो लोगों को शेयर देकर पैसा रेस कर रही है? क्या बोलते होंगे हम? शेयर इशू कर रहे हैं और पैसा रेस कर रहे हैं लोगों से, क्या बोलते होंगे? कंपनी क्या लेकर के आई है अपना? आईपीओ या पब्लिक इशू। पर बेटा क्या पब्लिक इशू हर कंपनी ला सकती होगी? नहीं जी। तो जो प्राइवेट कंपनीज है, क्या आपको लगता है वो पब्लिक इशू ला सकती होगी, पब्लिक के पास जाकर पैसा मांग सकती होंगी? तो बेटा वो क्या करती होंगी? Private placement. तो कुछ कंपनीज बेटा प्राइवेट प्लेसमेंट करके पैसा रेस करती है, कुछ आईपीओ या पब्लिक इशू लाकर। अब let's suppose बेटा मैं एक कंपनी हूं, मुझे आज अपना एक आईपीओ लेकर के आना है और मैं पब्लिक एट लार्ज से छोटे से पांच हजार करोड़ रुपए इकट्ठा करना चाहता हूं। तो एक बहुत बढ़िया कंपनी है, नाम सुना होगा पेटीएम, काफी न्यूज में आजकल। तो बेटा पेटीएम भी ऐसा किया था पेटीएम ने एक बार कि वो भी पब्लिक एट लार्ज के पास गई थी और उसने कहा था जी देखो अब मुझे पैसे की जरूरत है, आप सबके पास आकर मैं पैसा मांग रही हूं। तो बेटा पेटीएम जब आपसे पैसा मांगने जाएगी, क्या पेटीएम को अपने बारे में आपको बताना पड़ेगा कि मैं कैसी कंपनी हूं, क्या करती हूं, मेरी हिस्ट्री और बैकग्राउंड क्या है, कौन मेरे डायरेक्टर प्रमोटर है, कितना पैसा चाहिए, उस पैसे का क्या करूंगी? क्या ये सारी बातें कंपनी आप सबको बताएगी? बेटा किस डॉक्यूमेंट के थ्रू बताएगी? प्रोस्पेक्टस। तो जब भी बेटा कोई पब्लिक इशू आता है, कंपनी क्या लेकर के आती है? प्रोस्पेक्टस। तो बेटा एक बार कंपनी बनाकर हमने तैयार कर दी, अब उसमें पैसा कैसे आएगा वो बात हमें इससे अगला चैप्टर सिखाएगा, that is prospectus and allotment of securities. तो यहां पर हम सीखेंगे बेटा प्रोस्पेक्टस क्या होता है, कैसे आईपीओ आएगा एटसेट्रा। और बेटा ये आपका कौन से सेक्शन से स्टार्ट होता होगा?
बहुत मुश्किल सवाल है, कौन से सेक्शन से स्टार्ट होता है नालायकों? 23। और बेटा ये जाएगा आपका सेक्शन 42 तक। तो बेटा ये आपका आएगा चैप्टर 3, जहां पर कंपनी पैसा कैसे रेज करेगी ये आप सीखेंगे। और बेटा पैसा रेज करने के लिए कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को क्या इशू करेगी बदले में? शेयर। पर बेटा क्या एक कंपनी सिर्फ शेयर इशू करके ही पैसा रेज कर सकती है या पैसा उधार पर भी मिल सकता है? जब उधार पर पैसा मांगते हो तो बदले में शेयर देते हैं, कुछ और देते हैं। तो बेटा पैसा रेज करने का तरीका क्या हो सकता है? या तो शेयर कैपिटल या डिबेंचर। तो बेटा इससे अगला चैप्टर आपका आ जाएगा शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर, जो स्टार्ट होगा आपका सेक्शन 43 से एंड जाएगा ये 72 तक। तो बेटा that is how आप शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर्स के जरिए पैसा रेज कर सकते हो। पर बेटा क्या पैसा रेज करने के लिए शेयर या डिबेंचर इशू करना जरूरी है या मैं डिपॉजिट भी मांग सकता हूं? That is, क्या लोग चाहे तो मेरे पास आकर के एफडी आरडी वगैरह कराकर भी पैसा प्रोवाइड कर सकते होंगे? यस। तो बेटा डिपॉजिट्स के जरिए भी आप पैसा रेज कर सकते हो। तो अगला चैप्टर आपका आ गया एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट्स, सेक्शन 73 से लेकर के सेक्शन 76 ए। बड़ा यही आपके कंपनीज एक्ट के पहले पांच चैप्टर्स हैं। आगे जाने से पहले मेरे को ये पांचों चैप्टर्स एक बार बता दीजिए। सबसे पहला चैप्टर बेटा कौन सा आ जाता है आपका? प्रिलिमिनरी, सेक्शन 1 से लेकर सेक्शन 2। इसके बाद आपने क्या सीखा? कंपनी को इनकॉर्पोरेट करना, सेक्शन 3 से लेकर। इसके बाद बेटा इनकॉर्पोरेट तो कर लिया, पर चलाने के लिए चाहिए पैसा। पैसा कैसे आएगा? Prospectus and allotment of security आया आपका चैप्टर 3, सेक्शन 23 से लेकर। और किस फॉर्म में, सॉरी, जब आप पैसा रेस करने जाओगे बेटा क्या इशू करके पैसा रेस करोगे? शेयर कैपिटल या डिबेंचर। 43 से और किस फॉर्म से पैसा आ सकता है? डिपॉजिट्स। आप डिपॉजिट्स के थ्रू भी पैसा रेस कर सकते हो, सेक्शन 73 से लेकर सेक्शन 76 ए। बेटा कुछ कुछ सेक्शंस की सीख में से याद हुई? अरे कुछ कुछ याद हुई तो एक बार फिर से रिपीट करा दो बेटा। सबसे पहला चैप्टर कंपनी लॉ में कौन सा आता होगा? प्रिलिमिनरी। बेटा प्रिलिमिनरी जो चैप्टर है इसमें कितने सेक्शन है? 1 टू 2। सेक्शन 1 आपको क्या सिखाएगा? इस एक्ट का नाम, इसका दायरा। एंड सेक्शन 2 आपको क्या सिखाएगा? डेफिनेशन। इसके बाद बेटा जो चैप्टर आपने बनाया कौन सा बनाया? इनकॉर्पोरेशन। जहां पर आप एक कंपनी को इनकॉर्पोरेट करना सीखोगे, कौन से सेक्शन से ये चैप्टर स्टार्ट होगा? 3 से, और जाएगा कहां तक? 22। तो ये आएगा बेटा आपका चैप्टर नंबर सेकंड, जहां पर आप एक कंपनी इनकॉर्पोरेट करना सीखते हैं। इस चैप्टर में बेटा हम क्या क्या सीखेंगे? कंपनी बनती कैसे है, बनाने का तरीका क्या होगा। बहुत ज्यादा हाइपर टेक्निकल डिस्कशन में नहीं जाऊंगा बेटा। आज पांच दोस्त हैं, आप एक सीए साहब हो, सीए का ऑफिस है, पांच दोस्त इकट्ठे आपके ऑफिस में आ गए एंड कह रहे सीए साहब हमें कंपनी बनानी है, बताओ क्या करें। तो बेटा आपके हिसाब से कंपनी बनाने का प्रोसेस क्या रहता होगा नॉर्मली? वैसे ही कि अगर पांच लोग आकर कह रहे जी हमारी कंपनी बनवा दो और मैं सीए हूं, मैं क्या करता हूं कंपनी बनाने के लिए, क्या करता हूं? बहुत ज्यादा मेरे को लीगल आंसर नहीं चाहिए, बेसिक्स आंसर आपके हिसाब से क्या प्रोसीजर रहता होगा?
वेबसाइट पर जाकर क्या कुछ फॉर्म भरने पड़ते होंगे? कौन सी वेबसाइट पर जाकर भरते होंगे? एमसीए। बेटा जो फॉर्म भरूंगा, क्या फॉर्म में इन पांचों लोगों का डेटा देना पड़ेगा? क्या क्या मांगू इनसे? क्या इनका आधार कार्ड, पैन कार्ड ये सब मांगना पड़ेगा? अपनी कंपनी का क्या नाम रखना चाहते हो, क्या ये पूछना पड़ेगा? जो कंपनी बनाना चाहते हो, क्या बेटा हर कंपनी के कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो भी तैयार करने पड़ेंगे। कौन से होते हैं वो बेसिक डॉक्यूमेंट? एक तो एमओए जिसको हम कहते हैं मेमोरेंडम, एक होता है एओए। बेटा मेमोरेंडम का सेक्शन आएगा आपका सेक्शन नंबर चार, और अगर मेमोरेंडम का सेक्शन चार है, आर्टिकल का कौन सा होगा? पांच। तो मैं कहूंगा जी मेरे को आपका मेमोरेंडम बनाना पड़ेगा, आर्टिकल बनाना पड़ेगा, आप सबके ये सारे डॉक्यूमेंट लगेंगे, ये सारे डॉक्यूमेंट्स मेरे को दे जाओ, फिर मैं एक फॉर्म फिल करूंगा। कंपनी बनाने के लिए कौन सा फॉर्म फिल होता होगा? कंपनी बनाने के लिए मैं एमसीए वेबसाइट पे कौन सा फॉर्म भरता हूंगा? आईएनसी 32 स्पाइस प्लस, अगर कभी नाम सुना है तो बेटा आईएनसी 32 स्पाइस प्लस, ये एक फॉर्म हम फिल करेंगे। और बेटा मैं ये सारे फॉर्म आरओसी को सबमिट करूंगा, अगर उसे सारे डॉक्यूमेंट्स बढ़िया लगे तो वो मेरी कंपनी बना देगा और सबूत के तौर पर मुझे क्या दे देगा? Certificate of. और अगर वो सर्टिफिकेट आ गया तो मुबारक हो, कंपनी हुई है, हाँ बन गई कंपनी। तो बेटा यही सारा प्रोसेस रहेगा, यही सब सीखेंगे। तो ये चैप्टर यही सिखाएगा मेमोरेंडम क्या होता है, आर्टिकल क्या होता है, कैसे फॉर्म फाइल करेंगे, कैसे वो सर्टिफिकेट आएगा, यही सारी बातें इस चैप्टर में आप सीखोगे कि एक कंपनी बनती कैसे है। अब बेटा बनकर तो तैयार हो गई, पर चलाने के लिए क्या चाहिए था? पैसा। पैसा कैसे आएगा बेटा? उसके लिए बना चैप्टर नंबर तीन, चैप्टर का नाम prospectus and allotment of security, section 23 से स्टार्ट होकर कहां तक जाएगा? 42। तो बेटा इस चैप्टर में आप सीखोगे कि एक कंपनी के पास पैसा कैसे आता है। या तो बेटा आप पैसा रेज कर सकते हो पब्लिक इशू से, जिसको आईपीओ भी बोल दिया जाता है, जहां पर आप पब्लिक एट लार्ज के पास जाकर पैसा मांगते हो। रिसेंटली जैसे पेटीएम ने ऐसा किया था, जोमेटो ने ऐसा किया था, बारबेक्यू नेशन ने ऐसा किया था, बहुत सारी कंपनियां बेटा जो ऐसा करती है और पब्लिक के पास जाकर पैसा मांगती है। और जब भी आप पब्लिक के पास जाकर पैसा मांगते होगे, इन कंपनीज को क्या होना पड़ता होगा? लिस्ट। तो कई बार एक सवाल आ जाता है जी, एक कंपनी लिस्ट कब होती है बेटा? लिस्ट आपको तब होना होता है जब भी आप पब्लिक से जाकर पैसा मांगोगे। अगर पब्लिक से पैसा मांगा है तो लिस्ट होना आपके लिए मैंडेटरी है, as per section 40 of the companies act आपको लिस्ट होना ही पड़ेगा। थोड़ा यहां पर हम सीखेंगे एक कंपनी आईपीओ कैसे लाती है, कैसे प्रोस्पेक्टस बनेगा, कैसे लोग पैसा लगाएंगे, मिनिमम सब्सक्रिप्शन क्या होता है, मिनिमम सब्सक्रिप्शन नहीं आया तो क्या होगा, प्राइवेट प्लेसमेंट क्या होता है, ये सारी बातें आपको सिखाएगा कि जी कैसे एक कंपनी पैसा रेज कर सकती है। पेटीएम का आईपीओ थोड़ा बहुत फॉलो किया किसी ने? पेटीएम का आईपीओ के बारे में थोड़ा बहुत पता है? चलो थोड़ा सा बता दो बेटा। I guess last year Paytm का आईपीओ आया था, उन्होंने पब्लिक को कहा था जी हम आपसे पैसा रेज करना चाह रहे हैं, हम आपको अपने शेयर इशू करेंगे। बेटा अपने प्रोस्पेक्टस में आईपीओ में पेटीएम ने अपने शेयर पब्लिक को कितने में बेचे थे? 2150। आईपीओ आते ही जैसे ही पेटीएम लिस्ट हुआ, लिस्ट होने के कुछ ही समय में बेटा उसका प्राइस हो गया 1800। 1800 से बेटा फिर वो प्राइस थोड़ा सा और गिरा, 1500, फिर थोड़ा सा और गिरा 1200, फिर थोड़ा सा और गिरा, फिर थोड़ा सा और गिरा, फिर फिर थोड़ा सा और गिरा, फिर फिर थोड़ा सा और गिरा, साढ़े चार सौ के आसपास। फिर वो कह रहा है बस, फिर कह रहा है बस। फिर बेटा वहां से वो उठना स्टार्ट हुआ, साढ़े चार सौ से वो गया साढ़े पांच सौ, साढ़े पांच सौ से वो गया छह सौ, छह सौ से वो गया सात सौ, सात सौ से गया नौ सौ। फिर आरबीआई कह रहा है जी ऐसे तो नहीं चलेगा। आरबीआई लेकर के आया बेटा पेटीएम के लिए एक ऑर्डर। थोड़ा बहुत भी अगर आपने न्यूज फॉलो करी हो, इतना तो सुन लिया होगा कि पेटीएम बंद होने वाला है, कुछ पेटीएम बंद होने वाला है, शायद सुन रखा हो। जिस दिन बेटा आरबीआई का वो ऑर्डर आया, उस ऑर्डर के डेप्थ में तो मैं नहीं जाऊंगा। जिस दिन आरबीआई का वो ऑर्डर आया, क्या लगता है पेटीएम का शेयर ऊपर गया होगा या नीचे गया होगा? बेटा वो गया आठ सौ, वो गया सात सौ, वो गया छह सौ, वो गया पांच सौ, वो गया साढ़े चार सौ, वो गया चार सौ, वो गया साढ़े तीन सौ। और बेटा कल तो वो तीन सौ दस या बीस के आसपास भी चला गया था। आज शायद थोड़ा सा ऊपर है, शायद तीन सौ पैंतीस चालीस के आसपास होगा। बट ये जर्नी पेटीएम की आईपीओ के बाद रही। तो that is how the market prices fluctuate. अब सर ये किस लिए हुआ, ये प्राइस बढ़ा कैसे, घटा कैसे, ये सब कैसे होता है, स्टॉक मार्केट क्या होती है, लिस्टिंग कैसे होती है, मार्केट पर शेयर्स कैसे खरीदे बेचे जाते हैं, बेटा ये चैप्टर आपको सिखाएगा। बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है जहां पर आपको स्टॉक मार्केट का भाई एक बेसिक ज्ञान देखने को मिलेगा कि how the market exactly works, कैसे ये शेयर खरीदा बेचा जाता है। एक बढ़िया सा सवाल पूछूं, आईपीओ कितने में आया था और आज उसका शेयर लगभग कितना चल रहा है? तीन सौ। तो बड़ा कंपनी ने टोटल लॉस कितना खाया, पेटीएम को टोटल नुकसान कितना हुआ? इक्कीस सौ पचास में उसने पब्लिक को अपने शेयर बेचे और आज उसका शेयर तीन सौ के आसपास चल रहा है। चलो मोटा मोटा दो हजार से अब तीन सौ चल रहा है। तो बड़ा कंपनी ने हर शेयर पर कितना नुकसान खाया, कितना खाया कंपनी ने नुकसान? जीरो। क्योंकि नुकसान पेटीएम का हो रहा है या शेयर होल्डर का हो रहा है? क्योंकि शेयर होल्डर तो इक्कीस सौ पचास पर पेटीएम को पैसा दे चुका है। पेटीएम तो उस पैसे का इस्तेमाल अपने बिजनेस में कर रही है, क्योंकि वो क्या था, प्राइमरी मार्केट, वो पैसा सरका चुका है। अब जो ट्रेडिंग हो रही है वो स्टॉक मार्केट पर हो रही है, वो ट्रेडिंग पेटीएम कर रहा है, शेयर होल्डर्स आपस में कर रहे हैं, और वो है सेकेंडरी मार्केट। और जो नुकसान है पेटीएम का हो रहा है या शेयर होल्डर का हो रहा है? शेयर होल्डर का। ऑब्वियसली पेटीएम कभी नहीं चाहेगा कि उसका शेयर होल्डर प्रमोटर नुकसान में हो, पर ये जो प्राइस फॉल है, क्या इससे पेटीएम की बैलेंस शीट पर कोई इंपैक्ट आ रहा है? नहीं आ रहा। तो ध्यान रखना बेटा, पेटीएम की बैलेंस शीट अभी इंपैक्ट नहीं हो रही, जिसका नुकसान है वो हो रहा है शेयर होल्डर्स का, वो असली नुकसान में यहाँ पर है। तो बड़ा इसलिए आईपीओ में बड़ा देख करके पैसा लगाना होता है, तभी कहा जाता है equity market comes with risk. यहाँ पैसा डूबने के चांसेस होते हैं, देखो जैसे डूबा है, तो जिसने इक्कीस सौ पचास पे आईपीओ में शेयर खरीदा होगा, आज सोचो किसी को बता भी नहीं पा रहा होगा कि मेरे पास पेटीएम का शेयर है।
तो बेटा ये रिस्क मार्केट के साथ आता है, तो ये रिस्क में आप ना फंसो, इसलिए मार्केट की एक बेसिक नॉलेज आपको मिलेगी। तो ये चैप्टर तीन आपको यही बात सिखाएगा कि जी प्रोस्पेक्टस क्या होता है, आईपीओ क्या होता है, कैसे पैसा रेज होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो चैप्टर तीन में आपको ये सब सीखने को मिलेगा, सेक्शन 23 से 42। बेटा पैसा कैसे रेज करेंगे चैप्टर सिखाएगा। और एक कंपनी पैसा रेज करने के लिए बेटा क्या इशू कर सकती है, या तो अपने शेयर्स या क्या इशू कर सकती है, डिबेंचर। तो बेटा चैप्टर चार कौन सा आ गया आपका, share capital and debenture, section 43 से लेकर 43 से लेकर, बहुत अच्छे भाई, 43 से लेकर बेटा 72। यहां आप सीखेंगे बेटा शेयर क्या होते हैं, इक्विटी शेयर क्या होते हैं, प्रेफरेंस शेयर्स क्या होते हैं, सिक्योरिटीज प्रीमियम क्या होता है, डिस्काउंट क्या होता है, बोनस क्या होता है, स्प्लिट क्या होता है, बायबैक क्या होता है, कैपिटल रिडक्शन क्या होता है, डिबेंचर्स क्या होते हैं। ये सब चीजें आपको इस चैप्टर में सीखने को मिलेगी। That is share से जुड़ी हुई सारी बातें, डिबेंचर से जुड़ी हुई सारी बातें आप इस चैप्टर में सीख जाओगे, उससे जुड़ा हुआ सारा ज्ञान यहां पर आपको मिल जाएगा। तो बेटा ये आपका आएगा chapter चार शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर कि एक कंपनी पैसा कैसे रेज करेगी। और बेटा पैसा रेज करने का एक और जरिया क्या था, शेयर कैपिटल डिबेंचर के अलावा क्या था, डिपॉजिट, सेक्शन 73 से लेकर 76 ए। तो बेटा ये चैप्टर आपको सिखाएगा डिपॉजिट्स क्या होते हैं, आप कैसे एफडी आरडी ओपन कर सकते हो। फॉर एग्जांपल बेटा आज के दिन में अगर आपको अपनी एफडी ओपन करानी है, आप कहां जाकर एफडी खुलवा सकते हो? बैंक के पास, कोई और चॉइस? पोस्ट ऑफिस कोई और चॉइस? एनबीएफसी, क्या बेटा एनबीएफसी भी एफडी ओपन करती है? एनबीएफसी सुना हुआ है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, क्या वहां पे भी एफडी ओपन होती है? बिल्कुल होती है बेटा। बजाज फाइनेंस में चले जाओ, श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस की वेबसाइट पर चले जाओ, मुथूट फाइनेंस में चले जाओ, ये लोग भी आपकी एफडी ओपन करते हैं। बजाज फाइनेंस में जाकर आप एफडी करा सकते हो, लगभग साढ़े आठ से नौ परसेंट का ब्याज आपको मिलेगा, बैंक के मुकाबले एक परसेंट से ज्यादा। तो बैंक के मुकाबले बेटा ज्यादा ब्याज भी देते हैं बिल्कुल। और बेटा क्या एनबीएफसी के अलावा भी कहीं एफडी ओपन हो सकती है? हो सकती है बेटा। फॉर एग्जाम्पल हॉकिंस कुकर्स, सुना है हॉकिंस के कुकर्स आते हैं, लिस्टेड कंपनी है बेटा, और वो भी एफडी खोलती है। किसी को अपनी एफडी उसके पास जाकर करानी हो करा सकती है, तो वो भी अलाउड है। तो बेटा यही चैप्टर आपको सिखाएगा कैसे हॉकिन कुकर वो एफडी ओपन करती है, कैसे वो डिपॉजिट्स के जरिए पैसा रेज करेगी। This chapter will teach you. तो this will come down to your chapter number पांच। तो बेटा पांच चैप्टर्स की सीक्वेंस है। फटाफट से पहला आ गया था प्रिलिमिनरी सेक्शन वन से, अरे आंसर आना चाहिए सेक्शन वन से टू, दूसरा आ गया था इनकॉर्पोरेशन थ्री से ट्वेंटी टू, तीसरा आपका आ गया था prospectus and allotment of security twenty three से फोर्टी टू, अगला आ गया शेयर कैपिटल एंड वेंचर forty three से, फिर आ गया डिपॉजिट सेवेंटी थ्री से। बेटा जब भी डिबेंचर्स या डिपॉजिट्स के जरिए पैसा रेज करोगे, क्या डिबेंचर होल्डर्स को वोटिंग राइट मिलता होगा कंपनी में? तो इसलिए वो कहते हैं जी मैं जो पैसा दे रहा हूं ना वो पैसा काफी ज्यादा रिस्की है, कल को कंपनी डूब सकती है, मेरे को पैसा रिकवर करने में दिक्कत आएगी और ऊपर से वोटिंग राइट नहीं है, तो मेरे को अपने पैसे के लिए चाहिए क्या? सिक्योरिटी। और बेटा क्या हम बदले में उसे कई बार अपने एसेट्स की सिक्योरिटी भी दे देते हैं?
अकाउंट्स में लिखते होगे ना secured against plant and machinery, तो बेटा कंपनीज एक्ट में उस वर्ड सिक्योरिटी को एक दूसरा नाम दिया जाता है जिसे हम कहते हैं चार्ज। तो सिक्योरिटी को कंपनीज एक्ट में क्या बोला जाता है? चार्ज। तो बेटा जब भी हम किसी डिबेंचर होल्डर से पैसा रेज करते हैं वो बदले में हमसे चार्ज मांगता है कि जी आप अपने एसेट पर चार्ज क्रिएट कर कर दो ताकि कल को अगर पैसा रिकवर ना हो पाए हम एसेट बेचकर पैसा रिकवर करेंगे। तो बेटा अगला चैप्टर 6 आपका आएगा चार्जेस का, जो स्टार्ट होगा सेक्शन 77 से एंड ये जाएगा आपका सेक्शन 87 तक। तो बेटा यहां पर आप सीखोगे चार्ज क्या होता है, फिक्स चार्ज क्या होता है, फ्लोटिंग चार्ज क्या होता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ये आपका चैप्टर आएगा चार्जेस। अब बेटा डिबेंचर वालों को, डिपॉजिट वालों को तो हमने चार्ज ऑफर कर दिया, इक्विटी वाला आया, कह रहे जी उसको तो चार्ज दे दिया, मेरा क्या? बेटा इक्विटी वाले को हम कंपनी में क्या क्या देते होंगे? एक तो डिविडेंड और साथ में वोटिंग राइट। हम कहेंगे जी तेरे पास वोटिंग का अधिकार है और तुझे डिविडेंड मिलेगा, इसलिए बेटा शेयर होल्डर को पहला अधिकार मिला वोटिंग का। और उसके लिए अगला चैप्टर आपका आ गया management and administration, chapter number 7, जो स्टार्ट होगा आपका सेक्शन 88 से एंड ये जाएगा 122 तक। ये आपको सिखाएगा बेटा कि शेयर होल्डर्स वोटिंग वगैरह के अधिकार कैसे एक्सरसाइज करेंगे। तो यहां पर आप सीखोगे एनुअल रिटर्न क्या होती है, जनरल मीटिंग क्या होती है, एजीएम एनुअल जनरल मीटिंग क्या होती है, कहां शेयर होल्डर कैसे मीटिंग करेंगे, ओआर क्या होता है, एसआर क्या होता है, कैसे डिसीजन मेकिंग होगी, वो सारी बातें आपको इस चैप्टर में सीखने को मिलेगी कि कैसे शेयर होल्डर कंपनी में डिसीजन मेकिंग करते हैं। तो बड़ा ये चैप्टर आएगा, बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है ये भी। यहाँ पर आपको काफी सारी कंपनीज की लाइव एजीएम भी अटेंड करने को मिलेगी, आपको देखने को मिलेगा कैसे वो एजीएम होती है, वो पूरा एनवायरनमेंट भी आप देखेंगे। तो बड़ा ये आपका चैप्टर आएगा मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन। और क्या दिया था शेयर होल्डर को? वोटिंग राइट के अलावा क्या दिया था? डिविडेंड। तो बेटा अगला चैप्टर कौन सा आ जाएगा? डिविडेंड। 120 किस पे खत्म हुआ था? 2 पर वो खत्म हुआ था, तो ये किससे स्टार्ट होगा? 123 से लेकर 127। तो बेटा ये चैप्टर आपका आ जाएगा डिविडेंड का, जहां पर आप सीखेंगे बेटा डिविडेंड क्या होता है, कैसे कंपनी डिविडेंड बांटती है। क्या होता है बेटा डिविडेंड? क्या होता है dividend? Profits, appropriation of profit, जो भी पैसा हमने अपनी मेहनत से कमाया अपने शेयर होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट करना। तो बेटा आप गए हॉकिंस कुकर की जनरल मीटिंग में, कंपनी कह रही शेयर होल्डर्स कंपनी ने बहुत बेहतरीन प्रॉफिट कमाया है, डिविडेंड के तौर पर हमारा एक एक कुकर ले जाना। कर सकती है? अरे कर सकती है? मारुति सुजुकी की मीटिंग में गए, लिस्टेड कंपनी है, कह रही है जी शेयर होल्डर बढ़िया प्रॉफिट करा है, बदले में एक एक गाड़ी लेते जाना। हीरो मोटोकॉर्प की मीटिंग में, लिस्टेड कंपनी है, बहुत बेहतरीन कंपनी है, हीरो मोटोकॉर्प की मीटिंग में गए, कह रहे जी जाते जाते एक स्कूटी या बाइक ले जाना, हीरो की आती है ना स्कूटी बाइक, थोड़ा ये भी लिस्टेड कंपनी है, तो बड़ा वो भी कह रही है एक एक स्कूटर बाइक ले जाना। हुंडई का नाम सुना होगा, अभी तक तो लिस्टेड नहीं है पर अगले साल मोस्ट प्रोबेबली उसका आईपीओ आ जाएगा, तो वो भी पहली बार जाकर पब्लिक से पैसा मांगेगी। हुंडई का भी आईपीओ आने वाला है, थोड़ा हुंडई भी कह रही है जाते जाते एक गाड़ी ले जाना। क्या इस टाइप से डिविडेंड पे कर सकते हैं?
कैश की जगह काइंड में पे कर देंगे। चैप्टर सिखाएगा कि बड़ा इस तरीके से भी डिविडेंड पे हो सकता है। डिविडेंड डिक्लेयर करने के बाद पे नहीं किया तो क्या होगा? तो ये सारी बातें चैप्टर में आपको सीखने को मिलेगी कि what exactly is dividend. But बड़ा दिक्कत सबसे बड़ी क्या है, एक कंपनी हमने बनाई, पैसा आप सबका लगा हुआ है, पर क्या आप सब मिलकर day to day basis पर कंपनी चलाते हो या आप किसी को अपॉइंट करते हो? किसको अपॉइंट करते हो? डायरेक्टर्स को। Separation of ownership and management. पैसा तो शेयर होल्डर्स का लगा है पर चलाते हैं डायरेक्टर्स। तो बेटा आज वो डायरेक्टर कंपनी सही से चला रहे हैं या नहीं, वो खाते वाते सही से बना रहे हैं नहीं, तो इसलिए बेटा डायरेक्टर्स को अपनी शेयर होल्डर्स को इंटीमेट करने के लिए क्या तैयार करने पड़ेंगे? अपने अकाउंट्स। तो यहां पर आप सीखोगे बेटा कैसे एक कंपनी अपने अकाउंट्स करती है प्रिपेयर, सेक्शन 128 से लेकर सेक्शन 138। ये चैप्टर आपको बताएगा बेटा अकाउंट्स ऑफ the company. ये चैप्टर आपको सिखाएगा बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्या होता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होते हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या होता है, नफरा क्या होता है, सीएसआर क्या होता है, कैसे कंपनी अपने शेयर होल्डर को अपने खाते भेजेगी, कैसे अडॉप्ट करेगी, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सारी बातें आपको बेटा यहां पर सीखने को मिल जाएगी अकाउंट्स ऑफ the company. और बेटा शेयर होल्डर कह रहा है खाते बनाता कौन होगा बेटा कंपनी में, शेयर होल्डर या डायरेक्टर? और company day to day basis पर चला भी कौन रहे हैं? तो कह रहे जी डायरेक्टर तुम ही कंपनी चला रहे हो, तुम ही खाते बना रहे हो और तुम ही कह रहे हो खाते बढ़िया हैं, शेयर होल्डर रिलाई कर लो। क्या बेटा शेयर होल्डर ऐसे ही रिलाई कर लेगा? इसलिए डायरेक्टर को इन खातों को क्या करा कर देना पड़ेगा? तो ये आ जाएगा बेटा आपका अगला chapter audit and auditors, section 139 से लेकर 148, जहां पर आप ऑडिट करना सीखोगे। बेटा ये जो खातों का ऑडिट करना है और जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनकर आएंगे उस पर साइन करने हैं, ये साइन करने की सिर्फ और सिर्फ मोनोपोलिस्टिक पावर किसके पास है? चार्टर्ड अकाउंटेंट। इसके अलावा बेटा कंपनी के बैलेंस शीट पीएनएल पर कोई साइन करके उसे ऑथेंटिकेट कर ही नहीं सकता। और बेटा आपका काम क्या होगा? खाते बनाना या बनाकर डायरेक्टर्स दे रहे हैं? एक कंपनी में ऑडिटर खाते बनाता होगा या खाते बने बनाए मिलते हैं? बेटा बने बनाए मिल रहे हैं, तुम्हें तो बस क्या चेक करना है, ठीक है या नहीं, तुम्हारा काम इतना है कि जी सही से बने हैं नहीं, तुम ऑडिट करके बस ये बताते हो हाँ जी खाते हमारे हिसाब से ट्रू एंड फेयर व्यू देते हैं नहीं। एंड यही बेटा आपका कंपनीज एक्ट का 10 चैप्टर का सिलेबस है। एक टॉपिक और आएगा फॉरेन कंपनी, उसको अभी हम मिक्स नहीं कर रहे। तो these are the 10 chapters की सीक्वेंस। तो बेटा ये आपकी वो सीक्वेंस आ रही है, एक बार कृपया इस सीक्वेंस को याद करने की कोशिश कर लीजिए। कौन से ग्यारह हैं? कहा तो एक चैप्टर फॉरेन कंपनी का है, बाद में पढ़ेंगे। लाइक लिखने की जरूरत नहीं है, आपकी बुक के इंडेक्स में ये सीक्वेंस गिवन रहेगी तो आपको लिखने की कोई जरूरत नहीं है। कर लीजिए याद एक बार। मोहन एक बार स्टार्ट कर देना।
बेटा एक सवाल जो आता है, क्या सर हमें लॉ में सेक्शन नंबर याद करने हैं? मिलियन डॉलर क्वेश्चन आता है, बताओ जी क्या लगता है सेक्शन नंबर याद करने होते हैं? थोड़ा इंस्टीट्यूट ने तो कहीं ये कह नहीं रखा कि सेक्शन नंबर बेटा आपको लिखना ही लिखना है, नहीं लिखा तो नंबर काट लूंगा, ऐसा कोई इंस्टीट्यूट की तरफ से कोई नोटिफिकेशन नहीं है। पर आपको क्या लगता है एज अ प्रोफेशनल क्या हमें सेक्शन नंबर याद होने चाहिए? होने चाहिए बेटा, और उसे आप अपने आंसर में लिखोगे वो आपके आंसर की वर्थ बढ़ाएगा। अगर एग्जामिनर कहीं भी डाइसी है कि उसे आपका नंबर काटना चाहिए या नहीं, और वो सेक्शन नंबर लिखा हुआ देखेगा, शायद वहां पर वो आपको मार्क्स दे जाएगा। और बेटा सेक्शन नंबर से आपको कानून याद करना टफ होता है या आसान होता है? बड़ा आसान हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको ये डेढ़ सौ पैराग्राफ एक स्टोरी की फॉर्म में एज it is लिख कर दे देता और मैं कहता बेटा ये पढ़ना है, क्या पढ़ पाते? जबकि बेटा उनको अगर पैराग्राफ में डिवाइड करके एक नंबर अलॉटेड है तो उसको याद करना और रिकॉल करना बड़ा आसान है। तो बेटा इसलिए सेक्शन नंबर याद करना बहुत आसान होगा प्रोवाइडेड आप टाइम टू टाइम रिवीजन करते जाओ। और बेटा मेरे से कोई पूछता है सर आपने सेक्शन नंबर कैसे याद किए, तो बेटा पहले मैंने अपने माइंड में सारे के सारे चैप्टर्स याद किए, मैंने अपने माइंड में सारे चैप्टर्स की सीक्वेंस बिठाई कि जी चैप्टर सेकंड यहां से यहां तक है, चैप्टर थर्ड यहां से यहां तक है, फोर्थ यहां से यहां तक है। उससे होता क्या है, कोई भी पर्टिकुलर सेक्शन अगर कोई मेरे से पूछता है ये सेक्शन किस चीज का है, तो मेरा माइंड पहले उस ब्रैकेट में पहुंच जाता है, अच्छा जी ये वाला सेक्शन इस वाली सीक्वेंस में यहां फॉल करता है। फॉर एग्जांपल कोई कहेगा जी सेक्शन 52 किसका है, तो मेरा माइंड सीधा जाएगा जी चैप्टर 4 होता है शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर, जो 43 से लेकर 72 तक जाता है, तो 52 उसी चैप्टर का एक सेक्शन है, तो कहीं ना कहीं वो शेयर कैपिटल या डिबेंचर से रिलेटेड बात कर रहा होगा। अच्छा जी, फिर मेरे लिए रिकॉलिंग हो जाता है वो सिक्योरिटीज प्रीमियम का है, तो मेरे लिए वो सेक्शन रिकॉल करना बड़ा आसान है। That is why ये सेक्शन की सीक्वेंस मैं आपको याद करा रहा हूं। तो इसको एक बार अगर आप याद करोगे फिर सेक्शन नंबर आपको याद होते चलेंगे। एंड बेटा अगर पूरे सिलेबस के फ्लो के साथ मैं जितनी भी बार किसी सेक्शन को रिवाइज करवा रहा हूं आप करते जाओगे, मेरा मानना है कि इन डेढ़ सौ में से मानकर चलना बेटा कम से कम सवा सौ सेक्शंस तो आपको क्लास में ही याद हो जाएंगे विद सेक्शन नंबर। बाकी के जो मैं कह रहा हूं पंद्रह बीस सेक्शन याद नहीं होंगे क्योंकि वो शायद पेपर के लिए उतने ज्यादा रेलिवेंट नहीं है, उनका सेक्शन नंबर नहीं भी याद करोगे तो चलेगा। बाकी सारे आपको with flow of the class याद हो जाएंगे, बस साथ साथ वो मेहनत करते हुए चलना। अगर डे वन पे ही आप ये सोच लोगे कि मेरे लिए सेक्शन नंबर याद करना पॉसिबल ही नहीं है, मैं तो याद कर ही नहीं पाऊंगा, फिर बेटा वो कभी याद नहीं होंगे। पर अगर आप सोचोगे जी याद हो जाएंगे, बार बार रिवाइज करूंगा सुनूंगा तो it will be crammed in my mind, तो बेटा वो डेफिनेटली हो जाएगा, बस साथ साथ रिवाइज करते हुए चलिएगा। बेटा ये कुछ याद हुए? ये कुछ कुछ याद हुए? चेक कर लो याद हुए या नहीं, बिना स्क्रीन पर देखे बता पाओगे? अरे क्या हो गया, बता पाओगे? शुरू शुरू के हुए, चलो देखते हैं कितने याद हुए। किसी ने भी बुक ओपन करी है बुक बंद कर देना, स्क्रीन पर आपको नहीं देखना है, आप चुपचाप अपनी नॉलेज के लिए बस बताते चलना कि कितनी बातें आपको याद हुई है। बेटा सबसे पहला चैप्टर नंबर वन किस चीज का था? प्रिलिमिनरी। कितने सेक्शन इसमें आ गए थे? वन टू टू। उसके बाद बेटा हमने क्या सीखा था कंपनी को इनकॉर्पोरेट करना, incorporation of the company, section three से लेकर इसके बाद बेटा कंपनी को पैसा चाहिए था, prospectus and allotment of security 23 से लेकर, इसके बाद बेटा पैसा किस किस फॉर्म में आ सकता है, शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर्स 43 से, और किस फॉर्म में आ सकता है, एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट्स। डिपॉजिट्स का सेक्शन कौन सा आ गया, 73 से लेकर 76 ए। और बेटा जब भी डिबेंचर होल्डर या डिपॉजिट होल्डर से पैसा मांगोगे, बदले में वो क्या डिमांड करेंगे, चार्ज। चैप्टर आ गया 77 से लेकर 87। शेयर होल्डर क्या डिमांड करेंगे, voting right and dividend. Voting right के लिए चैप्टर आ गया मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन 88 से 122। डिविडेंड के लिए बेटा अगला चैप्टर आपका आ गया 123 से 127। उसके बाद शेयर होल्डर डायरेक्टर से कह रहे हैं खाते तो बना करके दो, तो बेटा चैप्टर कौन सा आ गया, अकाउंट्स ऑफ द कंपनी 128 से लेकर 138। एंड फाइनली बेटा उन खातों का क्या करा कर देना होगा, ऑडिट 139 से लेकर 148। बस बेटा ये वो डेढ़ सौ सेक्शंस है जो आपको कंपनीज एक्ट के लिए याद करने रहेंगे, जिसमें से लगभग आपका 60 से 65 नंबर का पेपर आने वाला है, ठीक, क्योंकि 70 मार्क्स की वेटेज पूरे कॉर्पोरेट लॉ की है जिसमें एलएलपी भी है, तो मानकर चलना बेटा 60 से 65 नंबर के लिए बस इतनी तैयारी करनी है। ट्रस्ट मी, पहली पहले दिन सुनने में ज्यादा लग रहा होगा, बट जैसे जैसे करते जाओगे टुवर्ड्स the end आप रियलाइज करोगे इतना भी ज्यादा कुछ नहीं है, उस चीज को कंपाइल करना आपके लिए संभव है। तो बेटा इसलिए आज का आपका एक छोटा सा टारगेट या घर के लिए होमवर्क अगर मैं दूंगा यही रहेगा कि आपको इस तरीके से सारी सीक्वेंस याद कर कर आनी है। एक बार फिर से रिवाइज करवाना चाहोगे या बस बहुत हो गया? चलो देखते हैं, अब मैं लिखूंगा नहीं, सिर्फ ओरली आपको रिवाइज कराना है। सबसे पहला बेटा चैप्टर नंबर 1 सेक्शन 1 से, उसके बाद इनकॉर्पोरेशन 3 से, उसके बाद prospectus and allotment of security 23 से, शेयर कैपिटल एंड वेंचर 43 से, उसके बाद आपका यह डिपॉजिट 73 से लेकर 76 ए, उसके बाद बेटा चार्ज उनको ऑफर किया 77 से लेकर, फिर आया बेटा मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन 88 से लेकर 122, डिविडेंड 123 से लेकर 127, उसके बाद आया अकाउंट्स ऑफ द कंपनी 128 से लेकर 138 एंड फाइनली ऑडिट 139 से लेकर 148। हो जाएगा, कौन सी लंबी चौड़ी बात है। तो बेटा ये आपके 10 चैप्टर्स की सीक्वेंस आ जाती है, अलग से लिखने की कहीं जरूरत नहीं है। आपकी जो बुक आएगी बेटा उसके इंडेक्स में आपको ये गिवन रहेगा, तो आपकी बुक के इंडेक्स में भी आपको ये गिवन रहेगा, यहां से आप डेफिनेटली उसको रेफर कर पाओगे। और सुनाओ, बढ़िया सब। ये है बेटा आपके 10 चैप्टर्स की सीक्वेंस जो आपको पढ़ना रहेगा, और यही है आपका कंपनीज एक्ट का 10 चैप्टर का सिलेबस। उसके बाद एक चैप्टर छोटा सा फॉरेन कंपनी का और आएगा क्लब्ड विद एलएलपी, ये आपका 70 नंबर का सिलेबस है। एंड लास्टली ये 3 छोटे से चैप्टर और आएंगे आपके 30 नंबर के लिए। बस, बस और बनी कुछ बात? अरे बनी कुछ बात? एनी डाउट्स? अरे एनी डाउट्स? बेटा जो आपने सेक्शन की सीक्वेंस याद करी उसमें डिपॉजिट वाले चैप्टर की सीक्वेंस याद है कितनी थी? बीच में से सवाल पूछ रहा हूं, डिपॉजिट्स वाले की 73 से लेकर क्या है, क्या है, है क्या है ये, ए क्या है?
एक तो होता है 76 ए, एक होता है 76 ए। दोनों में कितने बच्चों को अंतर पता है? कितने बच्चों को अंतर पता है? हाँ, नलायक को स्मॉल ए और कैपिटल ए के अंतर के अलावा कोई अंतर पता है? कौन था ये स्मॉल ए कैपिटल ए वाले? नलायक, शाबाश, जबरदस्त। मुझे नहीं पता, मेरे को सिर्फ ये पूछना कितने बच्चों को ये अंतर पता है 76 स्मॉल ए और 76 कैपिटल ए। बस हार्डली 5% ऑफ द क्लास। चलो चार बजकर सत्रह मिनट हुए, मिलते हैं चार बजकर तीस मिनट। क्या हो गया? पंद्रह मिनट का तो ब्रेक दे दो, ये कह रही हो? अरे तुम यार खुश रहो, पैंतीस तक ब्रेक लो, क्या बात कर दी तुमने यार, बताओ। अरे बस बस, कहने की कोई जरूरत ही नहीं। अरे ठीक है, बस बस बेटा, आदत ना बन जाए बस, चलो कोई नहीं, ब्रेक के बाद करते हैं डिस्कस। नलायक लाइव स्टूडेंट्स, अगर आपका कोई भी डाउट है, I am here. Face to face students, आपका भी कोई डाउट है, ब्रेक में मैं यहीं पे हूँ, आप डाउट पूछ सकते हो। Janakpuri and Rohini, I hope आपकी क्लास भी सही चल रही है बेटा। कोई भी किसी भी लिहाज का आप दिक्कत फेस कर रहे हो, let me know, I am there. Amreen, क्योंकि कई बार कानून में बदलाव करने पड़ते हैं, डोंट वरी। कोई नहीं रुद्र, गुड, आपको पता है, वरना ब्रेक के बाद ये पॉइंट डिस्कस करेंगे। कोई डाउट हो तो भाई please go ahead and ask any doubts. YouTube student Janakpuri, Rohini, आपकी व्हाट्सएप की चैट मेरे सामने है, कोई भी डाउट आप पूछ सकते हैं। एंड भाई जनकपुरी रोहिणी से खास रिक्वेस्ट है, आप सेंटर पे ही बैठ के क्लास देख रहे हो, जब भी मैं इस टाइप से आपको चीजें याद कराऊं वहां पर बिंदास बोलना, ये मैं सोचना आजू बाजू वाले क्या सोचेंगे, तो आप पैरेलली क्लास में उस चीज को नरेट करिएगा, आपको साइड बाय साइड याद हो जाएगा। Thank you नमन। अर्चित, आपने क्लासेस अगर आज ऑर्डर करिए बेटा, बाय डे एंड आपके पास क्लास की मिल आ जाएगी। हाँ जी प्रणव, एक डाउट बताओ कि लॉ की रिटर्न की लैंग्वेज की प्रैक्टिस कैसे करें। डोंट वरी प्रणव, जब वो समय आएगा राइटिंग प्रैक्टिस के लिए भी आपको टिप्स मिलेंगे। धीरे धीरे करके हम अलग अलग अगले लेवल पर पहुंचेंगे, तो समय के साथ आपको हर चीज के लिए गाइड किया जाएगा, डोंट वरी। शुभम, वो टॉपिक्स भी हैं, वो धीरे धीरे आएंगे बेटा। अभी तो हमने टेक्निकली पढ़ाई शुरू करी नहीं है, अभी तो हमने सिर्फ ये सीखा लॉ पढ़ना कैसे है, तो शुरू का टाइम हम उस चीज पर डिवोट कर रहे हैं। एक बार वो सीख जाएंगे फिर पूरे सिलेबस को हम धीरे धीरे कॉप अप करते हुए चल पड़ेंगे। लवे वो सेक्शन टू के पहले वाली इंट्रो लाइन बस इतनी थी कि unless the context otherwise requires, एक मिनट देना बेटा मेरे को, अनलेस द कॉन्टेक्स्ट अदरवाइज रिक्वायर, उन शब्दों का मतलब वो होगा।
मतलब कि लॉ मेकर ने आपको लेट से आर्टिकल्स का मतलब बताया था आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, कि पूरे लॉ में आर्टिकल कहीं भी वर्ड आया that will mean article of association. पर अगर किसी सेक्शन में किसी बात के कॉन्टेक्स्ट में आर्टिकल वर्ड का इस्तेमाल किसी और तरीके से किया गया हो, जैसे कि, कि हर कंपनी में एक आर्टिकल होगा, तो वहां पर उसको हम आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन रीड नहीं करेंगे बिकॉज बात का कॉन्टेक्स्ट ही अलग है। बेटा वो एक छोटा सा डिफरेंस लब्बे आ गया था। समृद्धि कह रही सर कल ऑनलाइन की भी छुट्टी है, और क्या नालायक <laughs> सेम भी क्लास ऑनलाइन जा रही है तो बिल्कुल बेटा आपकी भी छुट्टी है। और नालायक को गूगल ड्राइव वालों तुम मत क्वेरी भेज देना सर हमारी भी छुट्टी है। हाँ जी नमन, कल क्लास ऑफ है, इसके बाद कल और परसों का आपका ऑफ रहेगा, सीधे हम मंडे मिलेंगे, तो आपके पास एक अच्छा मौका है अगर कोई बैकलॉग है उसे कवर करने का, जब तक आपने पढ़ा उसे रिवाइज करने का। आशीष आप उसके लिए सेंटर पर बात करिएगा। लक्ष्य अलग से कोई रजिस्टर आपको नहीं लगाना, जितने भी आपके ब्लैंक पेजेस है आपकी बुक के अंदर आपको दिए जाएंगे, जो भी नोटिंग होगी सारी किताबों के अंदर ही आपको कराई जाएगी। अलग से आप एक नोटबुक बनाओगे राइटिंग प्रैक्टिस के लिए, वो मैं आपको धीरे धीरे बताता चलूंगा, डोंट वरी। चलिए लाइव स्टूडेंट्स, आपका और कोई डाउट मेरी स्क्रीन पर अभी नहीं है, इनकेस कोई डाउट रह गया हो तो आप क्लास के एंड पर पूछ सकते हैं। लीजिए आप लोग भी एक ब्रेक।
चलिए बेटा चलते हैं फिर आगे। तो ब्रेक पर जाने से पहले बेटा हमने कुछ सेक्शंस की सीक्वेंस याद करी थी, एक बार लास्ट बार वो फिर से रिकॉल कराने को तैयार हो या बहुत हो गया? बहुत हो गया, करा दोगे एक बार? बता दो फटाफट से। Preliminary section, incorporation 3 to 22, उसके बाद बेटा प्रोस्पेक्टस 23 से, उसके बाद शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर 43 से, डिपॉजिट 73 से, चार्जेस 77 से, मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन 88 से, डिविडेंड 123 से, अकाउंट्स ऑफ द कंपनी 128 से, एंड फाइनली ऑडिट 139 से। जाते जाते हमारा बस एक छोटा सा सवाल था, यहां पर एक सेक्शन आया 76A, तो बड़ा एक डिफरेंस क्या होता है 76A एंड 76A इनमें, कोई बताना चाहे? नो सर, कोई नहीं बताना चाहेगा? माइक दे देना यार, है कोई? या मेरी टीम वाले छुट्टी कर गए? अरे मेरी टीम वाले छुट्टी कर गए क्या? क्या बात कर रहे हो? ये सेक्शन होता है? कितने बच्चे का सर ये सेक्शन होता है? फिर ये क्या होता है? क्लॉज। अच्छा चल बेटा, अगर इस केस में मैं आपसे पूछूं कि जो फर्स्ट केस है 76A, यहां पर सेक्शन नंबर क्या है? सेक्शन नंबर ध्यान रखना बेटा, यहां पर सेक्शन नंबर क्या है? 76A। उसका सबसेक्शन या क्लॉज हो सकता है, पर the section number here is 76, उसके अंदर कोई क्लॉज या सबसेक्शन आ रहा है। अगर बेटा मैं यहां पर पूछूं सेक्शन नंबर क्या है, यहां पर बेटा सेक्शन नंबर क्या है ध्यान रखना, section number is 76A, that is this is a new section all together. तो सर इस सेक्शन को ऐसा एक अजीब सा नंबर क्यों दिया गया 76A? क्यों बेटा जिस समय कंपनीज एक्ट 2013 बना था, जिस दिन प्रेसिडेंट ने पहली बार साइन किए थे, क्या उस समय कंपनीज एक्ट में सेक्शन हुआ करता होगा? The answer is no. इस सेक्शन को बेटा बाद में by way of amendment insert किया गया और अमेंडमेंट के थ्रू एक नया सेक्शन इंसर्ट किया गया, इसलिए ये बना एक नया सेक्शन 76A। और बेटा जैसे ही एक नया सेक्शन यहां पर आया, कंपनीज एक्ट के टोटल सेक्शन 470 रहे या बढ़कर के 471 हो गए? 471। तो इसलिए बेटा लास्ट सेक्शन नंबर तो 470 जरूर है, पर क्या कंपनीज एक्ट में टोटल सेक्शन 470 ही होते हैं? ऐसा जरूरी नहीं होता, because over a period of time इस तरीके के काफी सारे नए सेक्शंस कंपनीज एक्ट में ऐड भी होते रहते हैं और कुछ एग्जिस्टिंग सेक्शंस डिलीट भी होते रहते हैं। तो विद इन दी एक्ट काफी सारी अमेंडमेंट आकर सेक्शन ऊपर नीचे जाते रहते हैं। That is why last section number 470 जरूर रहता है, पर टोटल नंबर ऑफ सेक्शन 470 ही हो ये मैंडेटरी नहीं होता, वो विद टाइम आपके बदलते रहते हैं। तो with time it keeps on changing. आयो बेटा ये सवाल का जवाब भी आपको मिल गया होगा। तो ध्यान रखना बेटा इस तरीके से लॉ में आती रहती है कुछ अमेंडमेंट, क्योंकि लॉ के अंदर बेटा पहले प्रावधान नहीं था। अब यहां पर एक सवाल, सर लॉ के अंदर हमें एक नया सेक्शन इंसर्ट करना था, तो वो सेक्शन ने 76A करके क्यों इंसर्ट किया? 470 के बाद लिख देते 471। आंसर आपके पास होना चाहिए क्योंकि बेटा वो जो सेक्शन 76A है वो कोई रैंडम बात करता होगा या डिपॉजिट से रिलेटेड बात करता होगा? तो क्या बेटा वो बात उसी चैप्टर के सेक्शंस के साथ इंसर्ट करनी जरूरी थी? बिल्कुल, क्योंकि अगर आप उसको लास्ट में इंसर्ट कर देते तो जो भी डिपॉजिट का चैप्टर पढ़ रहा होता वो पक्का इस सेक्शन को ओवरलुक कर जाता, because वो डिपॉजिट से कनेक्टेड एक सेक्शन है, तो उसी चैप्टर के साथ इसे इंसर्ट किया गया। तो सर एक और रास्ता था, आप डिपॉजिट्स के चैप्टर में ही 76 को 77 बना देते और जो आगे वाले सेक्शन थे उन्हें एक एक टपा देते, वो भी तो एक तरीका था। तो लॉ में करना ऐसा क्यों नहीं किया? तब वैसा करना तो बहुत ज्यादा डिजास्ट्रस हो जाता। डिजास्ट्रस के सेंस में बेटा आप सारे सेक्शंस की सीक्वेंस बदल रहे हो, अगर किसी और सेक्शन में किसी दूसरे सेक्शन का रेफरेंस आ रहा है वो भी बदलना पड़ेगा, इनकम टैक्स जीएसटी में कंपनीज एक्ट के किसी सेक्शन का रेफरेंस आ रहा है वो भी बदलना पड़ेगा, और बेटा जो सारे सेक्शन सीक्वेंस हम लोग याद करेंगे वो भी बदलना पड़ेगा। तो वो करना तो बेटा कभी भी सजेस्टेबल नहीं होता, इसलिए हमें कभी भी कोई नया सेक्शन इंसर्ट करना होता है उसी चैप्टर के साथ इसी तरीके से हम इंसर्ट कर देते हैं। तो 76 A B C D E F G H and so on. तो बेटा इस तरीके से हम ए से लेकर जेड, सर जेड आ गया, फिर A A, A B, A C, A D and so on. तो इस तरीके से बेटा नए नए सेक्शंस आप लॉ में इंसर्ट करते हुए जाते हो, तो बाय वे ऑफ अमेंडमेंट इस तरीके से यहां पर आपके सेक्शंस आ जाएंगे। Is this clear to everyone? यहीं से एक और सवाल, सर आज सेक्शन 76 था और हमें लॉ में अमेंडमेंट करके 76 ए यहां पर इंसर्ट करना था, इसका प्रोसेस क्या रहा होगा? That is अगर कंपनीज एक्ट को आज हमें अमेंड करना है और इसमें एक नया सेक्शन इंसर्ट करना है, इसका प्रोसेस बेटा क्या रहता होगा आपके हिसाब से? ये करने की पावर किसके पास होती होगी?
That is अगर 76 ए एक नया सेक्शन लॉ के अंदर डालना है बेटा, इसकी पावर किसके पास होनी चाहिए? जिसके पास कानून बनाने की पावर है। और कानून बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट। तो बेटा लॉ को अमेंड करना है तो उसकी पावर भी किसके पास है? पार्लियामेंट। ये तो बेटा पूरा एक नया सेक्शन है। अगर आपको पूरे कंपनीज एक्ट में कहीं एक फुल स्टॉप तक लगाना है या हटाना है, वो काम भी कौन करेगा? पार्लियामेंट। पार्लियामेंट के अलावा बेटा कोई एक्ट के साथ छेड़छाड़ कर ही नहीं सकता। तो कोई भी बदलाव अगर करने हैं, एक फुल स्टॉप भी अगर लगाना है तो पार्लियामेंट से चेंज करवाना पड़ेगा, जिसके लिए फिर से आप पार्लियामेंट के पास क्या बनाकर लेकर जाओगे एक, और बेटा वो बिल को हम क्या बोल देंगे? कंपनीज अमेंडमेंट बिल। उसको क्या बोल देंगे? Companies amendment bill. और जब लोकसभा राज्यसभा प्रेसिडेंट साइन कर देंगे, वो क्या बन जाएगा आपका? Companies amendment act. For example बेटा कंपनीज एक्ट 2013 में बन तो गया था, पर क्या उसमें ओवर अ पीरियड कई बार अमेंडमेंट्स आई हैं? आई हैं बेटा। एक बार आया था वहां पर वो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट करके 2015 में। फॉर एग्जाम्पल बेटा आज के दिन कंपनीज के लिए कॉमन सील होना मैंडेटरी है या वॉलेंट्री है? बेटा जब कंपनीज एक्ट बना था तब मैंडेटरी होती थी, पर इस अमेंडमेंट ने उसे वॉलेंट्री कर दिया, तो उसने वो अमेंडमेंट लाई और उस बात को बदल दिया। तो बेटा एक अमेंडमेंट लाई गई कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2015 से, फिर 17 से, फिर 19 20 एंड सो ऑन। तो कई बार कंपनीज एक्ट में बदलाव कर दिए जाते हैं। और जैसे ही बेटा कंपनीज एक्ट 2013 अमेंड होके कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2015 आया, अब वो कंपनीज एक्ट 2013 कहलाएगा या 2015? 13 या 15? जब बेटा 56 को अमेंड कर कर 13 आया तो 56 कहलाया या 13 कहलाया? 56 कहलाया या 13 कहलाया? ध्यान रखना बेटा, वहां पर हमने एक्ट में थोड़े मोड़े बदलाव किए थे, पूरा एक्ट ही बदल डाला था, पूरा एक्ट ही नया लाए थे। पर बेटा अब की बार जो ये अमेंडमेंट एक्ट आएगा, इसमें क्या कंपनीज एक्ट के सारे सेक्शन दोबारा से लिखे जाते होंगे या इसमें बस वो बदलाव लिखे जाएंगे जो मेन एक्ट में कर रहे हैं? सिर्फ बेटा वो बदलाव। इसमें आपको सिर्फ यही देखने को मिलेगा कि मेन एक्ट में ये एक सेक्शन इंसर्ट कर देना, एग्जिस्टिंग सेक्शन की ये बात बदल देना, यहां कॉमा लगा देना या फुल स्टॉप लगा देना। तो ये सिर्फ एक अमेंडमेंट एक्ट है जो मेन एक्ट की बातों में बस बदलाव करता है, उसकी वजह से कानून नहीं बदल रहा, बस उसमें चेंजेस हो रहे हैं। सो that is how आप लॉ के अंदर, अ, सेक्शंस को कर सकते हैं change. I hope this point is clear to everyone. तो this is how the law can be amended. तो बेटा इस तरीके से आपका कंपनीज एक्ट करेगा काम। तो बेटा कंपनीज एक्ट का एक फ्लो हम सीख गए, लॉ मेकर ने कैसे ड्राफ्टिंग करी वो बात हमने यहां पर समझ ली, और हम अपनी अब लॉ की जर्नी बेटा स्टार्ट करेंगे अपने कंपनीज एक्ट के सबसे पहले चैप्टर के साथ, that is chapter number 1 preliminary, जिसमें मात्र कितने सेक्शन आते हैं? 1 टू 2। सेक्शन 1 आपको क्या सिखाता है बेटा? नेम एक्सटेंट, किसी भी कानून का दायरा। और section 2 of the companies act में क्या लिखी हुई है? डेफिनेशन। तो बेटा लॉ क्या होता है ये तो आपने थोड़ा सा समझ लिया। तो दो क्लासेस का टाइम हमने लॉ को समझने पे डिवोट किया कि संविधान क्या है, कैसे कानून बनता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो बेटा लॉ वर्ड तो हमें जान लिया, और हम अपना सिलेबस स्टार्ट करें कंपनीज लॉ के साथ। तो लॉ क्या है ये तो हम समझ गए, अब बस सवाल उठता है कंपनी क्या है। हाँ जी, what do you mean by company, anyone?
कंपनी क्या होती है? बॉडी कॉर्पोरेट होती है, वो तो एलएलपी भी होती है। तो कंपनीज एक्ट में इनकॉर्पोरेट होती है, वो कंपनी होती है। Company is an artificial person having separate legal entity, having a perpetual succession, having a common seal which is not mandatory, separate legal entity. किसमें रजिस्टर होता है? आरओए। आरओए क्या है? अच्छा आरओसी, ओके आरओसी में रजिस्टर है, आरओए पता नहीं कहाँ रजिस्टर करवा दी इसने। एमओए होता है, एओए होता है। तो कंपनी क्या होती है? ये कंपनी होती है सर, ये तो कंपनी है, क्या बात कर रहे हैं सर आप। चलो बेटा, तो लॉ तो आपने समझ लिया, अब आप एक शब्द के मतलब पर अटक गए, and that is the meaning of the word company. Company क्या है? तो क्या लगता है बेटा, अगर हम कंपनीज एक्ट पढ़ने जा रहे हैं, क्या कंपनीज एक्ट वर्ड कंपनी को खुद से डिफाइन करता होगा? अगर हां तो क्या चांसेस है कहां पर उसकी डेफिनेशन गिवन होगी? जाकर के देखना क्या सेक्शन टू वर्ड कंपनी को डिफाइन करता है, क्या करता है, क्या करता है। A B C D alphabetically ढूंढेंगे, ए बी सी, अरे करता है, करता है। और बेटा कहां करता है? सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी। तो बेटा सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी में लॉ मेकर ने अपनी तरफ से कंपनी की डेफिनेशन दी, और क्या जबरदस्त डेफिनेशन दी है। क्या कह रहा है भाई? कंपनी क्या है? कंपनी कंपनी है। So what is company? Company means a company incorporated under this act और अंडर एनी प्रीवियस। तो कंपनी क्या है? कंपनी कंपनी है जो या तो इस कानून में बनी है या किसी पिछले कंपनी लॉ में बनी है। तो company means a company incorporated either under this act और एनी प्रीवियस कंपनी लॉ। तो बेटा इतनी यूनिक सी डेफिनेशन लॉ मेकर कंपनी की क्यों दे रहे हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो कह रहे हैं जी कंपनी मींस अ कंपनी जिसे इनकॉर्पोरेट किया गया हो, मेरे साथ डिकोड करते जाना, अंडर दिस एक्ट। बेटा यहां पर वर्ड दिस एक्ट का क्या मतलब होगा? कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह। तो बेटा कंपनी कंपनी है जिसे इनकॉर्पोरेट किया जाएगा कंपनीज एक्ट या तो दो हज़ार तेरह के तहत, या बेटा जो इनकॉर्पोरेटेड होगी कौन से कंपनी लॉ में, any previous company law. Previous company law का मतलब कंपनीज एक्ट उन्नीस सौ छप्पन। और बेटा क्या हमारे देश में उससे पुरानी कंपनीज भी हैं? तो सर प्रीवियस कंपनी लॉ का मतलब कंपनीज एक्ट छप्पन या उससे पहले वाले भी, या सिर्फ छप्पन? क्या लगता है? तो बेटा फिर से हम एक वर्ड के मीनिंग पर अटक गए, प्रीवियस कंपनी लॉ। चेक कर लें कि क्या पता लॉ मेकर ने खुद ही डिफाइन करा हो, देखना क्या डिफाइंड है। क्या लॉ मेकर खुद से बता रहा है कि प्रीवियस कंपनी लॉ का मतलब क्या होगा? डिफाइंड है कहीं? चलो सर्च कर लेते हैं, A B C D E F G H I J K L M N O P.
एनओपी, अरे डिफाइंड है, चलो। तो बड़ा लॉ मेकर ने खुद से आपके लिए वर्ड प्रीवियस कंपनी लॉ को भी डिफाइन कर दिया और उन्होंने कहा जी प्रीवियस कंपनी लॉ में आ जाएगा आपका इंडियन कंपनीज एक्ट 1886, 1866, 1882, 1913, 1942 का ऑर्डिनेंस एंड कंपनीज एक्ट 1956 एंड ये कुछ और ऑर्डिनेंसेस वगैरह जो यहां पर पास किए गए। तो ये सब बेटा आपके प्रीवियस कंपनी लॉ की डेफिनेशन आ गई। कहने का तात्पर्य नट शेल में सिर्फ इतना सा है, प्रीवियस कंपनी लॉ में कंपनीज एक्ट 1956 भी आएगा और उससे पहले आज तक इंडिया में जितने भी कंपनीज एक्ट रहे थे सब कुछ प्रीवियस कंपनी लॉ में आएंगे। तो अगर कोई भी कंपनी इनमें से किसी भी लॉ के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई थी तो वो हमारे कंपनीज एक्ट के लिए कंपनी है। बाकी बेटा इस डेफिनेशन के बाजू में लगा लेना एक छोटा सा क्रॉस, मतलब ये वाली डेफिनेशन आपको पेपर के लिए याद करने की आवश्यकता नहीं है, तो पेपर में ही नहीं आएगी, बस यहां पर एक छोटा सा क्रॉस आप बाजू में लगा देना। पर लॉ मेकर ने प्रीवियस कंपनी लॉ फिर भी यहां पर डिफाइन किया। तो आ जाते बेटा एक बार कंपनी की डेफिनेशन पर वापसी। तो बेटा लास्ट बार एक बार रिपीट कर बता दो, as per section 2 clause 20, company means a company registered under this act और under any previous company law. Is this clear everyone? Sir definition तो थोड़ी सी समझ में आए, फिर भी नहीं समझ में आ रहा लॉ मेकर कंपनी को ऐसे क्यों डिफाइन कर रहे हैं। तो बेटा कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, ध्यान से जवाब देना। बेटा अब हम पढ़ने जा रहे हैं कंपनीज एक्ट। आप धीरे धीरे कंपनीज एक्ट की जर्नी में आगे बढ़ोगे, अलग अलग सेक्शंस पढ़ोगे, अलग अलग सेक्शंस में क्या लिखा होता होगा कि इस सेक्शन की बात किस पर एप्लीकेबल होने वाली है, किसी कंपनी पर। वहां पर लिखा होगा कंपनी तुझे ये काम करना है, कंपनी तुझे ये काम करना है, कंपनी तुझे बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने, एटसेट्रा एटसेट्रा। फॉर एग्जांपल बेटा आपने कंपनीज एक्ट का एक सेक्शन पढ़ लिया 128 और वो कह रहे हैं जी every company has to maintain its books of accounts. तो जी हर कंपनी को अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने रहेंगे, ऐसी बात सेक्शन 128 में लिख दी गई। थोड़ा कोई भी इंसान जब कानून पढ़ रहा है वो कह रहे हैं जी हर कंपनी को बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने हैं, तो ये जो कंपनीज एक्ट 2013 का सेक्शन 128 है ये लग रहा है कंपनी पर, और इसी तरीके से पूरे कंपनीज एक्ट की सारी बातें लग रही हैं कंपनी पर। अब मैं आपके साथ कुछ एग्जाम्पल लेने जा रहा हूं, आप बताइएगा क्या उनके ऊपर हमारा कंपनीज एक्ट 2013 और उसकी ये सारी बातें एप्लीकेबल होंगी या नहीं होंगी। लेते बेटा एग्जाम्पल नंबर 1, let's say example बेटा, यहां पर एग्जांपल आ रहा है जियो टेलीकॉम का। तो जियो टेलीकम्युनिकेशंस लिमिटेड, बेटा जियो ग्रुप रिलायंस ग्रुप का एक पार्ट है, रिलायंस की एक कंपनी है, रिलायंस की एक सब्सिडरी है जियो। जियो का बेटा इनकॉर्पोरेशन हुआ था इन दी ईयर 2018। तो 2018 में बेटा रिलायंस ने पहली बार टेलीकॉम स्पेस में एंट्री करी थी और जियो नाम की कंपनी को एस्टेब्लिश किया था। क्या बेटा उससे पहले रिलायंस टेलीकॉम स्पेस में होता था? क्या आपके माता पिताजी रिलायंस के सिम पहले से इस्तेमाल करते थे? तो बेटा वो क्या था? फिर ये जियो कहां से आ गया? जब ऑलरेडी रिलायंस था फिर जियो क्यों? बेटा वो रिलायंस कम्युनिकेशन होता था and that used to be the company of Anil Ambani. तो वो जो टेलीकॉम कंपनी थी वो अनिल अंबानी की थी। मुकेश अंबानी जी ने पहली बार टेलीकॉम स्पेस में जियो के साथ एंटर किया। उससे पहले जो जियो या सॉरी जो रिलायंस आप कभी भी सुनते हुए आए होंगे वो अनिल अंबानी ग्रुप की कंपनीज होती थी। तो वो आ, मुकेश अंबानी ग्रुप की नहीं थी। उन्होंने पहली बार with the name of Jio India के टेलीकॉम स्पेस में एंट्री करी और आपको पता है बेटा पूरे टेलीकॉम स्पेस को तबाह कर रख दिया। पहले इंडिया में इतने सारे टेलीकॉम प्लेयर्स हुआ करते थे, पर आज के दिन में बेटा अगर प्राइवेट सेक्टर की बात करें कितने प्लेयर्स बचे हैं? मात्र तीन।
गिनती के तीन प्लेयर्स बच गए। पब्लिक सेक्टर में या गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें तो एमटीएनएल, बीएसएनएल है, पर उनको अगर हम हटा दें, प्राइवेट सेक्टर में बस टेलीकॉम में कौन कौन बच गया? एक तो बड़ा जियो ही है और Airtel and Voda Idea. Voda Idea भी अलग अलग होते थे, पर अब तो इनका मर्जर हो चुका है, वोडा आइडिया। तो बेटा सिर्फ तीन ही प्लेयर्स हैं जो टेलीकॉम स्पेस में सर्वाइव अभी तक कर पाए, जिसमें वोडाफोन आइडिया की हालत सबसे खराब है। तो तीनों में सबसे ज्यादा हालत अगर किसी की खराब है तो वो है वोडाफोन आइडिया। काफी ज्यादा स्ट्रगल ये कंपनी कर रही है। बिरला ग्रुप की पार्ट है जो आइडिया, वो बिरला ग्रुप, आदित्य बिरला ग्रुप की कंपनी है। तो इनमें सबसे ज्यादा स्ट्रगल बेटा आपका अभी वोडा आइडिया ही कर रही है। पहले आपका टाटा डोकोमो भी सुना होगा हुआ करता था, एयरसेल भी एक कंपनी होती थी, माई बाई ऐड किया करते थे। तो बेटा पहले बहुत सारे प्लेयर्स थे पर वो सर्वाइव नहीं कर पाए। आज के दिन में बड़ी रिस्ट्रिक्टेड सी मार्केट है। इकोनॉमिक्स में आप एक कॉन्सेप्ट सुनते होगे ओलिगोपोली, तो बेटा ये वही इंडस्ट्री है, क्योंकि यहाँ पर बड़े लिमिटेड से प्लेयर हैं, गिनती के तीन प्लेयर हैं जो इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं। तो एक ओलिगोपोली मार्केट है, गिनती के तीन ही प्लेयर्स यहाँ पर हैं। एनीवेज, जियो बेटा 2018 में जियो नाम की कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया गया। आपके हिसाब से इसका इनकॉर्पोरेशन कौन से कंपनीज एक्ट में हुआ होगा? कंपनीज एक्ट 1956 में या कंपनीज एक्ट 2013 में? 2013 में, क्योंकि बेटा तब तक 2013 आ चुका था। सवाल आपके लिए, क्या जियो हमारे कंपनीज एक्ट 2013 के लिए कंपनी है? अगर ये आपसे पूछे क्या Jio telecommunications limited companies act 2013 के लिए क्या कंपनी है, क्या वो कंपनी की डेफिनेशन में फॉल करती है? बिल्कुल। क्यों करती है बेटा? क्योंकि इसके लिए कंपनी कौन है? जो नए कंपनीज एक्ट में इनकॉर्पोरेटेड है, क्या उसे कंपनीज एक्ट कंपनी मानता है? बिल्कुल मानता है। और क्या बेटा इसके ऊपर पूरा का पूरा कंपनीज एक्ट 2013 और इसकी सारी बातें लगती हैं? बिल्कुल लगती हैं, क्योंकि एक कंपनी है, इस पर कंपनीज एक्ट और इसके सारे सेक्शन लगेंगे, इसे भी कंपनीज एक्ट के अंदर अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने पड़ेंगे। Is this clear to everyone? आते बेटा सेकंड एग्जांपल पर। Let's take an example of बेटा भारती एयरटेल लिमिटेड। सुनील मित्तल जी की कंपनी है Bharti Airtel limited, listed company है। जियो तो अभी तक लिस्ट अलग से नहीं हुआ, रिलायंस लिस्टेड है, पर जियो सेपरेटली अभी तक लिस्टेड नहीं है, पर एयरटेल एक अलग से लिस्टेड कंपनी है, भारती एयरटेल लिमिटेड, तो सुनील मित्तल साहब की कंपनी है। बेटा एयरटेल जो इनकॉर्पोरेट की गई थी, एयरटेल का इनकॉर्पोरेशन हुआ था इन दी ईयर 1995। आपके हिसाब से एयरटेल को इनकॉर्पोरेट कौन से कंपनीज एक्ट में कराया गया होगा, 2013 में या 1956 में? ऑब्वियसली 1956 में, तब तक 2013 आया ही नहीं था। सवाल आपके लिए बेटा, इनकॉर्पोरेट तो 1956 में हुई है, पर क्या ये हमारे नए कंपनीज एक्ट 2013 के लिए कंपनी है या नहीं? क्या नया कंपनीज एक्ट इसे कंपनी मानता है या नहीं मानता? बिल्कुल मानता है, कि बेटा नए कंपनीज एक्ट ने क्या कहा, मेरे लिए कंपनी कौन कौन है जो या तो मेरे तहत इनकॉर्पोरेटेड है या फिर किसी प्रीवियस कंपनी लॉ में। तो अगर आप 1956 में भी इनकॉर्पोरेटेड थे तो क्या नए कंपनी लॉ में कंपनी माने जाओगे? तो बेटा क्या आप पर नया वाला कंपनीज एक्ट अप्लाई करेगा?
बिल्कुल करेगा। तो बेटा जितनी भी पुरानी कंपनीज हैं उन पर पुराना वाला एक्ट लगता है या नया लगता है? नया ही लगता है, क्योंकि बेटा पुराना वाला तो अब हो चुका है रिपील। तो ऐसा नहीं है कि नए वाले पर नया लगेगा, पुराने वाले पर पुराना नहीं। नया कानून जो आया है सारी नई कंपनीज को भी कवर करेगा और जितनी पुरानी कंपनीज थी उन पर भी नया वाला ही कंपनीज एक्ट लगेगा। क्योंकि बेटा अगर नया भी लगता रहेगा और पुराना भी लगता रहेगा, आपको सिर्फ नया पढ़ना पड़ेगा, पुराना भी, पुराना भी, क्योंकि बेटा पुराने क्लाइंट्स भी तो आ सकते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना आज के दिन में दो कंपनीज एक्ट इंडिया में नहीं चल रहे, कंपनीज एक्ट सिर्फ एक ही चलता है, that is companies act 2013। That is why law maker ने इस तरीके से कंपनी को डिफाइन किया। Is the definition clear to everyone? अरे बनी कुछ बात, चलो फिर तीसरे सवाल का जवाब दो। Let's suppose बेटा तीसरा एग्जांपल लिया, एक कंपनी आ रही है जिसका नाम है चाइना लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। तुक्का मारकर बताना बेटा मोस्ट प्रोबेबली ये कंपनी कहां इंकॉर्पोरेटेड होगी? इसका इंकॉर्पोरेशन बहुत बढ़िया पाकिस्तान में। इसका इंकॉर्पोरेशन बेटा आपके हिसाब से इंडिया के कंपनीज एक्ट के हिसाब से हुआ होगा या चाइना में भी कोई कंपनी लॉ होता होगा उसके हिसाब से हुआ होगा? चाइना में भी सर कोई कंपनीज एक्ट होता होगा उसके हिसाब से हुआ होगा। और बेटा ये वहां की कंपनी है, वहीं बैठे काम करती है, इंडिया से इसका दूर दूर तक कोई लेना देना है ही नहीं। वहां बनी है, चुपचाप बैठ के वहीं के लोगों का इंश्योरेंस कर रही है, इंडिया से इसका कोई दूर दूर तक कनेक्शन ही नहीं है। सबसे पहली बात बेटा, हमारा लॉ ऐसी कंपनी को क्या नाम देगा? इस कंपनी को बेटा क्या बोले? देखना बेटा, इस कंपनी को नाम दिया जाता है कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया। इसको हम बोलते हैं कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया। तो ये कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया है। सवाल आपके लिए, क्या ये कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया हमारे कंपनीज एक्ट के लिए कंपनी है? और क्या इस पर हमारा कंपनीज एक्ट 2013 अप्लाई करेगा? क्योंकि हमारा एक्ट लगता है एक कंपनी पर, तो सवाल है जी क्या ये एक कंपनी है? कितने बच्चे कहते हैं sir yes it is a company, कितने कहते हैं sir no it is not a company. अरे सवाल समझ में आ रहा है? मैं कह रहा हूं एक कंपनी है बेटा, बाहर बनी है, इंडिया से कोई लेना देना नहीं है, ऐसी कंपनी को हम नाम दे रहे हैं कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया। क्या हमारे कंपनी एक्ट 2013 के लिए ये कंपनी है? क्या ये कंपनी है? बेटा हमारे 2013 के लिए कंपनी कौन है जो कहां इंकॉर्पोरेटेड होगी? या तो कंपनी एक्ट 2013 में या इंडिया के ही किसी पिछले वाले कंपनीज एक्ट में। और क्या ये इंडिया के किसी कंपनीज एक्ट में इंकॉर्पोरेटेड है? है ही नहीं। क्या बेटा ये हमारे लॉ के लिए कंपनी होगी? लेमैन के लिए कंपनी है, नॉर्मली कहने में आएगा कि कंपनी है, पर बेटा लीगल सेंस में क्या हमारे कंपनीज एक्ट के लिए कंपनी है? और क्या इस पर हमारे कंपनीज एक्ट की कोई भी बात लगेगी? क्या लगाने की कोई जरूरत है? है ही नहीं। बाहर की कंपनियां बाहर बैठे काम कर रही है, इस पर जबरदस्ती हम अपना कंपनीज एक्ट क्यों लगाए? और लगा भी देंगे तो ये क्यों फॉलो करेगी, और नहीं भी फॉलो करेगी तो हम क्या उखाड़ लेंगे इसका? तो इसलिए बेटा क्या ये आपकी कंपनी की डेफिनेशन में फॉल करता है? द आंसर इज नो, क्योंकि लॉ मेकर ने कंपनी को डिफाइन कैसे किया है? जो हमारे देश के कंपनीज एक्ट में बनी होगी हम उससे कंपनीज एक्ट के लिए कंपनी मानेंगे। ये हमारे लॉ के लिए कंपनी नहीं है, इस पर हमारा कंपनीज एक्ट लगेगा ही नहीं। Is this clear to everyone? अरे बनी कुछ बात? तो एक चौथे सवाल का जवाब।
कितने सवाल है सर, पहले ना आप ये बता दो सवाल कितने इस टॉपिक में है। चलो आखिरी है बेटा ये। चलो लेट सपोज बेटा एक कंपनी आ रही है, शायद नाम सुना होगा, नोकिया टेलीकम्युनिकेशंस लिमिटेड। सुना मैं नाम बेटा? जो नाम मैंने लिखा है नोकिया टेलीकम्युनिकेशंस लिमिटेड, ये कंपनी ओरिजिनली इनकॉर्पोरेटेड है बेटा फिनलैंड की। तो एक फिनलैंड बेस्ड कंपनी है, वहीं पर इसका इनकॉर्पोरेशन हुआ है। तो बेटा इसका इनकॉर्पोरेशन हमारे देश के कंपनीज एक्ट में हुआ है या फिनलैंड में कोई कंपनीज एक्ट होता होगा उसमें हुआ होगा? उसमें हुआ है। पर बेटा ये एक ऐसी कंपनी है जो बनी तो बाहर है, पर बेटा इंडिया के अंदर भी ये थोड़ा बहुत काम धंधा करती है। इसने इंडिया में ना अपना एक प्लेस ऑफ बिजनेस एस्टेब्लिश किया हुआ है। तो बेटा ये एक ऐसी कंपनी है जो बनी तो बाहर है पर उसने इंडिया में अपना एक प्लेस ऑफ बिजनेस खोला है। ऐसी कंपनी को हमारे लॉ में क्या नाम दिया जाता है? Foreign company. तो सबसे पहला सवाल बेटा, एक टर्म होती है कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया और एक टर्म होती है फॉरेन कंपनी। क्या दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया बेटा? कोई भी company incorporated outside India foreign company कब बनेगी? जब वो इंडिया में आकर अपना कोई भी प्लेस ऑफ बिजनेस ओपन करेगी। तो अगर प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है तो उसको नॉर्मली मैं क्या बोल दूंगा? Company incorporated outside India. पर अगर प्लेस ऑफ बिजनेस है तो उसको नाम क्या दे दूंगा? The bigger question for you is, is foreign company a company for the purpose of Companies Act 2013? क्या फॉरेन कंपनी कंपनी है? This is that one question जिसमें बहुत सारे सीए प्रोफेशनल्स भी फेल हो जाते हैं। मैं अपने कई बिग फोर के दोस्तों से सवाल पूछता हूं, उनके पास जवाब नहीं होता। बताओ जी, क्या फॉरेन कंपनी कंपनी है for the purpose of Companies Act? कितने बच्चे कहे sir foreign company is a company, foreign company is a company. कितने कहते सर नहीं, foreign company is not a company. कितने कहे सर दिल तो कह रहा है कंपनी है पर दिमाग कह रहा है कंपनी नहीं है। आपकी एज में ना दिल और दिमाग की फाइट चलेगी, I know, I understand. चलो जो बच्चे कह रहे सर फॉरेन कंपनी कंपनी है, उनका लॉजिक क्या है? कोई बच्चा बताना चाहे इस चीज के फेवर में? हाँ बताओ, किस वजह से आप कह रहे हो फॉरेन कंपनी कंपनी है? वो कह रहे सर इंडिया में रन कर रही है, बिजनेस कर रही है तो इसलिए कंपनी है। जो कह रहे हैं सर ये कंपनी नहीं है, उनका क्या रीजनिंग? हाँ जी, क्या रीजनिंग है आपकी? वो कह रहे सर हमारे लॉ के हिसाब से कंपनी उसे माना जा रहा है जो इंडिया के कंपनीज एक्ट में इंकॉर्पोरेटेड हो, और ये तो इंडिया के कंपनीज एक्ट में इंकॉर्पोरेटेड ही नहीं है, तो उस लॉजिक से तो ये कंपनी नहीं है। अब फॉरेन कंपनी है, पर सवाल ये क्या ये कंपनी है और क्या इस पर हमारा पूरे का पूरा Companies Act as it is लग रहा है? सवाल ये है। बताओ, ये टॉपिक तो शायद फाउंडेशन में भी था फॉरेन कंपनी का, तो बताओ फिर क्या हाल है भाई, सब बढ़िया? हाँ।
सवाल नहीं है मेरा सवाल ये क्या ये कंपनी है? या ऑपरेशन होंगे, ये होंगे होंगे नहीं, कंपनी है हाँ या ना? कितने बच्चे कहे सर है, कितने कहे सर नहीं ये कंपनी नहीं है। ध्यान रखना बेटा, इस foreign company a company for the purpose of Companies Act? The answer is, the answer is the foreign company हमारे लॉ के लिए कंपनी नहीं होती, क्योंकि हमारे लॉ के लिए कंपनी कौन है ये कहां डिफाइंड है? टू क्लॉज, और टू क्लॉज ट्वेंटी क्या कहते हैं जी, हमारे लॉ के लिए कंपनी मैं सिर्फ उसको मानूंगा जो इंडिया के लॉ में इनकॉर्पोरेटेड है। और क्या बेटा ये इंडिया के लॉ में इनकॉर्पोरेटेड है फिनलैंड के लिए? तो बेटा ये हमारे लॉ के लिए कंपनी नहीं है। और क्या इस पर हमारे कंपनीज एक्ट की सारी की सारी बातें एज it is applicable हो जाएंगी? नहीं। पर बेटा क्या इस पर हमारे कंपनीज एक्ट की कुछ कुछ बातें कुछ कुछ हद तक एप्लीकेबल होनी चाहिए? क्या बेटा इस पर हमें अपना पूरा, पूरा का पूरा companies act as it is लगाना बनता है या थोड़ा थोड़ा लगाना बनता है? थोड़ा थोड़ा क्यों? क्योंकि कंपनी बाहर के थोड़ा मोड़ा काम यहां पर कर रही है। तो बेटा क्या इस पर हमारा लॉ थोड़ा थोड़ा अप्लाई करता है? थोड़ा थोड़ा अप्लाई करेगा। और बेटा कितना कितना अप्लाई करेगा यही आपको सिखाएगा सेक्शन 379 से लेकर 393। तो ये जो नया चैप्टर है बेटा कंपनीज एक्ट का जो आपके सिलेबस में इंट्रोड्यूस हुआ है, ये आपको समझाता है कि एक फॉरेन कंपनी कंपनी तो नहीं है, पूरा कंपनीज एक्ट तो उस पर नहीं लगेगा, पर कितना कितना लगेगा, किस हद तक लगेगा, वो ये चैप्टर सिखाएगा। फॉर एग्जाम्पल बेटा ये चैप्टर क्या कहता होगा कि नोकिया तो अपनी दुनिया जहान के सारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स इंडिया में बनाकर रख, या जितना काम तो इंडिया में कर रही है एटलीस्ट उसके खाते इंडिया में बनाकर रख। जितना काम तो इंडिया में कर रही है उतने खाते तो इंडिया में बना। तो बेटा उस पर कितना कितना लॉ लगेगा ये चैप्टर आपको सिखाएगा। पर क्या ये कंपनी होगी? The answer is no. I hope the bifurcation is clear to everyone. तो बेटा that is why law maker ने कंपनी को ऐसे डिफाइन किया। और सुनाओ, अरे सब बढ़िया एकदम, मेरे को बड़ा मजा आता है पढ़ाने में। नहीं, नहीं, मुझे एक्चुअली मजा आता है मेरे को ऐसे पढ़ाने में ना, I enjoy it. हाँ बेटा, नोकिया इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है, हाँ तो देखना पड़ेगा वो कहाँ इनकॉर्पोरेट हुई है। अब सर ये कैसे देखे, ये कैसे पता चले? तो बड़ा बड़ा आसान है। चलो अगर बेटा एक कंपनी थी जियो जो नए कंपनीज एक्ट में बनी है, क्या इसका डेटा आपको एमसीए पर मिलता होगा? क्या एमसीए पर इनकॉर्पोरेट होगी? बिल्कुल। एयरटेल है जो बनी तो पुराने कंपनीज एक्ट में, पर क्या नए एक्ट के एमसीए की वेबसाइट पर इसका डेटा भी मिलता होगा? क्या चाइना लाइफ इंश्योरेंस का एमसीए की वेबसाइट पर दूर दूर तक कोई वजूद होगा? पर क्या नोकिया का थोड़ा मोड़ा वजूद होगा? चेक कर लेते हैं। तो बड़ा एमसीए की एक फैसिलिटी है जिसको हम कहते हैं एमसीए मास्टर डेटा, जहां पर आपको स्क्रीन लगी रहे अंदर, कोई दिक्कत नहीं है, जहां पर आपको काफी सारी कंपनीज की कुछ basic information free of cost MCA की वेबसाइट पर मिल जाती है। तो एमसीए की वेबसाइट पर अगर आप जाओगे, आप सब भी इस फैसिलिटी का इस्तेमाल कर सकते हो। किसी भी कंपनी की कुछ बेसिक जानकारी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बेसिस पर पब्लिकली अवेलेबल रहती है, कोई भी जाकर के वो जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकता है, जिसे हम कहते हैं एमसीए मास्टर डेटा। तो आप गूगल पर लिखिएगा एमसीए मास्टर डेटा, पहला लिंक आएगा उस पर क्लिक करना। यहाँ एक कैप्चा मांगता रहता है, कह रहे हैं जी रोबोट तो नहीं हो, कितना हो जाएगा बेटा? 76 प्लस 39, पूरे मैथ्स का इस्तेमाल करवा देंगे। कितना हो गया था? चलो बेटा पहला एग्जाम्पल हमने कौन सी कंपनी का लिया था? जियो, जियो टेली लिख दिया। चलो मैंने फिर से कह रहे जी फिर से टोटल करके बताओ। तो बेटा यहाँ सॉरी जियो टेलीकॉम लिख देता हूँ, एग्जैक्टली वही कंपनी खोल लेते हैं। फिर से कह रहे फिर से टोटल करके बताओ। अरे आई नहीं, चलो जियो ही लिख देते हैं, फिर से टोटल करके बताओ। चलो तो भैया Jio, let's suppose Jio digital fibre, ये वाली कंपनी का डेटा मैं खोल देता हूँ। वैसे तो जियो नाम से दुनिया भर की कंपनी है, this is the main company Jio group की। इसको ओपन करते हैं, अरे फिर से बताओ भाई भाई भाई। चलो जी, तो बेटा ये Jio digital fibre private limited करके एक कंपनी है। बेटा ये कंपनी इनकॉर्पोरेट कौन से साल में हुई है? 2018 में। It was incorporated on 17th of December 2018। कौन से कंपनीज एक्ट में बनी होगी? कंपनीज एक्ट 2013 में इसका इनकॉर्पोरेशन हुआ। और क्या बेटा इसका सारा डेटा एमसीए पर आपको अवेलेबल मिलेगा? बिल्कुल, ये इसका सिन नंबर आ रहा है, कंपनी का नाम आ रहा है, अहमदाबाद में इसका आरओसी है, that is Gujarat की कंपनी है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, date of incorporation, email ID, registered office का एड्रेस, लिमिटेड बाय शेयर है, नॉन गवर्नमेंट प्राइवेट कंपनी है। ये छोटी सी इसकी ऑथराइज कैपिटल है, ये छोटी सी इसकी पेड अप कैपिटल है। पिछली एजीएम इसने इस दिन करी थी 15 सितंबर को, पिछले खाते इसने आरओसी के पास 31 मार्च तक के फाइल कर रखे हैं। बस ये बेसिक सी जानकारी, ये थोड़े से लोन्स हैं जो इसने आज तक रेज किए हैं अपने एसेट की सिक्योरिटी देकर, बस। तो ये चार्ज है जो इसने आज तक अपने एसेट पर क्रिएट किया है, इंडेक्स ऑफ चार्ज। चार्ज समझ गए होंगे, आज ही सीखा है। ये बेटा इसके कुछ डायरेक्टर्स है, कुछ सिग्नेटरीज है जो यहाँ पर आ रहे हैं, तो ये कुछ डिटेल्स आपको मिल गई। थोड़ा इस कंपनी का तो डेटा यहाँ पर अवेलेबल है, मतलब एमसीए में बनी है और एमसीए पर पूरा डेटा है, कंपनी है, कंपनी का सारा डेटा आपको मिल गया। अगला बेटा दूसरी कंपनी का एग्जांपल हमने कौन सा लिया था? भारती एयरटेल। चलो उसका भी डेटा देख लेते हैं, एमसीए मास्टर डेटा। अरे यार thank you, नहीं नहीं कई बार होता है बेसिक मैथ्स ही गलत हो जाता है। भारती एयरटेल, अरे यार ये बच्चे इसको मजा आ रहा है <laughs> छोड़ो तो, हाँ टोटल कर रहे हैं बढ़िया। चले तो बड़ा ये Bharti Airtel limited, Airtel group की एक कंपनी आ गई। अरे यार चलो हाँ तो बेटा क्या इसका भी डेटा आपको यहां पर अवेलेबल मिल रहा है? मिल रहा है बेटा। अरे यार इतना क्या रोबोट से डर लगता है भाई। तो बेटा भारती एयरटेल आ गई, ये कंपनी कब इनकॉर्पोरेट हुई थी? उन्नीस सौ पिचानवे में, पुराने कंपनीज एक्ट में बनी थी, पर under the new companies act MCA पर इसका सारा डेटा अवेलेबल है। बिल्कुल ये नए कंपनीज एक्ट की कंपनी है, इस पर नया कंपनीज एक्ट अप्लाई, सॉरी पुराने कंपनीज एक्ट की कंपनी है पर नया कंपनीज एक्ट इस पर भी अप्लाई कर जाएगा। ये इसका आरओसी आ गया, registration number, limited by share, non government company, ये इसकी छोटी सी ऑथराइज कैपिटल आ गई, ये इसकी छोटी सी पेड अप कैपिटल आ गई, इस दिन इसकी एजीएम हुई थी, ये एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सारे डिटेल्स यहां पर अवेलेबल है। तीसरा एग्जाम्पल बेटा किसका लिया था? चाइना लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। बेटा उस कंपनी का नाम यहां पर लिखकर देख लेना, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। Thank you, thank you once again. तो बेटा नो रिजल्ट्स फाउंड, कोई डेटा, कोई वजूद इसका एमसीए की वेबसाइट पर है ही नहीं, because बाहर की कंपनियां बाहर बैठे काम कर रही है, इंडिया से कोई लेना देना नहीं, तो एमसीए पोर्टल पर ये अपनी कोई फाइलिंग नहीं करती। पर बेटा एक लास्ट कंपनी और आ गई थी, नोकिया, नोकिया टेलीकम्युनिकेशन। चलो अरे यार चलो ये आ गया बेटा नोकिया टेलीकम्युनिकेशन। इसको बेटा अगर आप ओपन करके देखो, अरे यार चलो हाँ हाथ सीख गए। तो बेटा ये आ गया नोकिया टेलीकम्युनिकेशन। अगर आप देखोगे बेटा इसका जो सिन नंबर है ना बड़ा यूनिक सा है। बाकी कंपनीज का जो सिन नंबर होता है बेटा वो 21 डिजिट्स का अल्फा न्यूमेरिक नंबर होता है जो इंडिया के कंपनीज एक्ट में इनकॉर्पोरेटेड है, पर इसका जो सिन नंबर है वो यूनिक सा है क्योंकि ये इंडिया के लॉ में बनी ही नहीं, ये बाहर की कंपनी है, इंडिया में बस जब काम धंधा करने आती है तो हमारा लॉ कहता है जी कुछ बेसिक कंप्लायंसेस करने हैं, तो एफ से ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? फॉरेन कंपनी। तो एक फॉरेन कंपनी जिसकी लिमिटेड प्रेजेंस है, बनी कहां पर है? फिनलैंड, बस इंडिया में आकर काम कर रही है, पर क्या हमारा थोड़ा थोड़ा कंपनीज एक्ट अप्लाई करेगा? थोड़ा बढ़िया बात क्या है, इंडिया में इसका प्लेस ऑफ बिजनेस कहां है? ये सीपी में बेटा जो ली मेरिडियन 5 स्टार होटल है वहां इन्होंने वहां का एक कमरा बुक करा रखा है जी, ये हमारा रजिस्टर्ड ऑफिस है, यहाँ पर कोई काम वाम करना, कोई कम्युनिकेशन यहाँ कर देना। तो बेटा ये इनका इंडिया का प्लेस ऑफ बिजनेस है। तो ये फॉरेन कंपनी है, ये कंपनी तो नहीं है पर इसको कुछ कुछ हद तक अपना कंपनीज एक्ट कंप्लाई करना पड़ेगा। कितना वो चैप्टर नंबर 11 आपको समझाएगा। I hope बेटा ये बेसिक बाइफर्केशन आपको समझ में आ गया हो। अरे बनी कुछ बात, इज दिस क्लियर? चलिए जी, तो बेटा ये आपका मीनिंग आ जाता है ऑफ द टर्म कंपनी। अगर ये टॉपिक सही से आपको एक्चुअली में समझ में आया है तो बेटा अब थोड़ा सा एडवांस सवाल पूछने वाला हूं, ध्यान से आंसर करिएगा। बेटा लेट सपोज एक कंपनी है, कंपनी का नाम आ रहा है, नाम सुनाओ शायद आपने नहीं, शायद ना सुनाओ, अवंती फीड्स, सुना हुआ नाम कभी?
बेटा लिस्टेड कंपनी है, इंडिया की ही कंपनी है, इंडिया में ही इंकॉर्पोरेटेड है, लिस्टेड है, और क्या काम करती है बेटा ये? आपका काम करती है ये केकड़ों वेकड़ों का, जो आपका सी फूड होता है ना, उसको एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना, ये इनका काम है। केकड़े समुद्र में जाते हैं, पकड़ करके लाते हैं, इंडिया में भी सेल करते हैं, बाहर भी सेल करते हैं। तो ये इनका बेसिक बिजनेस है। लिस्टेड कंपनी है फूड ग्रेड इंडस्ट्री के अंदर, लिस्टेड है कंपनी भी। तो बेटा आज अवंती फीड्स है, ये एक ऐसे बिजनेस में है जहां पर ये इंडिया में भी बिजनेस कर रही है, पर इसने बेटा अपनी कुछ ब्रांचेस या place of business outside India भी ओपन कर रखा है। बनी इंडिया में है पर काम दुनिया जहान में हर जगह कर रही है। ये क्या है? कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया या कंपनी? क्या इस पर हमारा कंपनीज एक्ट लगेगा? बिल्कुल लगेगा, पर कितना लगेगा? जितना काम सिर्फ इंडिया में कर रही है उतने के लिए या सारे के लिए? सारे। The moment हमारे कंपनीज एक्ट में इंकॉर्पोरेट हो गए तब तो आपको हमारे कंपनीज एक्ट की सारी बातें माननी पड़ेंगी, चाहे आप इंडिया में काम करो चाहे बाहर, उससे हमें फर्क नहीं पड़ता, फिर तो आप पर पूरे का पूरा कंपनीज एक्ट लगेगा ही लगेगा। Is this clear? बेटा एक और कंपनी आ रही है, कंपनी का नाम है let's suppose Vodafone, सुना होगा नाम वोडाफोन। बेटा ओरिजिनली कंपनी है नीदरलैंड्स की, तो ये नीदरलैंड बेस्ड कंपनी है, डच ग्रुप है। आज वोडाफोन को बेटा इंडिया में काम करना था, इंडिया के टेलीकॉम स्पेस में एंटर करना था। वोडाफोन के पास दो चॉइस थी। Let's suppose बेटा ये वोडाफोन एक कंपनी जो ओरिजिनली उसका नाम है वोडाफोन इंटरनेशनल बीवी, किसी भी कंपनी के नाम के एंड में अगर बीवी वर्ड आ जाए समझ जाना वो नीदरलैंड्स की कंपनी है। तो वोडाफोन इंटरनेशनल बीवी, इसे इंडिया में आकर टेलीकॉम स्पेस में काम करना था। इसके पास थी दो चॉइस, या तो बेटा ये यहां पर आकर अपना एक प्लेस ऑफ बिजनेस या अपना एक ब्रांच ओपन कर सकता था। बेटा अगर वो ब्रांच ओपन करता, वो वोडाफोन से अलग है या वोडाफोन का ही एक पार्ट है? क्योंकि बेटा ब्रांच अलग होती है, हमारा ही एक अंग होता है, हमारा एक अंग, उसकी कोई सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होती। अगर बेटा ये इंडिया में ब्रांच ओपन करके बिजनेस कर रही होती तो इसी कंपनी को आप कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया बोलते हैं या फॉरेन कंपनी बोलते हैं? फॉरेन कंपनी। पर बेटा वोडाफोन ने इंडिया में ना अपनी ब्रांच ओपन नहीं करी। सवाल जो है बड़े ध्यान से समझना, इसने इंडिया में ओपन करी अपनी सब्सिडरी वोडा इंडिया लिमिटेड। नाम मैं चेंज कर रहा हूं, let's suppose company का नाम है वोडा इंडिया लिमिटेड। इसने इंडिया में अपनी एक सब्सिडरी ओपन करी है। The question for you is Voda India Limited का स्टेटस क्या है? वो फॉरेन कंपनी है, कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया है, या हमारे लॉ की एक कंपनी है? कितने बच्चे कह रहे सर ये कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया है? कितने कह रहे सर ये फॉरेन कंपनी है? कितने कह रहे नहीं सर ये हमारे कंपनीज एक्ट की ही कंपनी है। ध्यान रखना बेटा, ये हमारे कंपनीज एक्ट की ही कंपनी है, क्योंकि इसका इनकॉर्पोरेशन नीदरलैंड्स में हुआ है या इंडिया के कंपनीज एक्ट में हुआ है? इंडिया के कंपनीज एक्ट में। और इस पर हमारा कंपनीज एक्ट सेलेक्टिवली लगेगा या सारा का सारा लगेगा? सारा का सारा, because ये यहां पर इनकॉर्पोरेट है, बस ये एक ऐसी कंपनी है जिसका शेयर होल्डर कहां बैठा है? नीदरलैंड्स में। और बेटा होल्डिंग और सब्सिडरी कंपनी सेम होती है या अलग अलग होती है?
अलग अलग। दोनों की क्या होती है? सेपरेट लीगल एंटिटी। तो ये वाली कंपनी तो आपकी कंपनी है, इस पर पूरा कंपनीज एक्ट लगेगा। और अगर बेटा वोडाफोन ने इंडिया में अलग से कोई प्लेस ऑफ बिजनेस ओपन नहीं कर रखा तो वो क्या हो जाएगी आपकी कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया। और प्लेस ऑफ बिजनेस भी खोल ले तो क्या बन जाएगी आपकी फॉरेन कंपनी। बेटा कुछ डिफरेंसेस समझ में आ रहे हैं? हाँ जी बेटा, तो देखना पड़ेगा मर्जर किसका किसमें हुआ। आपने ऊपर वाली कंपनी को नीचे वाले में मर्ज किया तो ऊपर वाली कंपनी का वजूद खत्म, सिर्फ नीचे वाली कंपनी बचेगी, उस पर कंपनीज एक्ट लगेगा। आपने नीचे वाली कंपनी को ऊपर वाले में मर्ज कर दिया तो नीचे वाले का वजूद खत्म, ऊपर वाले में जाकर मिल गई। अब अगर इंडिया में काम कर रही होगी तो फॉरेन कंपनी बन जाएगी, नहीं कर रही होगी तो इनकॉर्पोरेट आउटसाइड। तो डिपेंड वो करेगा मर्जर आप किसका किसमें करा रहे हो। अरे बनी कुछ बात? हाँ जी बेटा, तो क्या हो गया? तो क्या हो गया? हिंदुस्तान यूनिलीवर नाम सुना है? कहाँ इनकॉर्पोरेटेड है? इंडिया में। इंडिया की कंपनी है, पर उसकी होल्डिंग कंपनी बेटा यूके की है, ओरिजिनली यूके ग्रुप है, पर इंडिया में सब्सिडरी खोलकर काम कर रहा है। फ्लिपकार्ट बेटा अल्टीमेटली सिंगापुर से पैसा रूट होकर आ रहा है। तो इसलिए जब आप एक नाम सुनते हैं ना, फॉर एग्जांपल आपने नाम सुन लिया अमेजॉन, आपको लग रहा है अमेजॉन जो यूएसए में इंकॉर्पोरेटेड है वही इंडिया में काम कर रही है। ऐसा नहीं होता बेटा, वो ग्रुप किस तरीके से आकर इंडिया में काम करेगा, ब्रांच खोलकर, सब्सिडरी खोलकर, हर किसी का तरीका अलग अलग होता है, हर किसी का ग्रुप स्ट्रक्चर अलग होता है। तो एज अ प्रोफेशनल आप वो ग्रुप स्ट्रक्चर देखने के बाद ही एडवाइस कर पाते हो। और जी उसको ब्रांच खोलनी चाहिए, सब्सिडरी खोलनी चाहिए, ये एडवाइस भी इंडिया में कौन बैठकर उसे देगा? सीए। वो एक सीए के पास आएंगे, पूछेंगे जी बताओ अगर मैं ब्रांच खोलूंगा तो उसके क्या रिपरकशन है, सब्सिडरी खोलकर काम करूंगा उसके क्या रिपरकशन है, किसमें कंपनीज एक्ट में आसानी है, किसके अंदर इनकम टैक्स में दिक्कतें हैं। तो ये सारा एडवाइस हम उसे कर कर देते हैं। फिर कहते हैं जी आप इस तरीके से इंडिया में आकर बिजनेस करो, ब्रांच खोलने से ये नफा नुकसान है, सब्सिडरी खोलने से ये नफा नुकसान है। तो बेटा ये सारा एनालिसिस हमारा होता है, ठीक। पर ये बेसिक पॉइंट्स जो मैंने आपको समझाने की कोशिश करी, I hope this is clear to everyone. अरे बनी कुछ बात? तो लास्ट बार प्लीज रिपीट कर देंगे, what do you mean by company? Company means अरे company means a company incorporated under this act या फिर प्रीवियस कंपनी लॉ। और बेटा लॉ मेकर ने इतनी फैसिनेटिंग डेफिनेशन इसलिए दी है क्योंकि वो आपको समझाना चाह रहे हैं कि ये कानून कौन कौन सी कंपनीज पर लगेगा। और बेटा सेम चीज उन्होंने फिर से क्लैरिफाई करके सेक्शन वन में भी आपको बता रखी है कि हम नई पुरानी सारी कंपनीज पर लगते हैं। Is this clear to everyone? बेटा हमारे पास दो चॉइस है, जैसा आप लोग कहें, या तो जो मैंने पढ़ाया है इसकी नोटिंग कर ले, जबकि मुझे पता है कुछ बच्चों के पास अभी किताबें नहीं होंगी तो नोटिंग में दिक्कत आ सकती है। दूसरा है थोड़ा सा सेक्शन वन की इंटरप्रिटेशन कर ले, बताओ जैसे को नोटिंग भी कर सकते हैं, जो नोटिंग मैं करवाऊंगा बाद में आप अपनी मेन बुक में फेयर कर कर लिख सकते हो, जैसे तुम्हारी सलाह, या आगे पढ़ सकते हैं। कितने बच्चे का सर नोटिंग करा दो, कितने नहीं सर इंटरप्रिटेशन कर दो, कितने सर कुछ मत कराओ सर, छुट्टी कर दो।
चलो एक दो डाउट आए जनकपुरी से, वो डाउट मैं ले लेता हूँ। सर लैंड रोवर और जैगवार तो बाहर की कंपनी है, पर टेक ओवर टाटा ने कर लिया, इंडिया के हिसाब से रजिस्ट्रेशन अलग से फॉरेन कंपनी के अंदर करवाना है। चलो एक और सवाल आया, चलो गुड क्वेश्चन, ध्यान से आंसर करना बेटा, ध्यान से आंसर करेगा सवाल। अरे क्या हो गया, खुद ही छुट्टी कर ली क्या? अच्छा okay okay, all the best. चलो अच्छा सवाल है बेटा, बड़े ध्यान से समझना। एक कंपनी है बेटा, let's suppose Tata Motors, आप सबने नाम सुन रखा होगा बेटा, इंडियन कंपनी है, लिस्टेड कंपनी है, इंडिया के ही कंपनीज एक्ट में बनी है, बस पुराने कंपनीज एक्ट में बनी थी, पर क्या इस पर नया कंपनीज एक्ट पूरा का पूरा अप्लाई करता होगा? बेटा ये अपनी गाड़ियां चाहे इंडिया में बेचे चाहे बाहर बेचे, क्या उससे कोई फर्क पड़ता है? या इस पर पूरा कंपनीज एक्ट लगेगा ही लगेगा, लगेगा लगेगा बेटा, आप बिजनेस कहां कर रहे हो फर्क नहीं है। Let's suppose बेटा बाहर की कंपनी है जिसका नाम है जेएलआर यूके, यूके की कंपनी है, यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम, उत्तराखंड नहीं है, यूनाइटेड किंगडम। तो बेटा जेएलआर यूके, तो यूनाइटेड किंगडम में एक कंपनी है जिसका नाम है जैगवार एंड लैंड रोवर। आज टाटा मोटर्स का मन कर गया, बाहर की कंपनी है, बाहर ही इंकॉर्पोरेटेड है, और let's suppose बेटा अभी तक बाहर ही काम कर रही है, इंडिया से कोई लेना देना इसका था ही नहीं। तो अभी तक बेटा जैगवार लैंड रोवर का स्टेटस क्या है? कंपनी इंकॉर्पोरेटेड। क्या हमारे लॉ के लिए कंपनी है? क्या हमारा लॉ लग रहा है? और यही कंपनी बेटा अगर इंडिया में भी अपनी ब्रांच खोलकर यहां पे भी शोरूम्स के थ्रू गाड़ियां बेच रही होती तो इसी कंपनी को क्या बोलने लग जाते? फॉरेन। फिर क्या कंपनी बन जाती? पर क्या कंपनी से थोड़ा थोड़ा लगने लग जाता? यस, वो हो जाता। आज बेटा टाटा मोटर्स का मन हुआ कि मेरे को इस कंपनी को खरीदना है, तो टाटा मोटर ने बेटा इस कंपनी के जितने भी शेयर होल्डर्स थे उनसे उनके शेयर्स खरीद लिए और इस पर पूरा कंट्रोल एक्वायर करके इसको क्या बना लिया? अपनी सब्सिडरी। तो बेटा टाटा मोटर्स आ रही है और आज उसकी एक सब्सिडरी आ गई जेएलआर यूके। आपको यह बताना है बेटा इस एक्विजिशन की वजह से क्या टाटा मोटर्स के स्टेटस पर कोई भी फर्क पड़ेगा? वो नॉर्मल कंपनी रहेगी। और क्या इस एक्विजिशन की वजह से जेएलआर यूके के स्टेटस पर कोई भी फर्क पड़ेगा? उस पर भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि बेटा सिर्फ शेयर खरीदने की वजह से क्या वो इंडियन कंपनी बन जाएगी? इनकॉर्पोरेटेड तो बाहर हुई है, तो क्या रहेगी? कंपनी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, और वो भी अगर इंडिया में बिजनेस करती रहेगी तो क्या कहला जाएगी? Foreign company. तो सिर्फ शेयर खरीदने की वजह से बेटा वो कंपनी इंडियन कंपनी नहीं बन जाएगी। ध्यान रखना, सिर्फ इंडियन कंपनी का कंट्रोल उसके ऊपर आया है। अरे बनी कुछ बात? तो जनकपुरी I hope जिसका भी डाउट था, I hope I made myself clear. Sir branch मतलब क्या होता है बेसिकली? फॉर एग्जाम्पल बेटा आप यहां पर क्लास कर रहे हो आईजीपी लक्ष्मी नगर में बैठकर, आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड एक प्राइवेट कंपनी है, लक्ष्मी नगर बेटा उसकी एक ब्रांच है क्योंकि उसका हेड ऑफिस कहां है या रजिस्टर्ड ऑफिस कहां है? जनकपुरी। पर यहां पर जो क्लासेस हो रही है बेटा, क्या आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड इस क्लास का रेवेन्यू अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिपोर्ट करेगी, या ये आईजीपी लक्ष्मी नगर नाम की एक अलग से कंपनी खुली हुई है और ये एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, आईजीपी का एक पार्ट है? लाइकवाइज बेटा जो आईजीपी रोहिणी है वो एक अलग से कोई एंटिटी खोलकर उसमें काम किया जा रहा है या इसी का एक हिस्सा है? इसी का एक हिस्सा है। तो ये सब क्या है हमारी ब्रांचेस की, हमने अपना हेड ऑफिस एक जगह बनाया हुआ है, अलग अलग ब्रांचेस के थ्रू हम अपना बिजनेस कर रहे हैं, साल के एंड में देख लेंगे टोटल हमने कितना कमाया। तो बेटा ये होती है आपकी ब्रांच, that is branch की क्या अपनी कोई सेपरेट लीगल एंटिटी या कोई वजूद होता है? होता ही नहीं। अरे बनी कुछ बात? हाँ जी बेटा।
फ्रेंचाइजी देना ब्रांच होता है, डिपेंड करता है बेटा आप फ्रेंचाइजी का मॉडल कैसा अपना रहे हो। फ्रेंचाइजी जनरली एक तरीके का जॉइंट वेंचर होता है हमारे और किसी फ्रेंचाइजी के बीच में, तो यस बन सकता है बिल्कुल ब्रांच। और सुनाओ, बनी कुछ बात? चलिए बेटा, तो दिस इज ऑल अबाउट आपका meaning of the term company. तो बेटा कंपनी की बातें यहां पर आपके समाप्त हुई। चलिए आगे कुछ पढ़ाने का समय तो नहीं है, इसी की एक छोटी सी नोटिंग कर लें। बुक नहीं है, कर लो यार, बुक में लिख लेना बाद में, एक ही दिन एक ही छोटी सी नोटिंग की सवाल है, एक पेज की नोटिंग है। अभी हमारे पास तेरह मिनट है, ऐसे मैं क्लास जल्दी ओवर करूंगा, अच्छा लगेगा? <laughs> छोटी सी नोटिंग कर लो, माना करो। अरे मान जाओ, अरे मान जाओ, मेरे लिए इतना सा नहीं कर सकते। लिख लेना दोबारा से एक बार मेन बुक में। समझ नहीं आ रहा मैं अच्छा इंसान बनूं और मेरा दिल पिघल जाए, या मैं एक स्ट्रिक्ट टीचर हो गया। लिखो भाई, बच्चा कह रहा sir please explain the example of Tata Motors again. ऐसे अब मेरे को ना जब डाउट आता है शक हो रहा है, ये डाउट जेन्युइनली आया है जबरदस्ती टाइम किल करने के लिए आया है। चलो अब टीचर हूं बेटा, अपनी जिम्मेवारी तो पूरी करनी पड़ेगी। तो बेटा जो टाटा मोटर्स का एग्जाम्पल हमने लिया था उसमें हमने यही जाना था कि टाटा मोटर्स लिमिटेड इंडिया की कंपनी है, इंडिया के कंपनीज एक्ट में बनी है, ये बिल्कुल एक कंपनी रहेगी और इस पर हमारा पूरा का पूरा companies act as it is applicable रहने वाला है। पर आज अगर टाटा मोटर्स बाहर की एक कंपनी है जेएलआर यूके, अभी तक भूल जाओ कि जेएलआर यूके में टाटा ने कुछ स्टेक खरीदा। अगर आज के दिन कोई आपसे पूछे कि जी जेएलआर यूके का स्टेटस क्या है, तो आप कहोगे जी अगर इंडिया में कोई बिजनेस नहीं करती तो कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया है, और अगर इंडिया में बिजनेस करे तो उसको हम फॉरेन कंपनी का टैग दे देंगे। आज अगर टाटा इस कंपनी के शेयर्स खरीद के लेट सपोज इसको अपनी सब्सिडरी भी बना लेता है, तो उससे क्या इस कंपनी के स्टेटस पर कोई भी इंपैक्ट पड़ेगा? The answer is no. ये तब भी या तो कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया ही रहेगी और अलग से इंडिया में काम कर रही है तो फॉरेन कंपनी रहेगी। टाटा मोटर्स के शेयर खरीद लेने से उस कंपनी के स्टेटस में कोई भी अंतर नहीं आता। लाइकवाइज टाटा मोटर्स के स्टेटस में भी कोई भी अंतर नहीं आएगा। सर सर्विस वाली कंपनी के केस में अगर कोई बाहर की कंपनी इंडिया में, चलो एक और सवाल अपने लॉजिक से आंसर करना बेटा। Let suppose एक कंपनी है अमेजॉन, अमेजॉन इनकॉर्पोरेशन बेटा ओरिजिनली कहां की कंपनी है? यूएस से। यूएसए में बेटा सिएटल में इसका हेड ऑफिस है। सिएटल वाज the place जहां पर जेफ बेजोस ने अपनी गैरेज के अंदर से अमेजॉन की स्टार्टिंग करी थी। तो उनका घर का जो गराज था वहां पर उन्होंने अमेजॉन की शुरुआत करी थी और आज एक बहुत लंबा चौड़ा ऑफिस सिएटल में उनकी कंपनी का है। टॉप नॉच कंपनी वर्ल्ड की टॉप नॉच कंपनी में अमेजॉन का नाम शुमार है। And Amazon has made him, एक टाइम पर वो वर्ल्ड के रिचेस्ट भी रह चुके थे, इस लेवल पर वो अमेजॉन को ले गए थे। तो बेटा अमेजॉन इनकॉर्पोरेशन आज यूएसए की कंपनी है। आज वो कह रही जी मैं इंडिया में आकर इंडिया के लोगों को भी ये एग्रीगेटर ई कॉमर्स ऑपरेटर का या ई कॉमर्स एग्रीगेटर की सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहती हूँ। बाहर की कंपनी बेटा इंडिया आ रही है, सीए साहब ये बताओ, वो पूछ रही जी इंडिया आने के लिए मेरे पास चॉइस क्या क्या है, क्या मैं इंडिया आकर अपनी सब्सिडरी खोल के उस सब्सिडरी के थ्रू मैं इंडिया में काम कर सकती हूँ?
पर क्या मेरे को इंडिया में सब्सिडरी खोलना जरूरी है? मैं बाहर बैठे बैठे सिर्फ ब्रांच के थ्रू भी काम कर सकती हूँ। वो कह रही जी मेरे को इंडिया में ना अलग से कंपनी नहीं खोलनी, मेरे बाहर ही रहना है, एक ही कंपनी है, मेरा सारा रेवेन्यू उसी कंपनी में मैं चाहती हूँ रिपोर्ट हो, मुझे नहीं चाहिए कि मेरी सब्सिडरी में रेवेन्यू रिपोर्ट हो, नहीं, सारा रेवेन्यू एक ही जगह रिपोर्ट होना चाहिए, तो इसलिए मैं बाहर रहकर ही काम करूंगी, तो मैं इंडिया में ब्रांच खोलूंगी। पर वो कह रही जी देखो मेरी ब्रांच खोलने का कोई फायदा तो है नहीं, मैं कोई दुकान शॉप लेकर के खोलूं और वहां बैठकर काम करूं, मेरा काम ऐसा है ही नहीं, मेरा सारा काम तो किससे होता है, मेरी वेबसाइट से। तो मेरी जो वेबसाइट है वो यूएसए में भी इस्तेमाल होती है और वही वेबसाइट अब इंडिया में भी मैं लॉन्च करूंगा और इंडिया के लोगों को भी इस्तेमाल करूंगा। बस डिफरेंस इतना है, यूएसए में मेरी वेबसाइट का डोमेन चलता है अमेज़न डॉट कॉम, इंडिया में डोमेन चल जाएगा अमेज़न डॉट इन। तो मेरे नाम में वेबसाइट चलेगी, डोमेन नेम थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा, वेबसाइट मेरी ही है, बाहर की कंपनी है, और बेटा इस वेबसाइट से वो इंडिया में लोगों को ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रही है। सवाल उठता है बेटा क्या इस वजह से आप इसे हमारे कंपनीज एक्ट की कंपनी बोलोगे? क्या ये कंपनी इंकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया तो डेफिनेटली है, है, पर बेटा क्या इसका इंडिया में प्लेस ऑफ बिजनेस प्रेजेंट माना जाए? क्योंकि अगर है तो ये फॉरेन कंपनी भी है, वरना सिर्फ एक नॉर्मल कंपनी इंकॉर्पोरेटेड। क्या लगता है बेटा क्या इसे फॉरेन कंपनी का दर्जा मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? क्यों मिलना चाहिए? क्योंकि बेटा क्या काम धंधा इंडिया में कर रही है? क्या हमारा कंपनीज एक्ट इसे कुछ हद तक कंट्रोल करे, ऐसा होना चाहिए? यस। इसलिए बेटा जब आप फॉरेन कंपनी की डेफिनेशन पढ़ रखी होगी या दोबारा से पढ़ोगे, वहां पर आप एक बात क्या सीखोगे, प्लेस ऑफ बिजनेस आपका फिजिकल भी हो सकता है एंड प्लेस ऑफ बिजनेस आपका इलेक्ट्रॉनिक मोड के जरिए भी हो सकता है। तो अगर आप इलेक्ट्रॉनिकली भी काम कर रहे हो वो भी आपका प्लेस ऑफ बिजनेस पे कंसीडर करेगा। चलिए बेटा आज की क्लास फिर यहीं पर समाप्त करते हैं, नोटिंग अगली क्लास में कर लेंगे। I know book आपके पास नहीं है, मंडे डेफिनेटली बुक लाइएगा क्योंकि फिर हमें अपनी नोटिंग और आगे की पढ़ाई स्टार्ट करनी रहेगी। चलिए गाइस। हाँ जी आयुष, टाटा पे यूके का कंपनीज एक्ट लगेगा नहीं बेटा, वो यूके का कंपनीज एक्ट बताएगा मोस्ट प्रोबेबली यस। तो, तो उसके लिए आपको यूके का कंपनीज एक्ट पढ़ना पड़ेगा। सर फॉरेन कंपनी की सब्सिडरी इंडिया में किस नाम से जानी जाएगी? बेटा जो भी नामकरण वो करेगी और वो एक नॉर्मल कंपनी ही रहेगी। तो अगर इंडिया में आप कंपनी खोलते हो, इंडियन कंपनीज एक्ट में अगर बन गई तो वो कंपनी है। प्रतीक डोंट वरी, उसके लिए आपकी कॉम्पैक्ट बुक तैयार हो चुकी है सीए फाइनल की, उसकी बड़ी जल्दी अनाउंसमेंट आ जाएगी। आज वही बुक मैंने रेडी करी है। बेटा ये करना संभव नहीं होता बेटा, आपको एक अलग से कंपनी खोलनी पड़ती है। शिवांशु मर्जर वाला केस छोड़ो भाई, अब क्या उसने कहा था सर मर्जर होगा तो क्या होगा? मैंने कहा बेटा वोडाफोन नीदरलैंड्स वाली कंपनी है और उसकी सब्सिडरी वोडाफोन इंडिया है, तो आज आप किसका मर्जर किसके साथ करते हो उस पर आंसर डिपेंडेंट है। फॉर एग्जांपल आपने इस कंपनी को नीचे वाली कंपनी में मर्ज कर दिया तो बेटा इस कंपनी का वजूद फिर खत्म हो जाएगा और एग्जिस्टेंस में सिर्फ ये कंपनी है जो हमारे लॉ के लिए कंपनी है, कंपनीज एक्ट लगेगा। पर अगर आप नीचे वाली कंपनी को ऊपर वाली कंपनी के साथ मर्ज करते हो तो ऐसे केस में बेटा नीचे वाली कंपनी का वजूद खत्म हो जाएगा, सिर्फ ऊपर वाली कंपनी यहां पर बच जाएगी। तो मर्जर से उनके स्टेटस पे ऐसे कोई डिफरेंस नहीं आएगा।
रुद्र बुक्स डिस्पैच हो चुकी होंगी बेटा, जब भी आपने ऑर्डर प्लेस किया उस पर डिपेंड करता है, जैसे आपका ऑर्डर प्लेस होता है within three four days generally आपके पास बुक पहुंच जाएंगे। Vansh, for the purpose of Companies Act, merger and amalgamation means the same thing. Accounts के लिए एक छोटा सा डिफरेंस जरूर होता है। अकाउंट्स में आप मर्जर उसे कहते हो जब ए लिमिटेड जाकर के बी लिमिटेड में मिल जाती है, दिस इज मर्जर। और जब ए लिमिटेड और बी लिमिटेड मिल करके एक नई कंपनी सी लिमिटेड बनाती है, इसको अमलगमेशन बोल देते हैं। बाकी कंपनीज एक्ट के लिए दोनों सेम है, कंपनीज एक्ट में कोई बाइफर्केशन ऐसा नहीं है। यूनिवर्स वो चीज करना पॉसिबल है बेटा, बट ऐसे ही नहीं, आपको यहां की कंपनी बंद करनी होगी, वहां एक नई कंपनी खोलनी पड़ेगी। बेटा प्रोविजन हम बोलते हैं लॉ के प्रावधानों को, जितने भी आप ये सेक्शन सब सेक्शन पढ़ रहे हो, these are the provisions of a law. Proviso क्या होता है जब आएगा मैं आपको समझा दूंगा। सर रैंक के लिए अलग से क्या करना पड़ेगा, सबसे ज्यादा डेडिकेशन दिखानी पड़ेगी, शुरुआत से ही कंटिन्यूस रहना पड़ेगा, लगातार मेहनत करनी पड़ेगी, और लगातार मेहनत करते चलोगे तो रैंक अपने आप आ जाएगी बेटा। तो there is no secret sauce, बस जो पढ़ाई के बेसिक्स है उनको तरीके से चलाते चलना है, बिकॉज अभी जर्नी की शुरुआत है, मोटिवेशन हाई रहता है, धीरे धीरे वो मोटिवेशन लैक होगा, तो इसलिए वो बस मोटिवेशन बनाए रखना, कंसिस्टेंटली पढ़ते चलना। प्रणव, क्लासेस का स्केड्यूल आपकी गूगल ड्राइव या उस पर ही आ जाएगा, बाकी स्केड्यूल तो क्या है सर आपको पैरेलली पता चलता ही रहेगा। सर जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल होते हैं वैसे इंडिया में बहुत सारे एक्ट हैं, वो सब एक साथ कहीं लिखे हुए हैं या सब अलग अलग जगह पे हैं? वंश वो सेग्रीगेटेड, अगर आपको एक ही जगह चाहिए तो ministry of law and justice की वेबसाइट है, वहां पर एक्ट्स अपलोडेड रहते हैं। हाँ जी virtual students, any doubt, any doubt, Janakpuri, Rohini भाई कोई डाउट हो तो please go ahead and ask. Ankush hyper नहीं होना, पर कंसिस्टेंसी बनाए रखनी है बेटा। Basics of studies never change, शुरुआत से ही कंसिस्टेंट रहोगे तो एंड में प्रेशर नहीं आएगा, सिंपल सी बात है। शिवम लाइव एट होम वाला स्टूडेंट जैसे ही ऑर्डर प्लेस करता है within three four days depending कि आप कहां पर रहते हो, बाय कुरियर आपके घर पर एट योर डोर स्टेप किताबें डिलीवर हो जाएंगी बेटा। दिल्ली में तो एक से दो दिन में, दिल्ली के बाहर हो तो चार से पांच दिन एट मैक्स। बेटा चार्ज का मतलब होता है जब भी हम अपने एसेट पर कोई सिक्योरिटी किसी क्रेडिटर के फेवर में क्रिएट करते हैं तो उसको लॉ की लैंग्वेज में चार्ज बोल देते हैं। बाकी जब चैप्टर आएगा तब इसकी डिटेल में हम चर्चा डेफिनेटली करेंगे। नहीं वंश, अलग से आपको कोई रजिस्टर लॉ का मेंटेन नहीं करना। नेक्स्ट क्लास में जब हम नोटिंग करना शुरू करेंगे आपको समझ में आ जाएगा, तो आप अपनी बुक कैरी करिएगा, बस आप समझ जाओगे कैसे आपको नोटिंग करनी है। चलिए लाइव स्टूडेंट्स, और कोई आपका डाउट मैं अपनी स्क्रीन पर नहीं देख पा रहा हूँ, इनकेस कोई डाउट आपका फिर भी रह जाए तो मंडे हम लोग मिलेंगे, मंडे की क्लास में you can take up your doubt. Take care, bye bye.